Rk novels को लाइक और सब्सक्राइब भी जरूर करें दोस्तों। अध्याय नौ सौ इक्यासी, पलायन, बूम तलवार, गड़गड़ाहट। विशाल चांदी का जाल अभी अभी छेद से टूटा था, लेकिन ये जल्दी ही फिर से बंद हो गया। जियांग तियान ने गुप्त रूप से इसे शाप दिया और साथ ही चीजू जियान मेरो से फिर से हमला करने का आग्रह किया। द फ्लेम स्वॉर्ड कैनन, गड़गड़ाहट, चरमराहट, भयंकर तलवार की आवाज और कठोर गड़गड़ाहट एक साथ सुनाई दी और चांदी का विशाल जाल एक बार फिर टूट गया। जियांग तियान बहुत खुश था और वह पास से गुजरने ही वाला था। हालांकि इस समय पीछे से एक पागलपन भरी हंसी आ रही थी। हा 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 हा, लड़के, क्या तुम्हें सच में लगता है कि बूढ़ा आदमी तुम्हें रोक नहीं सकता? जैसे ही लियाओ सोंगयान की जंगली हंसी की आवाज आई, उसके सामने का अंतराल अचानक बंद हो गया और एक विशाल चांदी की हथेली अचानक एक आकार में बदल गई, जैसे कि शून्य से उभरी हुई, वह उसकी ओर बढ़ी। अनुचित। जियांग तियान का चेहरा काफी बदल गया, उसने चीजू जियान मेरो से जबरन विरोध करने का आग्रह किया और उसी समय उसकी आकृति बह गई। बूम! भले ही चांदी की रोशनी वाली विशाल हथेली को चिक्स्यू तलवार मज्जा द्वारा छेद दिया गया था, फिर भी यह आगे नहीं बढ़ रहा था और अचानक उस स्थान पर विस्फोट हो गया जहां जियांग तियान गायब हो गया था। शून्य में कंपन था। यदि जियांग तियान ने तुरंत प्रतिक्रिया नहीं दी होती तो उसे बहुत बड़ा झटका लग सकता था। धत्तेरी की, जियांग तियान ने गुस्से में डांटा, लेकिन गहन क्षेत्र के स्वामी लियाओ सोंगयान के सामने वह कुछ हद तक असहाय था। प्रतिद्वंद्वी की ताकत वास्तव में बहुत मजबूत है। एक स्वर्गीय जादुई हथियार रखने के साथ शरीर की ताकत वह नहीं है जिसे वह अब ले जा सके। उसके दिमाग में विचार की एक चमक के साथ जियांग तियान की आंखें अचानक एक अजीब रोशनी से चमक उठी, उसका दाहिना हाथ कांप गया और एक सफेद रोशनी अचानक बिजली की तरह आगे की ओर उड़ गई। चीख! सफेद रोशनी ने दो चीखें निकाली और तुरंत दस फीट से अधिक दूर चांदी की रोशनी की सीमा से टकराए। उसने केवल पूफ की धीमी आवाज सुनी और यह आसानी से चांदी की रोशनी से बनी बाधा को भेद गई। वह क्या है? लियाओ सोंगयान की आंखें बेतहाशा घूम गईं और उसकी मुस्कान तुरंत उसके चेहरे पर आ गई। पफ पफ पफ। सफेद रोशनी बिजली की तरह आगे पीछे चुभती है और तुरंत चांदी की रोशनी के जादू को एक लंबाई जितने बड़े छेद में छेद देती है। हालांकि चांदी की रोशनी पुल बनाने की पूरी कोशिश कर रही है, लेकिन उसके पुल की गति सफेद रोशनी की गति के बराबर नहीं रह सकती है। इससे लियाओ सोंगयान पूरी तरह से स्तब्ध हो गया, उसकी आंखों के कोने बेतहाशा हिलने लगे और उसने अविश्वसनीय अभिव्यक्ति के साथ सफेद बिजली को देखा। उसके गहरे दायरे की शक्तिशाली ताकत के साथ उसकी सारी ताकत से सघन चांदी की रोशनी की बाधा को कभी भी आसानी से नहीं भेदा जा सकता था और वह सफेद रोशनी से चौंकने में मदद नहीं कर सकता था। लेकिन सफेद रोशनी इतनी तेज थी कि उसकी आंखों से ये देखना मुश्किल था कि यह क्या है। जियांग तियान ने संकोच नहीं किया, एक कदम आगे बढ़ाया और आत्मा निगलने वाले चूहे द्वारा खोले गए मार्ग से बाहर निकल गया।
गड़गड़ाहट। विशाल दानव के हाथ की हड्डियाँ और चिक्स्यू तलवार की मज्जा एक ही समय में बाहर निकल गईं और अजीब सफ़ेद बिजली ज़मीन के सामने जंगल में जियांग तियान के साथ गायब हो गई। दिन के उजाले में बूढ़ा आदमी एक जूनियर को सूरज की तेज रोशनी से कैसे भागने दे सकता है? मैं देखना चाहता हूँ कि तुम कहाँ बच सकते हो। लियाओ सोनग्यान का चेहरा डूब गया और उसने अचानक खून की विसंगति को दूर कर दिया। चांदी जुआनियू अचानक बीच हवा में गायब हो गई और 200 वर्ग मीटर से अधिक को कवर करने वाला विशाल चांदी का प्रकाश जाल भी एक पल में ढह गया। वह बाहर निकला और उसके सामने जंगल में चला गया तेज सांस के साथ। गड़गड़ाहट। गहन क्षेत्र की शक्ति बिना किसी रोक टोक के फैल गई और धीमी गर्जना के बीच आसपास के विशाल पेड़ टूट गए। एक पल में दस फीट से अधिक चौड़ा रास्ता सीधे पहाड़ों और जंगलों में खुल गया। आत्मा निगलने वाला चूहा, अच्छा काम। जियांग तियान के दिल में अभी भी वही आनंद था जो अभी था। आत्मा निगलने वाला चूहा अभी अभी उठा था और उसने बड़ी उपलब्धियाँ हासिल की थीं, और उसकी सांसों से पता चलता है कि वह स्पष्ट रूप से पहले की तुलना में बहुत अधिक मज़बूत था। हालाँकि, जियांग तियान अभी भागने के लिए उत्सुक था और उसके पास इसे सावधानीपूर्वक जांचने का समय नहीं था, इसलिए उसे सभी छोटी चीज़ें और जादुई हथियार दूर रखने पड़े और पहाड़ों और जंगलों की आड़ में अपनी पूरी ताकत से भाग निकला। डॉट, लड़का, तुम भाग नहीं सकते। लियाओ सोनग्यान की उग्र आवाज़ समय समय पर पीछे से आती थी, मानो वह बहुत करीब हो। जियांग तियान अच्छी तरह से जानता था कि हालाँकि वह अस्थायी रूप से खतरे से बाहर था, लेकिन इसका मतलब यह नहीं था कि सब कुछ ठीक था। एक बार थोड़ी सी देरी होने पर लियाओ सोनग्यान तुरंत पकड़ लेगा और परिणाम अभी भी अकल्पनीय है। नहीं, मुझे उससे छुटकारा पाने का कोई रास्ता खोजना होगा। जियांग तियान अच्छी तरह से जानता था कि यद्यपि उसके और लियाओ सोनग्यान के बीच एक वास्तविक अंतर था, वास्तव में समग्र युद्ध शक्ति में अंतर बहुत दूर नहीं था। एक बार जब उनका खेती का आधार फिर से टूट गया तो उनसे निपटना असंभव नहीं था। लेकिन आखिरकार उसकी वर्तमान ताकत के साथ प्रतिद्वंद्वी की शक्तिशाली ताकत का सामना करना वास्तव में मुश्किल है। उसके दिमाग में सभी तरह के विचार कौंध गए, जियांग तियान चमक उठा और वह बिना किसी हिचकिचाहट के पहाड़ों में बह गया। लड़का, तुम भाग नहीं सकते। लियाओ सोंगयांग अभी भी उसका पीछा कर रहा है और दूरी करीब और करीब होती जा रही है। अगर जियांग तियान ने बहुत ही नाजुक ढंग से अपनी साँसें नहीं ली होती और पहाड़ और जंगल का इलाका जटिल है, तो वह इस समय पकड़ लिया होता। जल्दी, वहाँ एक स्थिति है, चलो एक नजर मारें। सैकड़ों फीट दूर अचानक एक जोरदार गड़गड़ाहट की आवाज आई और कई मानव परछाइयां एक शक्तिशाली आभा के साथ यहाँ आ गईं। जियांग तियान की आँखों का कोना हिल गया, बुरा लग रहा है। लियाओ सोंगयांग ने उसके लिए इससे निपटना कठिन बना दिया है और अब जब कुछ और मास्टर आ गए हैं तो उसकी स्थिति और भी बदतर होने वाली है। उसे दोनों पक्षों की दोहरी चाल में नहीं पड़ना चाहिए, इससे वह सामना करने में असमर्थ हो जाएगा।
ठीक इसी समय आसमान के सामने घने घास वाला पहाड़ी जंगल दिखाई दिया बड़े बड़े विशाल पेड़ और हर जगह उगी हुई मोटी मोटी लताएँ बड़े तनाव के साथ एक आदिम पहाड़ी दृश्य में गुंथी हुई थी। जिस बात ने उसे और भी आश्चर्यचकित कर दिया वह ये थी कि यहाँ स्वर्ग और पृथ्वी की आध्यात्मिक शक्ति अत्यंत समृद्ध थी और उसे दूर तक एक शक्तिशाली पृथ्वी विशेषता आध्यात्मिक शक्ति तरंगित होती हुई महसूस हुई। महान जियांग तियान के हृदय में उत्साह था और वह इस घने जंगल में डुबकी लगाने से खुद को नहीं रोक सका। गड़गड़ाहट। एक गहरी दहाड़ के बाद जियांग तियान की आवाज़ तुरंत सघन हो गई और एक पल में बिना किसी निशान के गायब हो गई। निश्चित रूप से यह वही है। जल्दी पकड़ो, उसे भागने मत दो। गड़गड़ाहट। कई आकृतियाँ हिंसक रूप से दौड़ी और वे इस पहाड़ी जंगल में भागने ही वाले थे, लेकिन उसी समय लियाओ सोनयांग ने भी उनका पीछा किया। तो यह आप है। दूसरे लोगों को देखकर लियाओ सोनयांग की आँखें सिकुड़ गईं और उसका चेहरा बेहद ठंडा हो गया। यह एल्डर लियाओ निकला। कई योद्धाओं ने एक दूसरे की ओर देखा, अपना सिर हिलाया और अपनी अभिव्यक्ति पर व्यंग्य किया बेहद अजीब थे। ताओ परिवार वास्तव में ऐसा कर सकता है। पाँच बुज़ुर्गों और छठे बुज़ुर्गों को एक साथ भेजा गया और वे इस बंजर पहाड़ और जंगल में भाग गए। मुझे नहीं पता कि वे क्या चाहते हैं। लियाओ सोनज्ञान का चेहरा उदास था और उसकी आँखों में सतर्कता की झलक झलक रही थी। ताओ हंगांग ने ठंडे स्वर में मुस्कुराते हुए कहा, एल्डर लियाओ को जानबूझकर क्यों पूछना चाहिए? हमारा लक्ष्य एक ही व्यक्ति है, कौन सफल होगा, ये भाग्य पर निर्भर करता है। जैसे ही शब्द गिरे, ताओ हंगांग बिना किसी चिंता के सीधे जंगल में भाग गया। ताओ परिवार के अन्य योद्धाओं ने संकोच नहीं किया और उसके पीछे दौड़ पड़े। धत्तेरी की, लियाओ सोनग्यांग गुस्से में चिल्लाया, बिना कमज़ोरी दिखाए बाहर भाग गया और ताओ परिवार के योद्धाओं के साथ हाथ मिला लिया। सौभाग्य से इस पहाड़ी जंगल का दायरा इतना छोटा नहीं है कि वे अपनी स्थिति स्थापित कर सकें और गति बनाए रख सकें। हालाँकि बाहर उड़ने के बाद वे सभी अचानक गिर पड़े, क्योंकि जंगल की गहराई तक पहुँचने के बाद जियांग तियान की साँसें अचानक गायब हो गईं। गड़गड़ाहट, हर कोई अचानक रुक गया, इधर उधर देखने लगा, भौहें चढ़ाने लगा। अध्याय नौ सौ बयासी, नाराज़गी गहरे जंगल में भूभाग अधिक से अधिक जटिल होता जा रहा है, लेकिन अगर यह सिर्फ़ इतना ही है तो यह इन शक्तिशाली गहन क्षेत्र के स्वामी को प्रभावित करने के लिए पर्याप्त नहीं है। जो चीज़ वास्तव में उन्हें सिरदर्द महसूस कराती है वह यह है कि यह मज़बूत स्वर्ग और पृथ्वी की आभा से भरा है और रोलिंग बेचैन करने से अधिक है। रुकें, जियांग तियान द्वारा छोड़ी गई आखिरी सांस को पूरी तरह से तितर बितर कर दें ताकि उन्हें कोई सुराग न मिल सके। अनुचित, लियाओ सोनग्यांग ने अपने दांत पीस लिए और शाप दिया, उसका चेहरा बेहद उदास हो गया। वह जो चर्बी पाने वाला था वह उसकी पलकों के नीचे से भाग गई, जिससे उसे सचमुच गुस्सा आ गया। उसने विपरीत ताओ परिवार के योद्धा की ओर कटु दृष्टि से देखा, उसकी आँखें क्रोध और आक्रोश से भरी थीं। हम्फ, मैं आप सभी को दोषी मानता हूँ, अगर आपकी अचानक उपस्थिति ने मुझे परेशान नहीं किया होता तो मुझे डर है कि कुंग फू बूढ़े को अभी यह समझ में आ गया होता।
लियाओ सोंगयांग के गुस्से वाले आरोप का सामना करते हुए ताओ हेंगंग और अन्य लोग बिल्कुल भी प्रभावित नहीं हुए और यहाँ तक कि उन्होंने अपना सिर हिलाया और उपहास किया। क्या ये हास्यास्पद नहीं है कि एल्डर लियाओ को ये हास्यास्पद लगता है कि मैं इतना अच्छा नहीं हूँ कि हम पर शिकायतें फैला सकूँ? ताओ हंगांग ने अपना सिर हिलाया और तिरस्कार की दृष्टि से उपहास किया। उसके बगल में ताओ हेनली तमतमा रहा था, उसकी आँखें टिमटिमा रही थीं, उसने एक पल के लिए सोचा, लेकिन उसके होंठ बिना कोई आवाज किए थोड़ा हिल गए। ये पता चला कि वह ताओ हेंगेंग को संचारित कर रहा था। उसकी आवाज का प्रसारण सुनते समय ताओ हेंगंग ने भौहें सिकोड़ ली और लियाओ सोंगयांग की ओर देखा, उसकी आँखें चमक रही थीं, विचारशील थीं, न जाने वह क्या सोच रहा था। थोड़ी देर बाद ताओ हेंगंग ने भी एक दूसरे से बात की और दोनों ने चर्चा की और सिर हिलाया, जैसे कि वे एक निश्चित समझौते पर पहुँच गए हों। हे हे, एल्डर लियाओ को पूरा विश्वास है कि वह जियांग तियान का पीछा करेगा, अगर ऐसा है तो हम आपको परेशान नहीं करेंगे, कृपया। ताओ हेंगंग के कहने के बाद उसने सभी का अभिवादन किया और बिना पीछे देखे आगे बढ़ गया, अपने दिमाग को जाने दिया और पहाड़ी जंगल को स्कैन किया, लेकिन रुका नहीं और जल्द ही भव्य पहाड़ी जंगल की गहराई में गायब हो गया। उनकी लुप्त होती वापसी को देखकर लियाओ सोंगयांग की भौहें सिकुड़ गईं, उसकी आँखें झिझक से चमक उठीं। सरनेम ताओ क्या कर रहा है? हालाँकि वह स्पष्ट रूप से जानता था कि चीजें थोड़ी अजीब थीं, वह दूसरे पक्ष की वास्तविक योजना नहीं जानता था, लेकिन उसके लिए यह कोई बड़ी समस्या नहीं थी। आखिरकार उसका लक्ष्य जियांग तियान था और दूसरा पक्ष जल्दी से पहाड़ी जंगल से निकल गया, जिससे उसे जाने और खोज करने का समय और अवसर मिला। भले ही ताओ हंगांग और अन्य कोई भयानक विचार करना चाहते हों, जब तक कि वह पहले जियांग तियान को पकड़कर उसे मार डाले, दूसरा पक्ष केवल घूर सकता था। हूँ, छोटा चोग्यान क्षेत्र का योद्धा वैसे भी बूढ़े व्यक्ति की हथेली से बच नहीं सकता। लियाओ सोंगयांग ने अपने दांत पीस लिए और शाप दिया, उसकी आँखों में एक उदास जानलेवा इरादा चमक गया। हालाँकि जियांग तियान ने उसे कुछ परेशानियाँ दी, लेकिन जितनी अधिक परेशानियाँ थीं, उसका आंतरिक गुस्सा उतना ही मज़बूत था। वह चुपचाप कसम खाता है कि जब वह जियांग तियान को पकड़ेगा तो उसे अच्छी सजा देनी होगी और उसे पर्याप्त पीड़ा देनी होगी। निस्संदेह ये समय की अनुमति के आधार पर है। यदि डोव परिवार के सदस्य तब तक मौज मस्ती में शामिल होने के लिए आते हैं, तो ये कहना असंभव है कि वह केवल दुर्घटनाओं को रोकने के लिए सबसे तेज गति से सबसे शक्तिशाली साधनों के साथ जियांग तियान को मार सकता है। हूँ, बच्चे, तुम दौड़ नहीं सकते। लियाओ सोंगयांग चिल्लाया और क्रोधित आवाज ने गहरे दबाव के साथ उसके सामने जंगल को नष्ट कर दिया। गड़गड़ाहट। शक्तिशाली आध्यात्मिक शक्ति सभी दिशाओं में घूम रही थी और पूरा पहाड़ी जंगल गगनभेदी गर्जना के बीच बेतहाशा लहरा रहा था।
गहन क्षेत्र स्तर के भयानक दबाव के तहत विशाल पेड़ों ने काका जारी किया और अनगिनत दृढ़ता के साथ कमर पर रुक गए। ये टेन से बूम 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 की अजीब आवाज़ भी टूट गई। पलक झपकते ही पूरा पहाड़ी जंगल अस्त व्यस्त हो गया और ज़मीन टूटी हुई शाखाओं, पेड़ों और अनगिनत टूटे हुए पत्तों से भर गई। हालाँकि लगभग कालीन जैसे प्रभाव के तहत लियाओ सोनयांग अभी भी जियांग तियान के ठिकाने का पता लगाने में विफल रहा। अपने सामने के गंदे दृश्य को देखकर उसका मूड और अधिक गंदी हो गया। एक प्रचंड आग बेतहाशा भड़क उठी, जिससे उसका पूरा व्यक्तित्व लगभग हिंसक हो गया। धिक्कार है, लानत है। लियाओ सोनयांग ने तेज़ी से गुर्राया और उसका दिल बड़ी झुंझलाहट से भर गया। पहले अगर वह और अधिक मेहनत करता तो शायद वह जियांग तियान को पकड़ सकता था और उन जादुई हथियारों को ले सकता था जो उसके बैग में नहीं मिलते थे, लेकिन अब जियांग तियान का कोई ठिकाना नहीं है और उसे केवल पछतावा ही रह गया है। लियाओ सोनयांग ने शाप देना जारी रखा, जंगल के ऊपर मदराते हुए, अपनी हथेलियों को फोड़ते हुए, बड़े बड़े गड्ढों से ज़मीन को फोड़ते हुए और अपना गुस्सा निकालते हुए, ये जानते हुए कि यह अर्थहीन था, इसलिए उसे अपने लापरवाह आवेग को रोकना पड़ा। तबाह हुए पहाड़ और जंगल को देखकर उसकी भौहें सिकुड़ गईं, उसका चिंतन जारी रहा, उसकी उदास आँखें टिमटिमाती रहीं। जियांग तियान को इस तरह से बाहर नहीं निकाला जा सकता, क्या वह बच्चा सचमुच बहुत दूर चला गया था? ये सोचकर लियाओ सोनयांग मदद नहीं कर सका, लेकिन उसकी आँखें उछल गईं और वह अचानक ठीक हो गया। उसे अचानक इसका कारण समझ में आया कि ताओ परिवार के योद्धा इतनी जल्दी क्यों चले गए। ऐसा लग रहा था कि उन्होंने जियांग तियान की हरकतों को एक कदम पहले ही नोटिस कर लिया था, अन्यथा वे इतने खुश कैसे जा सकते थे। ये सोचकर लियाओ सोंगयांग अपने दांत पीसने और कोसने से खुद को नहीं रोक सका और उसका मूड चिंतित हो गया। ताओ परिवार एक समय में दो गहरे दायरे के बुज़ुर्गों के साथ बाहर गया और कई अर्ध गहरे दायरे के स्वामी उसके पीछे चले गए। एक बार जब उन्हें पता चला कि जियांग तियान का मार्ग लगभग बिना किसी रहस्य के था, तो वे इसे आसानी से हटा सकते थे। उस समय चाहे वह मानव हो या जादुई हथियार, वह ताओ परिवार के मार्शल आर्टिस्ट के हाथों में पड़ जाएगा। उससे कोई लेना देना कहाँ है? नहीं, उन्हें कभी भी आगे न बढ़ने दें। लियाओ सोनग्यांग का चेहरा डूब गया, उसकी आँखें तेज़ी से चमक उठीं और उसने अब और संकोच करने की हिम्मत नहीं की। गुस्से में वह एक मज़बूत आध्यात्मिक शक्ति के साथ पहाड़ी जंगल से बाहर निकल गया और उस दिशा में उसका पीछा किया जहाँ ताओ परिवार थावाई मार्शल कलाकार गायब हो गया था। पुकारना। लियाओ सोनग्यांग के जाने से तेज पहाड़ी हवा चली, जिससे ज़मीन पर बची हुई शाखाएँ और पत्तियाँ लुढ़कने लगीं। धीरे धीरे इन गंदे निशानों का फिर से गिरना बंद हो गया।
पहाड़ का जंगल जो अभी अभी दहाड़ से हिल गया था, धीरे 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 जमीन शांत हो गई और यहाँ तक कि घातक रूप से शांत भी हो गई। काफी समय बीत जाने के बाद भी आसपास कोई बदलाव नहीं हुआ और धीरे धीरे पहाड़ और जंगल भी खत्म हो गए और ऐसा लगने लगा जैसे ये सचमुच एक मृत जगह बन गई है। हालांकि ठीक इसी समय कई आकृतियां अचानक चमक उठी और चुपचाप वापस आ गईं। ये लोग कोई और नहीं, ये ताओ परिवार के योद्धा हैं जो अभी अभी गायब हुए हैं। छठे भाई, आपके चतुर दिमाग के लिए धन्यवाद, अन्यथा हम वास्तव में यह महान अवसर चूक जाएंगे। डॉव परिवार के पांचवें बुजुर्ग ताओ हंगांग ने अपनी आंखें चमकाईं और अपने बगल वाले छठे व्यक्ति की ओर प्रशंसा से देखा। छठे बुजुर्ग ताओ हेनली ने अपना सिर हिलाया और मुस्कुराया। पांचवें भाई, इस पर बहुत जल्दी गर्व मत करो। मुझे वास्तव में कोई निश्चितता नहीं है। ये सिर्फ एक अनुमान है। ऐसा कहा जाता है कि उस बच्चे के लिए यह असंभव है गहन क्षेत्र में इन विशेषज्ञों की खोज से बच जाओ। अब कोई निशान नहीं है, शायद केवल एक ही संभावना है, वह है किसी प्रकार की विशेषज्ञ गुप्त तकनीक अपनाना और इस पहाड़ी जंगल में छिप जाना। तो फिर आप किसका इंतजार कर रहे हैं? चलिए जल्दी से खोजना शुरू करें। ताओ हंगांग ने अपना हाथ लहराया और तुरंत तलाश के लिए जंगल में चला गया। ताओ हेनली दूसरों को दूसरी तरफ ले गए और ध्यान से तलाशी ली। हालांकि इस पहाड़ी जंगल को लियाओ सोनग्यांग ने तबाह कर दिया है, लेकिन इसके व्यापक दायरे के कारण इस समय भी वहां विशाल पेड़ों के बड़े हिस्से मौजूद हैं। बात बस इतनी है कि अभी लियाओ सोनग्यांग और ताओ परिवार के दोनों योद्धाओं ने इन क्षेत्रों को खुद से बाहर कर दिया और उन्होंने नहीं सोचा था कि जियांग तियान यहां छिपेंगे। अध्याय नौ सौ तिरासी, छल। आखिरकार जियांग तियान उनकी नाक के नीचे इस पहाड़ी जंगल में भाग गया। वे स्वाभाविक रूप से जानते थे कि वे कहाँ जा सकते हैं और कहाँ नहीं। लेकिन अब लियाओ सोनग्यांग को धोखा देकर ले जाने के बाद वे चुपचाप लौट आए और कालीन जैसी खोज शुरू कर दी। गड़गड़ाहट। जहां भी वे पागल हो गए, उन्होंने पहाड़ों और जंगलों के बड़े इलाकों को नष्ट कर दिया, लेकिन लगभग आधे घंटे की खोज के बाद उन्हें जियांग तियान का कोई निशान नहीं मिला। थोड़ी देर बाद सभी लोग फिर से एकजुट हुए, सिर हिलाते हुए और आहें भरते हुए बहुत परेशान हुए। धिक्कार है, वह वास्तव में भाग गया। ऐसा लगता है कि इस बच्चे में वास्तव में हमारे गहन क्षेत्र विशेषज्ञों की पलकों के नीचे से भागने की कुछ क्षमता है। पांचवां भाई, मैंने मुझे दोषी ठहराया, मैं होशियार था, अब मुझे क्या करना चाहिए? ताओ हेनली ने भौहें सिकोड़ ली, अपना सिर हिलाया और लज्जित होकर आह भरी। छठे भाई को खुद को दोष देने की जरूरत नहीं है। आपके विचारों में कुछ भी गलत नहीं है। दोष देने के लिए आप केवल जियांग तियान को बहुत चालाक होने के लिए दोषी ठहरा सकते हैं। ऐसा लगता है कि उसे पकड़ना इतना आसान नहीं है। ताओ हंगांग ने अपना सिर हिलाया और आह भरी, छठे बच्चे को सांत्वना दी और एक पल की झिझक के बाद तुरंत अपना मन बना लिया। नहीं, लियाओ सोनग्यांग चला गया है और हम अब इस तरह नहीं रह सकते।
हमें जल्द से जल्द जियांग तियान को ढूंढना होगा। इस तरह आप और मैं दो लोगों को अलग से ढूँढने के लिए ले जाएँगे। अगर हमें कोई सुराग मिलता है, हम तुरंत जुट जाएँगे। ठीक है, ये बात है। तुम दोनों मेरे साथ आओ। ताओ हेनली ने ये सुनकर संकोच नहीं किया और तुरंत दो अर्धगहन दायरे के बुज़ुर्गों को सामने दाहिनी ओर ले गए। चलो भी चलें। ताओ हंगांग ने लिया बाकी दो लोग हवा में उड़ गए और सामने बाईं ओर उड़ गए। दोनों टीमें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ीं और पलक झपकते ही वे एक के बाद एक गायब हो गईं। आध्यात्मिक शक्ति की गर्जना और कड़कड़ाहट के बिना उजड़ा हुआ पहाड़ी जंगल फिर से सन्नाटे में लौट आया। योद्धाओं की घुसपैठ के बिना केवल पहाड़ी हवा धीरे धीरे जंगल में बह रही थी, शेष शाखाओं और पत्तियों को लुढ़का रही थी। बहुत देर के बाद एक अगोचर कोने में खड़खड़ाहट की आवाज़ आई, कुछ जंगली पेड़ हल्के से हिले और अचानक उसमें से एक आकृति उभर कर सामने आई। ये व्यक्ति दूसरों के बीच में नहीं है, ये जियांग तियान है। पुनः प्रकट होने के बाद उसने अपना सिर हिलाया और फूट फूट कर मुस्कुराया, उसकी अभिव्यक्ति हल्की सी खुद का मज़ाक उड़ा रही थी। ये बहुत खतरनाक है। अगर इसे पृथ्वी की आध्यात्मिक शक्ति के जादुई प्रभाव का एहसास नहीं हुआ होता तो मुझे डर है कि मैं वास्तव में इस बार बच नहीं सकता। जियांग तियान ने अपना सिर हिलाया और आह भरी और राहत की सांस ली। उसकी आँखों में सौभाग्य की झलक दिखी, लेकिन जल्द ही उसकी भौहें सिकुड़ गईं। ताओ परिवार के योद्धा भी आ गए हैं। उन दोनों को एक ही समय पर भेजा गया था। ऐसा लगता है कि समाचार एक ही समय में प्राप्त हुआ था। जियांग तियान की आँखें चमक उठीं, विचारपूर्वक उसके दिमाग में एक उदास और उपहासपूर्ण चेहरा दिखाई दिया और उसका दिल मदद नहीं कर सका लेकिन हत्यारा हो गया। जून यू को छोड़कर वह वास्तव में अनुमान नहीं लगा सका कि इतनी जल्दी दो बड़े परिवारों को खबर लीक कर देगा, जिससे उसकी मौत हो जाएगी। जून यू, मैं देर सवेर तुम्हारे साथ यह हिसाब चुका दूँगा। आपातकाल के क्षण में घने जंगल में भाग जाने के बाद उन्होंने समृद्ध स्वर्ग और पृथ्वी की आध्यात्मिक ऊर्जा की आड़ में पूरे शरीर की आभा को पूरी तरह से अवरुद्ध करने के लिए पृथ्वी विशेषता आध्यात्मिक शक्ति का उपयोग किया। पहाड़ों और जंगलों में प्रवेश करने के बाद वह दूसरे पक्ष की खोज से बच गए। हालाँकि अभी स्थिति भी काफ़ी खतरनाक थी। पहले लियाओ सोनग्यांग और फिर ताओ परिवार के योद्धा। उन्होंने इस पहाड़ और जंगल को तबाह करना जारी रखा और कई बार उन्होंने जियांग तियान को सामने आने के लिए लगभग मजबूर कर दिया। सौभाग्य से जियांग तियान ने पृथ्वी की आत्माओं के जादुई प्रभाव का फ़ायदा उठाते हुए बिना कोई निशान बताए पहाड़ों और जंगलों के नीचे शांति से भाग लिया। अन्यथा अब उसे कई आकाओं की घेराबंदी का सामना करना पड़ेगा। यह अफसोस की बात है कि यद्यपि उसने भूत जानवर की कुछ प्रतिभाओं को शामिल किया है, फिर भी वह भूत जानवर के स्वतंत्र आने और जाने से बहुत दूर है और यह केवल अपेक्षाकृत छोटे क्षेत्र में ही हो सकता है।
भीतर बढ़ो और अप्रतिबंधित नहीं हो सकता। अन्यथा वह भाग जाता और बिना किसी सुराग के गायब हो जाता। हालाँकि वह अब इस कदम को हासिल करने में सक्षम होने से पहले से ही बहुत संतुष्ट है। उनके लिए ये वाकई एक आश्चर्य की बात है। इस विधि के बिना उसके लिए सभी का पीछा छुड़ाना असंभव होगा। जियांग तियान ने ध्यान से चारों ओर देखा, उस दिशा को देखते हुए जहाँ लियाओ सोनग्यांग और ताओ परिवार के मार्शल कलाकार गायब हो गए, उसकी अभिव्यक्ति फिर से गंभीर हो गई। यहाँ अधिक समय तक रुकना उचित नहीं है। पहले यहाँ से चले जाओ। आगे बढ़ने से निश्चित रूप से काम नहीं चलने वाला है। आपका सामना किसी भी समय लियाओ सोनग्यांग और ताओ परिवार के योद्धाओं से हो सकता है। जियांग तियान ने चारों ओर देखा और चुपचाप सिर हिलाया, चारों ओर मुड़ने और पहाड़ों में वापस जाने की तैयारी की। हालाँकि जैसे ही वह जाने के लिए उठा, अचानक पीछे से एक व्यंग्य की आवाज आई। छठे भाई, तुमने सच में गलत अनुमान नहीं लगाया, इस बच्चे ने सच में छिपने के लिए एक गुप्त तकनीक का इस्तेमाल किया। ठीक उसी दिशा में जहाँ ताओ परिवार का मार्शल आर्टिस्ट गायब हो गया था, पांचवें बुजुर्ग ताओ हेंगंग ने अपने शरीर को हिलाया और दौड़ पड़े। धत्तेरी की। जियांग तियान की आंखें तेजी से सिकुड़ गईं, उसका दिल मदद नहीं कर सका लेकिन उसने अपने दांत पीस लिए और क्रोधित होकर शाप दिया। हालांकि उसकी पृथ्वी आत्मा शक्ति गुप्त तकनीक बहुत रहस्यमय है, फिर भी वह अभी भी थोड़ा छोटा है। चालाकी और धोखे के मामले में वह परिवार में लंबे समय से घुले मिले इन पुराने पकौड़ों से कहीं कमतर है। अभी ताओ हेंगंग ने जाने का नाटक किया, लेकिन वास्तव में एक जाल बिछाया, जानबूझकर उसे बात करने दिया, जिससे उसे लगा कि ताओ परिवार में हर कोई वास्तव में निराश है और चला गया है। और काफी धैर्यपूर्वक प्रतीक्षा करने के बाद आखिरकार उन्होंने जियांग तियान के प्रकट होने तक प्रतीक्षा की। पांचवें भाई, आप मुझे इस बार ड्रिंक करने के लिए मेंगजियानलो में आमंत्रित करने जा रहे हैं। एक और विजयी उपहास था, दूसरा पक्ष हिल गया और ताओ हेनली कुछ अर्ध जुबान क्षेत्र के मार्शल कलाकारों के साथ दिखाई दिए। दोनों पक्षों ने बीच में जियांग तियान को घेरते हुए एक के बाद एक हमला किया। अनुचित। जियांग तियान की आंखें तेजी से सिकुड़ गईं और उसने अपने दांत पीस लिए, ये जानकर कि उसे मूर्ख बनाया गया है। प्रतिद्वंद्वी को यकीन था कि वह पूरी तरह से दूर नहीं रहेगा और उसने उसे फंसाने के लिए जाल बिछाया। बा परिवार की तुलना में ताओ परिवार ने एक साथ दो गहन क्षेत्र के विशेषज्ञों को भेजा और उसके बाद चार अर्ध गहन क्षेत्र के स्वामी भेजे गए। ये छोटा नहीं है और ऐसी लाइनअप जियांग तियान के लिए वास्तव में तनावपूर्ण है। दो गहन क्षेत्र की शक्तियों ने पहले ही उसके लिए इससे निपटना कठिन बना दिया है और शेष चार अर्ध गहन क्षेत्र निस्संदेह अतिरिक्त खतरे हैं। जियांग तियान, तुम भाग नहीं सकते। ताओ हंगान का चेहरा धीरे धीरे उदास हो गया, उसके मुंह के कोनों पर एक व्यंग्य था और उसकी भौहों के बीच जानलेवा इरादा दिखाई देने लगा।
जियांग तियान, यदि आप थोड़ा कम दर्द सहना चाहते हैं तो बस इसे अपने आप से दूर कर दें, अन्यथा हम आपको बता देंगे कि डर क्या है। ताओ हेनली ने अपना सिर हिलाते हुए व्यंग्य किया, उसकी आभा तेज़ी से बढ़ गई और शक्तिशाली गहरे दायरे के दबाव ने शून्य को भर दिया। अन्य चार अर्ध जुबान क्षेत्र के मार्शल कलाकारों ने एक समूह बनाया और दोनों तरफ़ बिखर गए, जिससे जियांग तियान के भागने का मार्ग अवरुद्ध हो गया, जिससे उसके बचने के लिए लगभग कोई जगह नहीं बची। हत्या का इरादा शून्य में व्याप्त है और एक दुखद गला घोंटना शुरू होने वाला है। परिणाम अभी तक ज्ञात नहीं है। आप चाहते हैं कि जियांग आत्महत्या कर ले और एक शब्द में दिवास्वप्न देख ले। जियांग तियान का चेहरा डूब गया, उसकी भौहें जानलेवा थीं और उसने अचानक गुस्से में चिल्लाते हुए गोली मार दी। गड़गड़ाहट, चमकदार सुनहरी रोशनी के दो समूह बेतहाशा बह गए और ताओ हेंगन की दिशा में चले गए। अध्याय नौ सौ चौरासी, क्रोधित बुज़ुर्ग ताओ, झांग तियानजी। Boom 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 boom. Liao Songyang के खिलाफ लड़ने के बाद जियांग तियान को पहले से ही समझ में आ गया था कि उसकी युद्ध शक्ति वास्तव में गहरे क्षेत्र में मज़बूत लोगों को धमकी नहीं दे सकती है, इसलिए जब उसने गोली चलाई तो उसे कोई आपत्ति नहीं थी। सुनहरी रोशनी पाँच बार शून्य में बेतहाशा चमकी और दो विशाल दानव हाथ की हड्डियाँ पागलों की तरह नीचे गिर रही थीं और गहन क्षेत्र की शक्ति ने तुरंत ताओ हैंगन को आश्चर्यचकित कर दिया। हाय, ये कौन सा जादुई हथियार है? ताओ हंगान की आँखों के कोने हिल गए और उसका दिल चौंक गया और वह जियांग तियान के जादुई हथियार की शक्ति पर आश्चर्य करने के अलावा कुछ नहीं कर सका। इससे पहले, हालाँकि उसने जियांग तियान की ताकत को कम करके आंका था और जानता था कि यह कोई दुर्घटना नहीं थी कि वह लियाओ सोनग्यांग के आदमियों से बच सकता था, इस क्षण तक ऐसा नहीं था कि वह वास्तव में जियांग तियान के वास्तविक साधनों को समझ गया था। हालाँकि एक क्षण के सदमे के बाद उसके हृदय में हर्ष की लहर दौड़ गई। जियांग तियान को मारने के बाद भी वह इन अजीब खजानों को जीत सकता था। ये यात्रा सचमुच व्यर्थ नहीं थी। हम्फ, मेरे प्रतिष्ठित गहन क्षेत्र स्वामी के सामने आपके सभी संघर्ष व्यर्थ हैं। ताओ हंगांग चिल्लाया, उसकी हथेलियाँ अचानक फट गईं। इसके बाद भयंकर शोर हुआ। ताओ हंगांग ने अपने बाएँ और दाएँ हाथ पर एक बड़ी सियान अंगूठी पहनी थी। आध्यात्मिक शक्ति के संचार के तहत एक चमकदार नीली रोशनी फूट पड़ी, जो दो सियान जानवरों की तरह शून्य में दो विशाल मुट्ठी में बदल गई। चिल्लाया, गड़गड़ाहट, स्वर्ग स्तरीय जादुई हथियार। जियांग तियान की आँखें सिकुड़ गईं और उसका दिल चौंक गया। ताओ हंगान के शॉट की शक्ति को देखते हुए उसकी ताकत लियाओ सोनग्यांग से कम नहीं थी, या उससे भी बदतर, जिसने उसे चौंका दिया। एक प्रचंड गर्जना के साथ दो सियान विशाल मुट्ठियों और मुड़ी हुई उंगलियों के हमलों ने एक दूसरे को नष्ट कर दिया, जो मध्य हवा में गंदे तूफ़ान में बदल गया।
जियांग तियान को इससे कोई आश्चर्य नहीं हुआ। आखिरकार उसके साधना स्तर द्वारा सीमित विशाल दानव के हाथ की हड्डियां केवल कुछ समय के लिए ही ऐसी शक्ति का प्रयोग कर सकती थीं और स्वर्ग स्तरीय जादुई हथियार रखने वाले गहन क्षेत्र के बिजलीगर के लिए कोई घातक खतरा नहीं था। अरे, ये वास्तव में फैनपिन नहीं है। विशाल राक्षस के हाथ की हड्डियों की अद्भुत शक्ति को देखने के बाद ताओ हेंगन की आंखें चमक उठी और उसका लालच बढ़ गया। छठे भाई, उसे भागने मत देना। जब मैं इस बच्चे के जादुई हथियार को हटा दूंगा तो कृपया तीन दिन और तीन रातों के लिए पीने के लिए मेंजियानलो पर जाएं। पांचवें भाई, निश्चिंत रहो, मैं उसे कभी भागने नहीं दूंगा। ये शब्द सुनते ही ताओ हेनली जोर से हंसे। हालांकि वह जियांग तियान के जादुई हथियार का भी शौकीन था, लेकिन उसकी उपस्थिति में ताओ हेनगांग के साथ जुड़ना उसके लिए असंभव था। स्वाभाविक रूप से वह केवल एक उपकार ही हो सकता है। सभी की घेराबंदी का सामना करते हुए जियांग तियान गुस्से में था, लेकिन उसने वास्तव में दिशा तय कर ली थी। सफलता ताओ हेनगांग को नहीं मिली, जिसके पास मजबूत खेती का आधार था, बल्कि ताओ हेनली को मिली, जो कम शक्तिशाली था। हालांकि दोनों के बीच साधना स्तर में अंतर बड़ा नहीं है, ताओ हेनली के शब्द अभी भी घटिया है और यह उनके द्वारा छोड़ी गई सांस से महसूस किया जा सकता है। यही कारण है कि जियांग तियान ने ऊपर आते ही अपनी पूरी ताकत से ताओ हेनगन पर हमला कर दिया। झांग तियानजी। जियांग तियान ने हवा में हिंसक रूप से आग्रह किया और दो विशाल राक्षस हाथ की हड्डियां बुरी तरह से गला घोंट रही थीं, ताओ हेंगन को कसकर उलझा दिया। हालांकि दूसरा पक्ष सफल होने के लिए उत्सुक था, लेकिन वे दो शक्तिशाली जादुई हथियारों के सामने रातों रात ऐसा नहीं कर सके और केवल उनके साथ धैर्य रख सकते थे। इस समय ताओ हेंगन के विचार पूरी तरह से जियांग तियान पर नहीं थे और उनकी मुख्य ऊर्जा विशाल राक्षस की हाथ की हड्डियों के साथ उलझने में खर्च हुई थी। जहां तक जियांग तियान का सवाल है, उनका मानना था कि ताओ हेनली मौजूद थे और चार क्वासी प्रोफाउंड दायरे के बुजुर्गों की सहायता से उनके लिए किसी भी तरह से भागना असंभव था। शॉट लेने के बाद जियांग तियान ने संकोच नहीं किया, उसका शरीर आश्चर्यजनक गति से हिल गया और ताओ हेनली की ओर दौड़ा और अपने दाहिने हाथ से रेड स्नो स्वॉर्ड मैरो की एक लहर के साथ बाहर निकल गया। The flame sword cannon. धूम धड़ाका। विशाल जियानहोंग ने लेली के साथ फुसफुसाया और अचानक ताओ हेनली की ओर पटक दिया, जिससे प्रतिद्वंद्वी की आंखों का कोना उछल गया और चौंक गया। अच्छा लड़का, वास्तव में कुछ तरकीबें हैं, लेकिन मेरे सामने ये पूरी तरह से बेकार है। ताओ हेनली गहन क्षेत्र के एक मजबूत विशेषज्ञ के रूप में स्वाभाविक रूप से कार नहीं चलाते थे प्रतिद्वंद्वी के तरीकों के बारे में बहुत कुछ। उसकी नज़र लाल और सफ़ेद तलवार वाले इंद्रधनुष पर ज्यादा टिकी थी और उसका दिल भी गर्म था। उस अद्भुत तलवार के इरादे को महसूस करते हुए वह मदद नहीं कर सका, लेकिन इस अजीब खजाने में दिलचस्पी ले ली और इससे पहले कि ताओ हेंगन की कोई प्रतिक्रिया हो, उसने तुरंत सबसे पहले बात की। पांचवें भाई, वे दोनों जादुई हथियार तुम्हारे हैं, यह मेरा है।
हा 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 हा, यह आप पर निर्भर है, छठे भाई। ताओ हेनगन के पास पहले से ही एक लक्ष्य था, इसलिए स्वाभाविक रूप से वह उन सभी को निगलने में शर्मिंदा था। हालाँकि उसे स्कारलेट स्नो स्वॉर्ड मेरो की शक्ति का भी एहसास हुआ, फिर भी वह अपने सामने विशाल दानव के हाथ की हड्डियों को और भी अधिक प्यार करता था। आखिरकार इन दो जादुई हथियारों में से प्रत्येक की शक्ति उस अजीब तलवार इंद्रधनुष से कमजोर नहीं है, और उन दोनों को एक से इकट्ठा करना अधिक लागत प्रभावी है। ताओ हेनली को जवाब मिल गया और वह अपनी गति को बढ़ने से नहीं रोक सका और हाथ में एक लंबा चाकू लेकर जोर से चिल्लाया। बूम! शून्य जोर से हिल गया और दसियों फुट लंबे चांदी के चाकू की परछाई अचानक उड़ गई और एक ही झटके में विशाल तलवार के इंद्रधनुष पर टूट पड़ी और दो चरण तेज गड़गड़ाहट की आवाज के साथ ढह गए। चाकू से काटने के बाद ताओ हेनली नहीं रुका, उसकी आकृति ने उसके पैरों को हिला दिया और जियांग तियान की ओर दौड़ पड़ा, जो एक झटके में इस जादुई हथियार को उतारने के लिए तैयार था। हालाँकि इस समय जियांग तियान ने अपना दाहिना हाथ जोर से लहराया और चिक्स्यू स्वॉर्ड मैरो से फिर से हमला करने का आग्रह किया। बूम तलवार, बूम! शून्य में तलवार की रोशनी समृद्ध थी और शक्तिशाली तलवार का इरादा खुल गया और वह बिना किसी स्पष्टीकरण के ताओ हेनली की ओर लुढ़क गया। अभिमानी ताओ हेनली को उम्मीद नहीं थी कि दूसरा पक्ष पीछे नहीं हटेगा और उसका डटकर सामना करना जारी रखेगा और क्रोधित होने से खुद को नहीं रोक सका। चोग्यान क्षेत्र का एक जूनियर जो ऐसा करने का साहस करता है, वह उसके लिए एक बड़ी चुनौती है। एक गहन क्षेत्र की शक्ति के रूप में उसे दृढ़ता से लड़ना होगा और प्रतिद्वंद्वी के अहंकार को कुचलना होगा। लंबी तलवार हवा में उछली, तुरंत एक विशाल ब्लेड छाया को विभाजित कर दिया। ब्लेड की हिंसक शक्ति ने शून्य को भर दिया और तलवार की शक्ति से एक पंक्ति में विस्फोट हो गया। लेकिन साथ ही जियांग तियान कभी नहीं रुका। घूमती तलवार, उल्टी तलवार, दो घुमाव वाली तलवारों के साथ चिक्सू तलवार मैरो ने शून्य में दो विचित्र तलवार के निशान बनाए, जो आश्चर्यजनक गति से ताओ हेनली की ओर बढ़े। हिस ताओ हेनली आत्मविश्वास से भरपूर था, थोड़ा सा लापरवाह भी था और वह असावधान था और तलवार की इस अजीब शैली से लगभग घायल हो गया था। वह अत्यधिक भ्रष्ट होने से खुद को नहीं रोक सका और उसने एक भयानक हमला शुरू कर दिया। लड़के, ताओ को इतना उकसाने की हिम्मत करो, मैं तुम्हें बिना दफन स्थान के मरने दूंगा। ताओ हान ने जमकर शराब पी और बेतहाशा गोली चला दी और लंबा चाकू जियांग तियान पर बेतहाशा घूम गया। हालांकि इस समय जियांग तियान पहले ही एक तरफ बह चुका था। चीजू जियान मैरो नहीं रुका, हमेशा वॉलिंग और स्पिनिंग करता रहा और प्रतिद्वंद्वी के आक्रमण को जबरन भंग कर दिया। धिक्कार है, मैं तुम्हें अच्छा स्वाद नहीं दूंगा, तुम्हें वास्तव में गहराई का पता नहीं है।
ताओ हेनली उत्तेजना को सहन नहीं कर सके, पूरी तरह से क्रोधित हो गए और उनके पूरे शरीर की आध्यात्मिक शक्ति फट गई। बूम! विशाल तलवार की छाया बेतहाशा भड़क उठी, मानो शून्य को फाड़ डाला हो, और शक्तिशाली तलवार तेजी से नीचे फैल गई, जिससे जियांग तियान को मौके पर ही गंभीर रूप से चोट लग गई। लेकिन जियांग तियान की प्रतिक्रिया ने उसे थोड़ा आश्चर्यचकित कर दिया। इस तरह के आक्रामक का सामना करते हुए उन्होंने तुरंत ची जू जियान मैरो से ब्लॉक करने के लिए विस्फोटक तलवार का उपयोग करने का आग्रह किया, लेकिन उनकी आकृति पीछे नहीं हटी, बल्कि ताओ हेनली की ओर बढ़ी। बच्चा मौत की तलाश में है। ताओ हेनली थोड़ा चौंका, फिर गंभीर और तिरस्कारपूर्वक हंसा। अध्याय नौ सौ पिचासी, मजबूत आरोप। हालांकि जब जियांग तियान कांप रहा था, उसका दाहिना हाथ पागलपन की तरह इशारा कर रहा था और उसके पूरे शरीर पर बैंगनी रंग की रोशनी फैल गई और उस पर हमला कर दिया। आसमान को निगल जाओ। बूम! बैंगनी रोशनी अचानक फूट पड़ी और आश्चर्यजनक दबाव जियांग तियान की उंगलियों पर केंद्रित हो गया और एक पल में खिल गया, एक आश्चर्यजनक शक्ति दिखा रहा था। हाय, अनुचित। भले ही ताओ हेनली गहन क्षेत्र के एक मजबूत विशेषज्ञ थे, फिर भी उन्हें इस अचानक आघात का सामना करना अपरिहार्य था। उसकी आंख का कोना उछला और अवचेतन रूप से बह गया और शून्य में एक दबी हुई ध्वनि छोड़ गया। कुआं। जियांग तियान ने चिक्स्यू स्वॉर्ड मैरो से फिर से हमला करने का आग्रह करने में संकोच नहीं किया और उसी समय उसकी आंखें चमक उठीं और वह बाईं ओर के सामने दो क्वासी प्रोफाउंड रियलम मार्शल कलाकारों के लिए सबसे तेज गति से बाहर निकल गया। बूम तलवार, गड़गड़ाहट। उनके आग्रह के तहत चीजू जियान मैरो ताओ हेनली की ओर बढ़े और उन्हें अचानक रोक दिया। अनुचित, यदि तुम भाग नहीं सकते तो उसे मेरे लिए रोक दो। ताओ हेनली पूरी तरह क्रोधित थे। चोग्यान क्षेत्र का एक जूनियर उसे सिर्फ एक जादुई हथियार से रोकना चाहता था। वह सचमुच नहीं जानता था कि आकाश कितना ऊंचा है। उसने अपनी लंबी तलवार को जोर से घुमाया और काट दिया और जल्द ही लाल बर्फ की तलवार के मज्जा के ब्लॉक को छोड़ दिया, लेकिन इस क्षण की देरी ने जियांग तियान को सांस लेने का मौका दिया। उसकी आकृति एक झटके में खत्म हो गई और उसके पूरे शरीर पर बैंगनी रंग की रोशनी फैल गई। हटो, आश्चर्यजनक हत्या का इरादा प्रकट करते हुए। लड़का, तुम बहुत घमंडी हो। हम दोनों से बचना चाहते हो, सपना देख रहे हो। दो अर्ध जुबान क्षेत्र के बुजुर्गों के चेहरे डूब गए और वे बहुत क्रोधित हुए। जियांग तियान ने स्पष्ट किया कि उसने उन्हें अपनी आंखों में नहीं डाला। ऐसे घमंडी छोटे चोग्यान क्षेत्र मार्शल कलाकार के लिए उसके पास क्या योग्यताएं थीं? उसकी कमजोर ताकत पर भरोसा, जादुई अस्त्र के अतिरिक्त उसकी और क्या प्रशंसनीय बात है। दोनों ने अवचेतन रूप से एक दूसरे को देखा और जियांग तियान का सामना करने के लिए चुपचाप अपने शरीर को हिलाया। एक के हाथ में तलवार थी और दूसरे के हाथ में तलवार थी और वे बिना किसी स्पष्टीकरण के जियांग तियान की आध्यात्मिक शक्ति में घुस गए। उनकी राय में दो अर्ध गहन क्षेत्र के स्वामी ने अपनी पूरी ताकत से हमला किया और जियांग तियान सक्षम होने पर भी उसे रोक नहीं सका।
हालाँकि, उन्होंने अभी भी जियांग तियान की ताकत को बहुत कम आंका। इससे पहले कि वे पूरी तरह से एक शॉट ले पाते, जियांग तियान ने अपने दाहिने हाथ से चिल्लाया और उंगलियों से बाहर पटक दिया। दो धमाके, हिंसक दहाड़ ने शून्य को हिला दिया और दो बैंगनी अंगुलियों की परछाइयाँ एक पागल अजगर की तरह बाहर निकली, तुरंत उनके शरीर को छेदते हुए। क्या ऐसा कैसे? गड़गड़ाहट। दोनों ने एक एक चीख निकाली, उनकी आँखों में अत्यधिक भय बना हुआ था, उनके चेहरे पर हमेशा के लिए दहशत के भाव बने हुए थे और उनके शरीर पलक झपकते ही मौत के आगोश में समा गए। वे मरते दम तक ये नहीं समझ सके कि सूर्य विस्फोट के मध्य चरण में एक कनिष्ठ में इतनी भयानक ताकत क्यों थी। यह अफसोस की बात है कि उन्होंने जियांग तियानहोंग को पांच बा कबीले अर्ध जुवान क्षेत्र के मार्शल कलाकारों को मारते हुए नहीं देखा, अगर वे वहाँ होते तो वे इतने बड़े होने की हिम्मत नहीं करते। लेकिन दुश्मन को क्षणिक कम आंकने की वजह से उनकी जान चली गई और अब पछताने के लिए बहुत देर हो चुकी है। गड़गड़ाहट। जियांग तियान ने बिना किसी हिचकिचाहट के अपनी पूरी ताकत से उड़ान भरी और जहाँ दोनों वीरे वहाँ से तुरंत भाग गया। ताओ हेनली गुस्से में थे और उन्होंने उसका बेतहाशा पीछा किया। यदि जियांग तियान को भागना होता तो वह भाग नहीं जाता, मैं ताओ हंगांग को समझाने में सक्षम हूँ। इस समय ताओ हंगांग अपनी पूरी ताकत से विशाल दानव की हाथ की हड्डी पर हमला कर रहा था, लेकिन जियांग तियान ने जानबूझकर विशाल दानव की हाथ की हड्डी को उससे लड़ने के लिए एक चाल का सहारा लिया, लेकिन वह वास्तव में अपनी मौत तक नहीं लड़ पाया, जिससे वह सफल होने में असमर्थ। ताओ हंगांग को अपने दिल में बेचैनी महसूस हुई, कई बार वह इसे लेने वाला था लेकिन चूक गया, वास्तव में रुकना चाहता था। हालाँकि दूसरी तरफ की स्थिति अभी भी उसकी नज़र में थी। जब उसने जियांग तियान को जबरन ताओ हेनली की सुरक्षा में सेंध लगाते हुए और एक ही पल में दो अर्धगहन क्षेत्र के बुजुर्गों को मारते हुए देखा तो वह तुरंत जाग गया और जानता था कि उसे मूर्ख बनाया गया था। धिक्कार है, मेरा पीछा करो, उसे कभी भागने मत दो। ताओ हेनगंग उन्मत्तता से चिल्लाया, विशाल राक्षस के हाथ की हड्डियों को बुरी तरह से नष्ट करने के लिए तैयार था। लेकिन इस समय जियांग तियान ने आकाश से दूर कदम रखा और विशाल दानव की हाथ की हड्डियाँ हिंसक रूप से हिल गईं, दो सुनहरे बिजली के बोल्टों में बदल गईं और तुरंत गायब हो गईं। ताओ हंगांग का उग्र हृदय तुरंत डूब गया और उसका चेहरा अत्यंत क्रोधित हो गया। धिक्कार है, मैं तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर देना चाहता हूँ। गहन क्षेत्र के स्वामी के रूप में सनशाइन क्षेत्र के मध्य चरण में एक जूनियर द्वारा इतना छेड़े जाने से वास्तव में उन्हें गुस्सा आ गया। वह जियांग तियान को पकड़ना चाहता है, उन जादुई हथियारों को अपना बनाना चाहता है और उसे प्रताड़ित करने के बाद उसे मार डालना चाहता है ताकि वह अपना गुस्सा निकाल सके। गड़गड़ाहट। ताओ हेनली भागने वाले पहले व्यक्ति थे। ताओ हेंगंग ने उनका करीब से पीछा किया और अन्य दो अर्धजुवान क्षेत्र के बुजुर्गों ने सदमे से भरे हुए उनका करीब से पीछा किया। वे वास्तव में जियांग तियान के तरीकों से आश्चर्यचकित थे, लेकिन दो गहरे दायरे के बुजुर्ग थे और उन्होंने संकोच करने की हिम्मत नहीं की, न ही उन्हें चिंता थी कि जियांग तियान एक और अजीब कदम उठाने में सक्षम होगा।
आखिरकार, एक बार पाँच बुज़ुर्ग और छह बुज़ुर्ग एक ही समय में क्रूर होते हैं, चाहे जियांग तियान कितना भी महान क्यों न हो, केवल एक ही गतिरोध है। गड़गड़ाहट गड़गड़ाहट। वे चारों हवा की गड़गड़ाहट के साथ तेज़ी से आगे बढ़े और जियांग तियानकुवान का पीछा किया। हालाँकि, जियांग तियान अंततः घेरा तोड़ने में कामयाब रहा और निश्चित रूप से उसने उन्हें आसानी से पकड़ने नहीं दिया। थोड़ी सांस लेने के अवसर के बाद, उसने अपना दाहिना हाथ हिलाया और सिल्वर स्काई फ्लाइंग बोट का बलिदान दिया और उसके पैरों की आध्यात्मिक शक्ति ने फ्लाइंग बोट को बेतहाशा भागने के लिए प्रेरित किया। वाह! चांदी की आकाश में उड़ने वाली नाव हवा में चकाचौंध चांदी की रोशनी छोड़कर आश्चर्यजनक गति से पहाड़ों और जंगलों की गहराइयों में उड़ गई। धत्तेरी की, मुझे पकड़ाए। ताओ हंगांग और ताओ हेनली चिल्लाए। अगले दो अर्धगहन क्षेत्र के बुज़ुर्गों की प्रतीक्षा करने में बहुत देर हो गई। उन्होंने उड़ने वाली नाव का त्याग कर दिया और उसी समय जियांग तियान का पीछा करते हुए आगे बढ़ गए। दोनों बुज़ुर्ग, एक मिनट रुकें। अगले दो अर्ध गहन क्षेत्र के बुज़ुर्गों की आँखों के कोने उत्सुकता से चिल्लाते हुए बेतहाशा उछल पड़े, लेकिन ताओ हैंगंग और ताओ हनली ने आपातकाल पर कोई ध्यान नहीं दिया, और वे फीझो के बधियाकरण की गति को पकड़ नहीं सके, और वे थे पलक झपकते ही पूरी तरह फेंक दिया गया। अनुचित, अब मुझे क्या करना चाहिए? दोनों ने एक दूसरे की ओर देखा, ये जानते हुए कि वे पकड़ में नहीं आ सकते, वे अपनी गति धीमी करने से नहीं रोक सके। मैं और क्या कर सकता हूँ, चूँकि पाँचवें और छठे बुज़ुर्ग हमें पीछे छोड़ गए हैं, चलो धीरे धीरे इसका पालन करें। उनमें से एक ने अपनी अभिव्यक्ति बदल ली और एक अजीब सी मुस्कान प्रकट की। हाँ, जियांग तियान के तरीके इतने अत्याचारी हैं कि उनका बहुत करीब से पालन करना हमारे लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। ये सुनकर उसका साथी चौंक गया और अचानक अपना सिर थपथपाया और अचानक उसे एहसास हुआ। हाँ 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 हाँ, ये बहुत अच्छा है। ये दो बुज़ुर्गों की पसंद है, इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि हम हैं। दोनों एक दूसरे को देखकर हंसे, उनका दिल गर्व से भर गया। वास्तव में, भले ही वे बने रहें, वे केवल तोपचारे के रूप में कार्य कर सकते हैं। हालाँकि दो गहन क्षेत्र के आकाओं के दमन के तहत जियांग तियान के अभिदृश्य को दोहराने और उन पर चाल से हमला करने की संभावना नहीं है, लेकिन अगर कुछ होता है तो कोई भी गारंटी नहीं दे सकता है कि महत्वपूर्ण क्षण में क्या होगा, भविष्यवाणी करना तो दूर की बात है। क्या जियांग तियान के पास और भी अजीब तरीके होंगे? यदि ऐसा होता तो उन्हें निश्चित ही इसका पछतावा होता। उन दोनों ने इसके बारे में इस तरह सोचा और अचानक उन्हें एक बड़ा लाभ हुआ और उनका मूड बेहद शांत हो गया। दोनों बुज़ुर्ग इतने शांत स्वभाव के हैं, उन्होंने जियांग तियान का अनुसरण क्यों नहीं किया? उनके पीछे अचानक एक उदास व्यंग्य की आवाज़ सुनाई दी और दोनों के शरीर चौंक गए और जब उन्होंने पीछे मुड़कर देखा तो वे अचंभित हुए बिना नहीं रह सके। अध्याय नौ सौ छियासी, आप चावल खा सकते हैं लेकिन बकवास नहीं कर सकते। पाकिस्तानी परिवार के बुज़ुर्ग लियाओ सोनग्यांग को पता ही नहीं चला कि वह कब उनके पीछे आ गए और दूरी केवल दस फीट थी। लियाओ सोनग्यांग, तुम मुझे डराने के लिए क्या कर रहे हो? बुज़ुर्ग लियाओ, जियांग तियान वहाँ गया था, आप उसका पीछा क्यों नहीं करते?
दोनों लोगों के चेहरों पर गुस्सा था और दिलों में आग थी। इतनी नजदीकी दूरी पर लियाओ सोंगयांग जैसे गहन क्षेत्र विशेषज्ञ की तो बात ही छोड़ दें, भले ही अर्ध गहन क्षेत्र में वही रैंक चुपके से हमला करना चाहता हो, उन्हें बिना तैयारी के नुकसान उठाना पड़ेगा। योद्धा के लिए यदि कोई विशेष कारण नहीं है तो इस प्रकार का मजाक आमतौर पर अस्वीकार्य है। थोड़ा सा भी यह चुनौतीपूर्ण है और सबसे खराब स्थिति में ये गुस्से में गोली चलाने और तारांकन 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 लड़ाई का कारण बन सकता है। हालांकि दोनों की तीखी पूछताछ के सामने लियाओ सोनग्यांग ने खुद को बिल्कुल भी दोषी नहीं ठहराया। इसके बजाय वह उदासी से मुस्कुराया और उसकी आंखों में एक घृणित रूप झलक गया। पीछा कर रहा हूँ। हाँ, बेशक मैं पीछा करना चाहता हूँ, लेकिन उसका पीछा करने से पहले एक छोटी सी बात पहले ही सुलझा लेनी होगी। लियाओ सोनग्यांग धूर्तता से मुस्कुराया, उसकी आंखें थोड़ी अजीब थीं। दो विरोधी लोग थोड़ा चौंके, कसकर भौहें सिकुड़ रहे थे, अवचेतन रूप से थोड़ा असहज महसूस कर रहे थे। लियाओ सोनग्यांग ने ठंडे स्वर में कहा, ताओवू और ताओलियू दोनों बेसब्री से पीछा कर रहे हैं, लेकिन आप यहाँ आलसी हैं। यदि आप उन्हें बताएंगे तो मुझे नहीं पता कि वे कैसे प्रतिक्रिया देंगे। अनुचित। लियाओ सोंगयांग बा परिवार के केकिंग बुजुर्ग के रूप में आप हमारे डॉव परिवार के प्रत्यक्ष बुजुर्गों की देखभाल करने के लिए यहाँ हैं। क्या आपको नहीं लगता कि यह बहुत ज्यादा है? लियाओ, तुम्हारी कौन सी आंख हमें आलसी होते हुए देखती है? भले ही हमारे आलस्य का तुमसे कोई लेना देना हो, फिर भी तुम बहुत उदार हो। ये सुनकर दोनों तुरंत क्रोधित हो गए। ताकत के मामले में डॉव परिवार बा परिवार की तुलना में बहुत मजबूत था, इसलिए हालांकि वे खेती में थोड़े हीन थे, वे विपरीत लियाओ सोनग्यांग से डरते नहीं थे। इससे भी अधिक, ये दोनों लोग ताओ परिवार के बुजुर्ग हैं और उन्हें परिवार की सीधी रेखा कहा जा सकता है। हालांकि लियाओ सोनग्यांग बा परिवार के मुख्य अतिथि हैं, आखिरकार वे सिर्फ विदेशी उपनाम हैं। यदि लियाओ सोनग्यांग को ताओ परिवार में स्थानांतरित कर दिया जाता है, भले ही वह मजबूत हो, इन दो बुजुर्गों के सामने उसकी आवाज धीमी ही रहेगी। इसलिए उन दोनों के मन में उसके प्रति कोई भय नहीं था, बल्कि उनके हृदय की गहराइयों से एक प्रकार की अवमानना थी। जब लियाओ सोनग्यांग ने ये शब्द सुने तो उसके चेहरे पर उदासी छा गई, उसकी आंखें ठंडी हो गईं। उसकी प्रतिक्रिया देखकर विपरीत दिशा के दो बड़े ताओ तुरंत बहुत गौरवान्वित हुए। हा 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 हा, लियाओ सोंगयांग, उस नासमझ के बारे में चिंता मत करो जिसकी तुम्हें परवाह नहीं करनी चाहिए, अन्यथा तुम केवल अपना अपमान करोगे। तुम्हारे जैसा आदमी जो पैसे लेता है और नौकरी पाता है, वह अच्छे काम करने के लिए पर्याप्त है, उसे इतना परेशान मत करो। भले ही पांचवें बड़े और छठे बड़े को पता हो कि यह क्या है, क्या हम थोड़ा धीमे नहीं चलते? क्या हम बहुत दूर चले गए? अकेले ही उन्होंने हमें फेंकने की पहल की। क्या यह एक बड़ी समस्या है? लियाओ, लाओ तजू को ऐसी नजर से मत देखो, तुम्हें आत्म जागरूक होना चाहिए। शायद एक दिन बा का परिवार गिर जाएगा, फिर भी तुम्हें भोजन मांगने के लिए हमारे ताओ के परिवार के पास जाना पड़ सकता है।
डॉट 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 हम्फ, डॉन तुम्हें जूते पहनाने के लिए हमें दोष मत दो। आप दोनों ने मुझसे कुछ कहा, उनके भाव अभिमानी और अभिमानी थे और उन्होंने विपरीत लियाओ सोनज्ञान को अपनी आंखों में नहीं डाला। उनकी नज़र में बा कबीले के प्रमुख बुजुर्ग केकिंग, गहन क्षेत्र के एक शक्तिशाली विशेषज्ञ, एक गरीब भिखारी लग रहे थे। दोनों के उपहास ने लियाओ सोनज्ञान को पूरी तरह से क्रोधित कर दिया। उसकी आंखें सुदूर उत्तर में वानिक्सुआन की बर्फ की तरह ठंडी थी, उसकी आध्यात्मिक शक्ति हिलने वाली थी और उसकी भौहों के बीच का जानलेवा इरादा बाहर आने वाला था। आप, क्या आपने काफी कुछ कहा है? लियाओ सोनग्यांग ने गहरी आवाज में शराब पी। पागल होने से पहले उसकी आवाज किसी जानवर की तरह धीमी थी और उसकी आंखें बहुत ठंडी थीं। हूँ, मैंने कहा, लाओ तजू को ऐसी नज़र से मत देखो, सावधान रहना कि भविष्य में तुम्हें खाना नहीं मिलेगा। उपनाम लियाओ है, यदि आप इसे जानते हैं तो बाहर निकलें। यहाँ गाजर खाने के बारे में चिंता न करें। कुत्ता चूहे से परेशान है। लियाओ सोंगयांग का चेहरा पीला पड़ गया, ये देखकर उन्हें बेहद गर्व हुआ और यहाँ तक कि उनमें उपलब्धि की थोड़ी सी भावना भी थी। गहन क्षेत्र के शक्तिशाली लोगों के बारे में क्या और बा कबीले के प्रमुख केकिंग के बारे में क्या? क्या उसे अब भी शक्तिशाली ताओ परिवार के सामने कुत्ते की तरह नहीं रहना पड़ेगा? हालांकि आखिरकार उन्होंने लियाओ सोंगयांग के चरित्र को कम करके आंका, खासकर अभी के शब्दों ने सीधे तौर पर उसके दिल में छिपे गुस्से को जगा दिया और उसकी हत्या के इरादे को पूरी तरह से जगा दिया। गड़गड़ाहट। लियाओ सोंगयांग की आंखें अत्यधिक उदास थीं और उसके शरीर की सांसें बेतहाशा बढ़ गईं, तेजी से शून्य को ढक दिया और वह मदद नहीं कर सका, लेकिन उन दोनों को घेर लिया। दोनों ने कुछ गलत देखा, उनकी आंखों के कोने बेतहाशा उछल पड़े और उनके दिल स्तब्ध रह गए। आप आप क्या करना चाहते हैं? मैं तुम्हें चेतावनी देता हूं, गड़बड़ मत करो, अन्यथा तुम ताओ परिवार का गुस्सा सहन नहीं कर पाओगे। उनकी आंखों के कोने बेतहाशा उछल पड़े और उनके दिलों में दहशत फैल गई। उन्होंने पहले ही कुछ गलत देख लिया था। लियाओ सोंगयांग भी एक गहन क्षेत्र का पावरहाउस था, चाहे कुछ भी हो, अगर उसे अपने पागल शॉट्स की परवाह नहीं थी तो वे दोनों बिल्कुल भी विरोध नहीं कर सकते थे। अभी बाएं और दाएं कोई नहीं है, एक बार जब दोनों पक्ष एक दूसरे से भिड़ गए तो परिणाम बिल्कुल अकल्पनीय होंगे। हाँ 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 हाँ, लियाओ सोंगयांग अचानक गंभीर रूप से हंसे, उनकी आंखें बेहद पागल हो गईं। दो तारांकन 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 बेवकूफ। मैं इतना मूर्ख था कि मुझे कुचलने के लिए डॉव परिवार का इस्तेमाल किया। क्या तुम सब अपने दिमाग में तारांकन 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 हो? उछाल। लियाओ सोंगयांग की आभा बार बार बढ़ी, पहले से ही एक भयानक स्तर पर पहुंच गई। दो ताओवादी माता पिता उसकी अत्याचारी जबरदस्ती की आड़ में कांप उठे और उनके दिल दहल गए। लियाओ, डॉव परिवार कोई ऐसी चीज नहीं है जिसे आप भड़का सकें। यदि आप परिचित हैं तो हमसे संपर्क करें और माफी मांगें, अन्यथा आप परिणाम सहन नहीं कर सकते।
इस मोड़ पर दो ताओ बुज़ुर्ग थे, अभी भी परिवार की ताकत से एक दूसरे को धमकाने की कोशिश की जा रही है। हालाँकि लियाओ सोनग्यांग की नज़र में इस तरह का व्यवहार मूर्खतापूर्ण है। लाओ तजू के लिए चुप रहो। लियाओ सोनग्यांग की आँखें उदास थीं और वह ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा। हिंसक शक्ति ने विरोधी दोनों को झकझोर दिया। ताओ परिवार क्या है? क्या आपको लगता है कि ताओ परिवार की प्रतिष्ठा से बाहर निकलने से लियाओ को नुकसान हो सकता है? इसके अलावा, उसे मुझे कुचलने के लिए बा परिवार का उपयोग न करने दें। यही वह चीज़ है जिससे लाओ तजू सबसे अधिक नफरत करता है। सच कहूँ तो भले ही बा परिवार का मुखिया यहाँ हो, लाओ तजू उसकी ओर नहीं देखेगा। लियाओ सोंगयांग के शब्द ज़ोर से गूंजे, जिससे आसपास के पहाड़ और जंगल कांपने लगे। तुम पागल हो क्या? लियाओ, तुम मर चुके हो। दोनों ने अपना मुँह पीस लिया और शाप दिया। लियाओ सोंगयांग ने इस तरह के अपशब्द कहने का साहस किया, जिससे न केवल डॉव परिवार नाराज़ हुआ, बल्कि अपनी खुद की नौकरी को खत्म करने के बराबर भी हुआ। यदि ऐसी विद्रोही टिप्पणियाँ बातियानिक्सियूनक के कानों तक पहुँचती हैं, तो न केवल उनके मुख्य अतिथि अधिकारी की स्थिति असुरक्षित होगी, बल्कि उन्हें बा परिवार से भी निष्कासित कर दिया जाएगा। और क्योंकि उसने उसी समय ताओ परिवार को नाराज़ कर दिया था, उसने कांगजिन के आसपास अपनी पकड़ लगभग खो दी थी। उपनाम लियाओ है, आप चावल खा सकते हैं, लेकिन आप बकवास नहीं कर सकते, आप जो करेंगे उसके लिए भुगतान करना होगा। चल द. दोनों ने लियाओ सोंगयांग को ठंडी नज़र से देखा, फिर भागने के लिए मुड़ गए। गड़गड़ाहट। अचानक शून्यता को घेरने वाली ज़बरदस्ती आसमान छूने लगी, जिसने सीधे तौर पर दोनों को एक ही स्थान पर सीमित कर दिया। ये सब इसी के लिए है, क्या आप अब भी जाना चाहते हैं? अध्याय नौ सौ सतासी, चिड़ाना, लियाओ सोंगयांग, आप आप क्या करना चाहते हैं? लियाओ, मैं मैं तुम्हें चेतावनी देता हूँ कि गड़बड़ मत करो, अन्यथा। डॉट डॉट उद्धरण चिन्ह, अन्यथा। इससे पहले कि दूसरा पक्ष अपनी बात समाप्त करता, लियाओ सोंग उन्मत्त मुस्कान के साथ तेज़ी से दोनों के बीच से गुजर गया। पूरे शरीर की साँसें तेज हो गईं और शक्तिशाली जबरदस्ती बाहर निकली और सीधे दोनों को मौत के मुँह में धकेल दिया। बूम! एक भयानक गर्जना हुई और दो बूढ़े ताओ माता पिता के शरीर फट गए और खून के कोहरे के दो टुकड़ों में ढह गए। गड़गड़ाहट। लियाओ सोंगयांग ने अपना सिर पीछे नहीं घुमाया और अपनी आस्तीन बाहर फेंक दी। चांदी की रोशनी शून्य में बेतहाशा चमक उठी और चांदी की लपटें ऊपर उठी, जिससे दोनों द्वारा छोड़े गए मांस और रक्त के अवशेष तुरंत फ्लाई ऐश में बदल गए। लाओ तजू का तिरस्कार करने का साहस करो, यह अंत है। लियाओ सोंगयांग ने अपने दिल में बेहद सहज महसूस करते हुए बुरी सांस छोड़ी और उस दिशा में उसका पीछा किया जहाँ जियांग तियानयुन जंगली हँसी के साथ चल रहा था। पीछा करने के तुरंत बाद ही उसे एहसास हुआ कि कुछ गड़बड़ है। आखिरकार विधि कितनी भी मज़बूत क्यों न हो, जियांग तियान तीन गहन क्षेत्र विशेषज्ञों की नाक के नीचे से बच नहीं सका, इसलिए वह जल्दी से घूम गया और वापस लौट आया और अप्रत्याशित रूप से दो ताओं से मिला। ज्येष्ठ, वह पहले से ही अपने दिल में घुटन से भरा हुआ था और किसी को बाहर निकालने के लिए ढूंढना चाहता था।
दुर्भाग्य से ताओ के माता पिता दोनों हमेशा एक दूसरे पर नजर रखते थे। न केवल उन्हें अपनी खतरनाक स्थिति का एहसास नहीं था, बल्कि उन्हें उन्हें उकसाना पड़ा। उनके पास उन्हें मारने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। मेरी नफरत को बाहर निकालो। गड़गड़ाहट। एक तेज गर्जना शून्य में रह गई और लियाओ सोंगयांग एक मोटी रोशनी में बदल गया और हवा में टूट गया। डॉट डॉट डॉट। जल्दी, वहां पर, उसे भागने मत दो। ताओ हंगांग और ताओ हेनली एक सफेद उड़ने वाली नाव में हवा में उड़ते हुए जियांग तियान के और करीब आ गए। ये देखकर कि वह पकड़ने ही वाला था, जियांग तियान अचानक मुड़ा और आगे घने धुंध भरे पहाड़ी जंगल में बह गया। हूँ, मैं कोहरे से बचना चाहता हूँ, किसी भी तरह नहीं। हिंसक चीखों के बीच ताओ हंगांजी ने टेक ऑफ नाव को वापस ले लिया और ताओ हैनली बाएं और दाएं बेतहाशा बाहर भागे और घने कोहरे में भाग गए। हालांकि आपके सामने घना कोहरा दृष्टि की रेखा को अवरुद्ध कर सकता है, लेकिन शक्तिशाली आध्यात्मिक चेतना के साथ इतने गहन क्षेत्र के विशेषज्ञ का जिक्र करना इसके लायक नहीं है। जब तक वे अपने आध्यात्मिक विचारों को जाने देते थे और आगे पीछे घूमते रहते थे, वे बिना किसी प्रयास के जियांग तियान के निशान पा सकते थे। गड़गड़ाहट। दोनों पागलों की तरह भागे, एक दाहिनी ओर और दूसरा जियांग तियान द्वारा छोड़ी गई सांस का पीछा करते हुए। हालांकि कुछ देर तक पीछा करने के बाद दोनों ने भौहें चढ़ा दी। जियांग तियान द्वारा छोड़ी गई सांस कमजोर और कमजोर होती जा रही है और थोड़ी देर के बाद भी ये धीमी और रुक रुक कर होने लगती है। अनुचित। पांचवें भाई, लगता है वो बच्चा फिर से वही हरकत कर रहा है। दोनों हवा में चिल्लाए, उनके पूरे शरीर पर भयानक जानलेवा इरादा दिखाई दिया और वे बार बार शक्तिशाली आध्यात्मिक विचारों के साथ अपने सामने पहाड़ों और जंगलों में बह गए। जियांग तियान की सांसों को करीब से पकड़ लिया। जल्दी करो, पकड़ने के लिए गति बढ़ाओ। ताओ हंगान चिल्लाया और अपनी बाहों को आगे बढ़ाया और हिंसक आध्यात्मिक शक्ति फूट पड़ी और उसके सामने घने कोहरे को तोड़ दिया। हालांकि इस पहाड़ी जंगल के ऊपर घना कोहरा अंतहीन लग रहा था, जिसकी कोई सीमा नहीं थी। हालांकि उसके शॉट की शक्ति काफी अद्भुत थी, फिर भी वह कोहरे को पूरी तरह से साफ नहीं कर सका। धत्तेरी की। ताओ हेंगंग ने अपने दांत पीस लिए और शाप दिया, ये जानते हुए कि यह विधि बिल्कुल भी काम नहीं करेगी, इसलिए वह केवल इसे जबरन अपना सकता है। जियांग तियान के घने जंगल में भाग जाने के बाद, घने कोहरे और यहाँ स्वर्ग और पृथ्वी की आध्यात्मिक ऊर्जा की आड़ में, वह बाएं से दाएं, पूर्व और पश्चिम की ओर दोनों को गोल चक्कर में घुमाता रहा, पता लगाने में असमर्थ रहा। उसकी दिशा। हो हो हु। अचानक सामने कुछ मंद जानवरों की दहाड़ें सुनाई दी और साथ ही शून्य में कई भयंकर आभाएं दिखाई देने लगीं। पांच स्तरीय राक्षस। जियांग तियान की आंखें चमक उठीं, लेकिन वह आश्चर्यचकित नहीं था बल्कि उत्साहित था और उसका दिल उत्साह से उमड़ पड़ा। इतने दिनों तक चलने के बाद वह ऐसे ही अवसर की प्रतीक्षा में था। राक्षस जानवर की आवाज सुनकर उसने फिर से गति तेज करते हुए आवाज का पीछा किया। पांचवें भाई, यहाँ पहाड़ी जंगल का भीतरी इलाका है, सामने की आवाज पांचवें स्तर के राक्षस की लगती है।
हाँ, यह एक से अधिक छोर जैसा लगता है। गड़गड़ाहट। दो आकृतियाँ फिर से एकत्रित हुई, ताओ हेंगेंग और ताओ हेनली ने भौहें चढ़ा ली और भौहें चढ़ाते हुए सामने की ओर स्कैन किया। आप किससे डरते हैं? आइए एक साथ गोली मारें, और क्या हम कुछ पाँचवें स्तर के राक्षसों से डरते हैं? ताओ हंगांग एक पल के लिए कराह उठा, उसकी आँखें तेज़ी से सिकुड़ गईं, उसके चेहरे पर उग्रता दिख रही थी। एक शक्तिशाली गहन क्षेत्र विशेषज्ञ के रूप में यदि पाँचवें स्तर के कुछ राक्षस भी डरते हैं तो इसका क्या मतलब है? यहाँ तक कि दस या अधिक स्तर के पाँच राक्षसों की घेराबंदी के सामने भी, भले ही वे पराजित न हो, उनमें बलपूर्वक घुसने का आत्मविश्वास है। जाना। दोनों ने ज़्यादा संकोच नहीं किया, वे फिर से आगे भागने से पहले थोड़ी देर रुके। हालाँकि जैसे ही वे राक्षस जानवरों के क्षेत्र के पास पहुँचे, उन्हें अचानक पता चला कि किसी कारण से पाँच स्तरीय राक्षस जानवर पहाड़ों और जंगलों की गहराई में पीछे हटते दिख रहे थे और राक्षसी ऊर्जा जो मूल रूप से पहाड़ों और जंगलों में भरी हुई थी तेजी से घटने लगा। उनके लिए यह निस्संदेह एक अच्छी घटना है। महान, हा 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 हा, ये राक्षस भी हमारी मदद कर रहे हैं। जियांग तियान, ये बच्चा मर गया है। दोनों ज़ोर ज़ोर से हंसे, एक स्वर में बहुत हार्दिक मूड। वर्तमान स्थिति को देखते हुए उनका निर्णय निस्संदेह सही है। यदि वे अभी डर गए होते तो शायद वे एक महान अवसर चूक गए होते। हूँ, वहाँ हलचल है। हाय, ये जियांग तियान की सांस है, इसका पीछा करो। अचानक दोनों ने मार्शल आर्टिस्ट की सांसों पर ध्यान दिया और उन्होंने अपना ध्यान जियांग तियान की राह पर केंद्रित किया। न केवल वे दूर नहीं थे, बल्कि वे थोड़े झिझकते और भयभीत भी थे। हा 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 हा, ये बच्चा भी राक्षस जानवर से डरा हुआ लगता है। हाँ, अपनी ताकत के साथ वह पाँचवें स्तर के राक्षसों के सामने पर्याप्त नहीं देख सकता है। इतने सारे शक्तिशाली राक्षसों की तो बात ही छोड़ दे, पांचवें भाई, हमारा मौका यहाँ है। तो फिर तुम अब भी झिझक क्यों रहे हो, पीछा क्यों नहीं करते? ताओ हंगांग बेतहाशा हंसे और आगे भागने के लिए ताओ हेनली का स्वागत करने के लिए अपना बड़ा हाथ लहराया। हालाँकि गहरे जंगल में भागने के बाद उन्हें अचानक पता चला कि जियांग तियान की साँसें फिर से गायब हो गई हैं। अरे, ये कैसे हो सकता है? ताओ हंगांग ने भयंकर दहाड़ लगाई, उसका चेहरा क्रोध से तमतमा गया, उसकी आँखें दो तेज तलवारों की तरह थीं और उसने घने जंगल को भयंकर रूप से छान मारा। अनुचित, पांचवें भाई, क्या ये बच्चा हमें चिढ़ा नहीं रहा है? ताओ हेनली हमेशा से चालाक रहे हैं, इस स्थिति पर भौहें सिकुड़ते रहे हैं और आश्चर्य करते रहे हैं। हालाँकि वह इसे स्वीकार नहीं करना चाहता था, लेकिन सभी संकेतों से ऐसा लग रहा था कि जियांग तियान जानबूझकर उन्हें यहाँ ले जा रहा है। वह पहले हताश होकर भागता है और फिर उससे संदेह होता है, लेकिन उसने कभी भी सुरागों को पूरी तरह से नहीं काटा, जैसे कि उन्हें एक वायरलेस केबल के साथ यहाँ लाया जा रहा हो। ऐसा कैसे हो सकता है? ताओ हंगांग अचंभित रह गया, लेकिन उसने अपना सिर हिलाया और उपहास किया, उसकी अभिव्यक्ति बेहद तिरस्कारपूर्ण थी। आपको क्या लगता है कि चोग्यान क्षेत्र के मध्य चरण में एक जूनियर हमारे दो गहन क्षेत्र विशेषज्ञों के साथ क्या खेल सकता है?
ताओ हंगांग के सवालों का सामना करते हुए ताओ हेनली की भौहें तन गईं, वह कुछ अवाक रह गया। दरअसल, भले ही जियांग तियान कोई चाल खेलना चाहता हो, उसके पास पर्याप्त ताकत होनी चाहिए। वर्तमान परिवेश में सामने राक्षस हैं, एक से अधिक पीछे पीछा करने वाले सैनिक और यहाँ तक कि दो जानलेवा प्रोफाउंड रियल पावरहाउस भी हैं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप इसे कैसे देखते हैं, ये जियांग तियान के लिए एक खतरनाक स्थिति है। भले ही वह वास्तव में भागना चाहता हो, उसे जीवन और मृत्यु के ऐसे स्थान पर नहीं भागना चाहिए। अध्याय 988, मूर्ख, ये सही है, लेकिन मुझे हमेशा लगता है। डॉट डॉट उद्धरण चिन्ह। ताओ हेनली ने सोच समझकर आश्चर्य की दृष्टि से भौहें सिकोड़ ली। ठीक है, बकवास मत करो, हम उन शक्तिशाली राक्षसों से भी नहीं डरते हैं, क्या हम अब भी डरते हैं कि वह चोग्यान क्षेत्र का जूनियर है? ताओ हंगांग ने अपना बड़ा हाथ लहराया और प्रतिद्वंद्वी को अनजाने में बाधित कर दिया। उसने एक पल के लिए उस पर नजर डाली और दोनों आगे घने जंगल में बह गए। इस समय जियांग तियान ने अपनी सांस रोकी और चुपचाप जंगल की गहराई में आ गया। घने कोहरे की आड़ में एक अद्भुत दृश्य का मंचन किया जा रहा है जहां ताओ हेनगेंग और ताओ हेनली नहीं देख सकते हैं। हो हो हु पांच या छह विशाल पांचवें स्तर के राक्षस जानवर सावधानी से पीछे हट रहे हैं और विशाल रक्त लाल जानवरों की आंखें डरावनी रोशनी प्रकट करती हैं, जैसे कि वे किसी दुश्मन के पास आ रहे हों। हालांकि वे दहाड़ना और दहाड़ना चाहते थे, लेकिन शून्य में छाई हुई राजसी और दबंग आभा ने उन्हें बहुत अधिक शोर करने से रोक दिया और अधिक से अधिक वे केवल बेहद निराशाजनक दहाड़ ही लगा सके। उनके विपरीत दिशा में हल्का सियान मोरे मार्शल गाउन पहने एक युवक शांत था और तेजी से आगे बढ़ रहा था। ये शख्स कोई और नहीं बल्कि जियांग तियान है। इन राक्षसों की प्रतिक्रिया देखकर उसने धीरे से सिर हिलाया, एक संतुष्ट मुस्कान उसकी भौहों के बीच गर्व का एक संकेत चमक उठा। जियांग तियान इन राक्षसों के पास आया, रुका और स्थिर खड़ा रहा, इन हिंसक और भयंकर अस्तित्वों से केवल कुछ फीट की दूरी पर। वह मुड़ा और अपने पीछे धुंध को देखा, अपनी शक्तिशाली धारणा क्षमता को प्रकट किया, चुपचाप भीड़ से आने वाली दो शक्तिशाली आभाओं को महसूस किया और उसके मुंह के कोने पर एक अजीब सी मुस्कान दिखाई दी। अच्छा काम। जियांग तियान की आंखों में रोशनी चमकी, वह शांति से मुड़ा और जमीन पर रेंगने वाले कुछ विशाल जानवरों द्वारा छोड़े गए संकीर्ण अंतराल के माध्यम से चला गया। हालांकि ये राक्षस जानवर हल्के से झटके से उसे बीच में पूरी तरह से निचोड़ सकते थे, लेकिन उन्होंने जल्दबाजी में आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं की और विशाल वेओआई भी कांप रहे थे। यदि शून्यता की भयानक सांस न होती तो वे अपनी जान बचाने के लिए भागने के लिए अपने पैर भी खींच लेते। ऊपर जियांग तियान राक्षसों और जानवरों के बीच की खाई से बाहर चला गया, फिर से रुक गया और अपनी रक्त प्रतिभा को थोड़ा कम कर दिया, लेकिन योद्धा की एक स्पष्ट सांस जारी की। ये सांस तेजी से पहाड़ों और जंगलों से गुजरी और सीधे धुंध में बह गई।
सैकड़ों मीटर दूर दो गहन क्षेत्र के स्वामी अचानक जगमगा उठे। कहाँ है? जल्दी, तुरंत पकड़ो। जियांग तियान की सांस को देखकर दोनों आश्चर्यचकित रह गए। गहन क्षेत्र में उन जैसे लोगों के लिए कई सौ फीट की दूरी कोई बड़ी बात नहीं है, यानी इसे कुछ झटकों से पार किया जा सकता है। गड़गड़ाहट। दोनों परमानंद के साथ दौड़े और पलक झपकते ही वहां पहुंच गए। लेकिन अगले ही पल हवा से टूटने की गड़गड़ाहट अचानक बंद हो गई और दोनों शरीर अचानक बंद हो गए। यह क्या हो रहा है? पांचवें भाई, कुछ अजीब है। ताओ हंगांग और ताओ हेनली आश्चर्य से रुक गए। पांच या छह विशाल पहाड़ी जैसे जानवरों को जमीन पर रेंगते हुए देखा, उनकी आंखों के कोने हिल गए, चौंक गए। उन्होंने लेवल पांच के बहुत सारे राक्षस देखे हैं, लेकिन ऐसी स्थिति उन्होंने कभी नहीं देखी। क्या ये सभी राक्षस मूर्ख हैं? वे क्या कर रहे हैं? वे इस तरह एक पंक्ति में पंक्तिबद्ध होकर जमीन पर लेटे हैं, उनका क्या करने का इरादा है? दोनों थोड़ी देर के लिए अंधे हो गए और अवचेतन रूप से एक दूसरे की ओर देखने लगे और साथ ही एक दूसरे के चेहरे पर संदिग्ध भाव भी देखा। पांचवा भाई, जियांग तियान की सांस लगता है उन राक्षसों के पीछे है। ताओ हेनली ने बार बार पुष्टि की और अंततः जियांग तियान की सांस का पता लगा लिया, लेकिन उसका दिल और अधिक भ्रमित हो गया। जियांग तियान की खेती के आधार पर इतनी खतरनाक स्थिति में रहने की हिम्मत कैसे हुई? क्या बकवास है? हूँ, ये वास्तव में है। ताओ हंगान खंडन करने ही वाला था, लेकिन उसने तुरंत जियांग तियान की सांस पर ध्यान दिया। जैसा कि छठे भाई ने कहा, वह वास्तव में कुछ शक्तिशाली राक्षसों के पीछे था। यह अजीब है। ताओ हेंगंग ने बेहद हैरान महसूस करते हुए भौहें चढ़ा ली। दहाड़ दहाड़। इस समय कई राक्षस जानवरों के शरीर हल्के से हिल गए और बेचैन होने लगे। उनकी आंखों के कोने उछल पड़े और उनके हृदय चौंक उठे। क्या स्थिति है? ये राक्षस जानवर बुराई की गिरफ्त में कैसे आ गए? दोनों की भौहें सिकुड़ गईं और वे अपने सामने की स्थिति को समझ नहीं पाए। हालांकि पांचवें स्तर का राक्षस राक्षसों के बीच सबसे शक्तिशाली अस्तित्व नहीं है, इसे जंगल का अधिपति माना जा सकता है। उनके सामने के कुछ राक्षसों को कोई चोट नहीं लगती, वे यहाँ बेवकूफों की तरह क्यों छिपे हुए हैं? यहाँ तक कि उनकी आंखों के भाव भी एक खास तरह के गुस्से और शिकायत को प्रकट करते हैं जो बेहद ही भयानक हैदबा दिया गया। उनके सामने की स्थिति ने दोनों को आश्चर्यचकित कर दिया। उन्हें अकेला छोड़ दो, पहले जियांग तियान को ढूंढो और इसके बारे में बात करो। ताओ हंगांग इसे समझ नहीं सके, लेकिन उन्होंने इसके बारे में सोचना बंद कर दिया। बड़े हाथ से ताओ हेनली जियांग तियान का ठिकाना ढूंढना चाहता था। दूरी इतनी करीब है कि अगर जियांग तियान जियांग तियान के पास आना चाहे तो भी, अगर वह भागना चाहे तो भी वह दूर नहीं जा सकता। आखिरकार उनका अवसर आ ही गया। दोनों का पूरे रास्ते पीछा करना बहुत कठिन है। यदि आपका स्वागत अच्छा नहीं हुआ तो क्या ये निराशाजनक नहीं होगा? अचानक राक्षसों के बीच की खाई से जियांग तियान की आवाज आई।
हूँ, ताओ हेनली की आँखें घूम गईं। यहाँ होने का नाटक मत करो, जियांग तियान, तुम भाग नहीं सकते। ताओ हंगांग ने सख्ती से डांटा और उसकी जानलेवा आभा तुरंत बढ़ गई। हुह, इन पाँच स्तरीय राक्षसों को अपनी ताकत आजमाने दो। शब्द गिरने से पहले जियांग तियान की साँसें अचानक गायब हो गईं। अच्छा नहीं है, भागना इतना आसान नहीं है। दोनों व्यक्तियों के हाव भाव गहरे हो गए और वे अचानक उठे, कुछ राक्षसों को पार करने और जियांग तियान को पकड़ने की कोशिश कर रहे थे। हालाँकि वे अभी ज़मीन से कई फीट ऊपर थे, लेकिन उन्होंने एक चौंकाने वाला दृश्य देखा। हो हो हो, जानवरों की हिंसक दहाड़ के साथ पाँच या छह विशाल पहाड़ी जैसे जानवर तुरंत आग की लपटों में घिर गए, आँखों में खून चमकने लगा और पूरे शरीर ने एक हिंसक सांस छोड़ी जो लंबे समय तक दबी रही। नहीं, ये कैसे हो सकता है? अरे, ये तो बहुत अपमानजनक है। डाव बंधुओं की आँखों के कोने ज़ोर से हिलने लगे। वे इतने करीब थे कि उनके पास चकमा देने का समय नहीं था, और एक पल में उन्होंने देखा कि कुछ रक्त बेसिन उनकी ओर बढ़ रहे हैं। उछाल, गड़गड़ाहट, दोनों चौंक गए और उन्होंने अपनी हथेलियाँ लहराई और बेतहाशा थप्पड़ मारे, लेकिन ये पाँच स्तरीय राक्षस शाकाहारी नहीं थे। उन्होंने उन पर थप्पड़ मारने के लिए अपने विशाल पंजे भी लहराए और शून्य में फटने वाले विस्फोटों का विस्फोट हुआ। फुसफुस, गड़गड़ाहट, धत्तेरी की, धोखा खाओ, अचानक गुस्से भरी आवाज़ आई। हालाँकि ताओ हंगांग और ताओ हेनली के पास खेती का अच्छा कौशल था, लेकिन पाँच या छह शक्तिशाली राक्षसों के हमलों से बचाव करना उनके लिए थोड़ा कठिन था। धीमी तेज आवाज़ के साथ वे दोनों अभी कुछ ही फीट आगे बढ़े थे कि वे वापस ज़मीन पर गिर पड़े। गर्जन, ओह, कई राक्षस जानवर जो लंबे समय से दबे हुए थे, उनमें बेतहाशा विस्फोट हुआ और उनके दिलों का सारा गुस्सा बाहर निकल आया। उन्होंने दोनों पर बेतहाशा हमला किया, जिससे वे थक गए। धत्तेरी की, शरारती जानवर, मर जाओ। आखिरकार भाई ताओ हंगांग और भाई ताओ हेनली भी गहन क्षेत्र में निपुण थे और उन्होंने बहुत तेज़ी से प्रतिक्रिया की और उनमें से प्रत्येक ने अपनी तलवारें ली और अपनी पूरी ताकत से राक्षस जानवरों पर हमला किया। एक पल में पहाड़ों और जंगलों में तलवार की हवा और तलवार के इरादे अंतहीन रूप से गरजने लगे और आत्माओं की आभा के साथ भयानक आध्यात्मिक शक्ति पागल हो गई, घने जंगलों को उज्जवल और हिंसक रूप से प्रतिबिंबित कर रही थी, जैसे कि गड़गड़ाहट बाहर से फूट रही हो वायु। अध्याय नौ सौ नवासी, पागल घेराबंदी। हालाँकि ये पाँच स्तरीय राक्षस किसी भी तरह से दयालु नहीं हैं। उन्हें अभी अभी जियांग तियान द्वारा दबाया गया है और अब वे अचानक अपना संयम खो देते हैं, जिससे उनका आंतरिक क्रोध और उग्रता पूरी तरह से दूर हो जाती है। पहाड़ों और जंगलों के अधिपति के रूप में उन्हें कभी भी ऐसी शिकायत का सामना नहीं करना पड़ा था। वे पहले ही अपना गुस्सा दबा चुके थे और अपना सारा गुस्सा उन दोनों पर उतार रहे थे। हो हो हो, गड़गड़ाहट, हिंसक दहाड़ मज़बूत दानव शक्ति के साथ हार ने इस शून्य को पूरी तरह से ढक लिया और शक्तिशाली आभा एक दूसरे से भर गई, उन दोनों को ढक लिया। यद्यपि दो गहन क्षेत्र के स्वामी शक्तिशाली थे, कुछ राक्षसों के संयुक्त दमन के तहत वे धीरे धीरे गड़बड़ हो गए।
धिक्कार है, मुझे डर है कि अगर तुम इसी तरह संघर्ष करते रहे तो बहुत बुरा होगा। उन्हें हमारी शक्ति का स्वाद चखने दो। दो डॉव भाई सख्ती से चिल्लाए, उनकी आँखों में जानलेवा इरादा आसमान छू गया और वे मदद नहीं कर सके लेकिन रक्त और आध्यात्मिक शक्ति का आग्रह किया। एक हिंसक गर्जना के साथ दो विशाल रहस्यमय चंद्रमा एक ही समय में जंगल के ऊपर उठे। गड़गड़ाहट। पहाड़ों और जंगलों में एक भयानक गर्जना गूंज उठी और एक ही समय में विशाल काले चाँद की दो गोलियाँ, एक हरी और एक चांदी, एक अत्यंत शक्तिशाली आभा का उत्सर्जन करते हुए शून्य में चमक उठी। इन दो आभाओं के तहत कई स्तर पाँच राक्षसों के शरीर तेज़ी से हिल गए और उनकी आभा मदद नहीं कर सकी लेकिन थोड़ी कमज़ोर हो गई। लेकिन जल्द ही वे फिर से उग्र हो गए और पूरी तरह गुस्से में आ गए। हो हो हो, कुछ राक्षस जानवरों की आँखें लाल थीं और उनकी आँखें हत्या से भरी हुई थीं और उनकी हत्या का इरादा तेज़ी से उनके शरीर में भर गया, जिससे पूरा पहाड़ी जंगल एक असुर क्षेत्र में बदल गया। छोटे मानव योद्धा ने इन जंगल अधिपतियों को इतना भड़काने का साहस किया, उसे किसी भी तरह इसकी कीमत चुकानी होगी। एक पल में कुछ राक्षस जानवरों की आभा बढ़ गई और राक्षस जानवर बाहर लुढ़क गए और उनका विशाल शरीर अचानक हवा में उठ गया और उन दोनों की ओर अनायास ही दौड़ने लगा। मृत शरारती जानवर, मौत के पास जाओ। गड़गड़ाहट। तलवार की हवा और तलवार का इरादा बेतहाशा चला और कुछ विशाल जानवरों के सामने से कटकर दूर चला गया। घने जंगल में पल भर में खून की बौछारें फूट पड़ी और दो चीखें गूंज उठी। सामने से दौड़ते हुए आए दो राक्षसों को जोरदार टक्कर लगी और वे ज़मीन पर गिर पड़े। थोड़ी देर के लिए आसपास के पहाड़ों को तोड़ दिया। ताओ हंगांग और ताओ हेनली की भी आँखें लाल हो गईं और उन्होंने एक मज़बूत शॉट लगाने का अवसर लिया और तलवारों की पागल रोशनी पागल हो गई। दहाड़ दहाड़। दो राक्षस जानवरों को पता चला कि वे दहाड़ने के लिए तैयार नहीं थे, लेकिन अंततः उन्हें इस हद तक काट दिया गया और वे असहाय होकर मर गए। साधन इतने कठिन हैं। ये दृश्य देखकर जियांग तियान, जो युद्ध देख रहा था, थोड़ा आश्चर्यचकित हुआ, थोड़ा भौंका और उसकी आँखों में एक अजीब रंग चमक गया। ताओ हेनगेंग और ताओ हेनली के तरीके कमजोर नहीं हैं, लेकिन उनकी तैयारी यहीं तक सीमित नहीं है। हूँ, इस गहरे पहाड़ी जंगल में सब कुछ आपके ऊपर निर्भर है। जियांग तियान धूर्तता से मुस्कुराया और उसके पूरे शरीर की आभा अचानक निकल गई और घने जंगल की गहराई की ओर लुढ़क गई। हो हो हो, एक पल में घने जंगल में छिपा राक्षस जानवर भयभीत होकर बाहर निकल आया और यहाँ आ गया। वे मूल रूप से यहाँ की असामान्य ध्वनि से चिंतित थे और इस समय एक राजसी और दबंग आभा महसूस की और वे और भी अधिक भयभीत थे। निस्संदेह केवल एक ही लक्ष्य है और वह है डॉव परिवार के दो भाई। हा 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 हा, कुछ राक्षसों ने उग्र होने का साहस किया, अब हम जानते हैं कि हम कितने शक्तिशाली हैं।
डॉट डॉट, क्यों? क्या हो रहा है? धिक्कार है। इतने सारे राक्षस अचानक क्यों प्रकट हो जाते हैं? ताओ हंगांग और ताओ हेनली खुशी मनाने ही वाले थे कि अचानक उन्हें झटका लगा और उनके चेहरे का रंग एकदम बदल गया। इस बार तीन या पांच से अधिक राक्षस घने जंगल की गहराइयों से बाहर निकल आए। वहां कम से कम एक दर्जन राक्षस थे और हर एक दूसरे से बड़ा था और उसकी आभा भी बहुत अधिक थी, एक से अधिक मजबूत। इतना भयानक गठन, भले ही वे दोनों अपनी पूरी ताकत लगा दें, लेकिन विरोध नहीं कर सकते। धिक्कार है, ये कैसे हो सकता है? पांचवें भाई, वापस जाओ, कुछ देर आराम कर लेते हैं। धिक्कार है, लानत है। ताओ हानली ने उनका स्वागत करने की पूरी कोशिश की। ताओ हान ने अभी अभी अपनी पूरी ताकत से शाप दिया और पीछे हटने लगे, लेकिन राक्षसों ने उन्हें शांति से जाने नहीं दिया। एक एक करके वे पागलों की तरह गुर्राते हुए आगे बढ़े और वुडलैंड अचानक अस्त व्यस्त हो गया। ध्यान से, अनुचित, आह, विस्मयादिबोधक चीखें, राक्षसों की दहाड़ और आध्यात्मिक शक्ति का विस्फोट अचानक एक साथ हुआ और एक दर्जन पांच स्तरीय राक्षसों ने जंगल में दो गहन क्षेत्र के योद्धाओं को घेर लिया। गड़गड़ाहट की आवाज ने आसपास के पहाड़ों और जंगलों को आध्यात्मिक शक्ति से हिला दिया और विशाल पेड़ धराशायी हो गए। लंबे समय के बाद ताओ हेनगेंग और ताओ हेनली मुक्त हो गए, लेकिन उनके शरीर सभी रंगे हुए थे, विशेष रूप से ताओ हेनगेंग, जो आगे बढ़ रहे थे, उनके शरीर पर एक दर्जन से अधिक खून के धब्बे थे, जो चौंकाने वाला था। हो हो हो, घने जंगल में दहाड़ जारी रही और पांचवें स्तर का उग्र राक्षस रुकने से पहले बहुत दूर तक भाग गया। हिंसक दहाड़ पहाड़ों और जंगलों में गूंज रही थी, मानो ये घोषणा कर रही हो कि वे ही इस पहाड़ी जंगल के असली अधिपति हैं, और दो छोटे मानव योद्धा सिर्फ मामूली चींटियां थीं, उनके सामने केवल भागने का मौका था। धिक्कार है, लानत है। पांचवें भाई, चिंता मत करो, हालांकि हम कठिन समय से गुजर रहे हैं, जियांग तियान शायद इतने सारे राक्षसों के सामने और भी बदतर है। इस समय यह अनुमान लगाया गया है कि वह पहले से ही अंदर से मर चुका है। ताओ हेनली ने अपने दांत पीस लिए, उसकी आंखें द्वेषपूर्ण रोशनी से भर गईं। यदि जियांग तियान ऐसी भूतिया जगह पर नहीं भागा होता, तो उनके दो प्रतिष्ठित गहन क्षेत्र के शक्तिशाली लोग ऐसी शर्मनाक स्थिति में कैसे गिर सकते थे? यदि प्रतिक्रिया अभी धीमी होती तो संभवतः दोनों भाई पूरी तरह से यहीं रह जाते और उन भयानक शक्तिशाली राक्षसों द्वारा खा लिए जाते। जब भी वे इसके बारे में सोचते थे, डॉग भाई अपने दिल में क्रोध को रोक नहीं पाते थे, उनके चेहरे सुअर के जिगर की तरह उभर जाते थे। छठे भाई, तुम बहुत सरल सोचते हो। ताओ हंगांग ने एक पल के लिए शाप दिया और अपना क्रोध प्रकट करने के बाद उसका चेहरा अचानक डूब गया और उसकी भौहें कस गईं। क्या ब्रदर फिफत को नहीं लगता कि जियांग तियान ऐसे दृश्य के तहत अपनी रक्षा कर सकता है? ये कैसे संभव है? ताओ हेनली की आंखें बेतहाशा उछल पड़ीं, जिसमें पीट पीट कर मार डालने का भाव था जिस पर उसे विश्वास नहीं हो रहा था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि जियांग तियान कितना शक्तिशाली है, वह तेज धूप के क्षेत्र में केवल एक मध्य चरण का योद्धा है।
इन भयानक पाँचवें स्तर के राक्षसों के सामने वह बिना किसी आत्म सुरक्षा वाली चींटी की तरह है। जानबूझकर हमला करने के लिए उसे शायद ही उन राक्षसों की ज़रूरत है। विशाल खंभे के खुर उसे रौंदकर मौत के घाट उतारने के लिए काफ़ी थे। भले ही वह जानवरों के खुरों से कुचले जाने के कारण नहीं मरा होता, भागते हुए राक्षस जानवरों ने उसे मांस के लोथड़े में दबा दिया होता, फिर भी उसके बचने की संभावना कैसे होती? हालाँकि ताओ हंगांग स्वभाव से थोड़ा लापरवाह था, लेकिन वो पूरी तरह से कच्चा व्यक्ति नहीं था। इस समय वो बुद्धिमान और चालाक ताओ हैनली की तुलना में अधिक सतर्क था। छठे भाई, हमने उसे शुरू से ही कमा का। ताओ हैनली की आँखें घूम गईं। ज़ाहिर तौर पर वह आश्वस्त नहीं थे, लेकिन उन्होंने सीधे तौर पर पाँचवें भाई की बातों का खंडन करने की हिम्मत नहीं की, लेकिन भौहें चढ़ा दी और आह भरी। छठे भाई, क्या आप भूल गए हैं कि जियांग तियान ने अभी क्या कहा था? तुम्हारा मतलब है, उसने क्या किया? राक्षस हम पर हमला करने से पहले कहता है। जब ताओ हेनली ने शब्द सुने तो वह चौंक गया और राक्षस के पागल होने से पहले जियांग तियान द्वारा कहे गए शब्दों के बारे में सोचने से खुद को नहीं रोक सका, उन्हें अच्छी तरह से दर्ज करें। उन राक्षसों की विभिन्न असामान्यताओं के साथ मिलकर मैं अपने मन को हिलाए बिना नहीं रह सका। क्या वह उन राक्षसों को नियंत्रित कर सकता है? फुस। असंभव, ये बिल्कुल असंभव है। अध्याय 990 अनुमान लगाए ताओ हंगांग का मन स्तब्ध रह गया और उसके मन में तीव्र घबराहट होने लगी। यदि जियांग तियानजन के पास इस तरह की क्षमता होती तो वे अब यहाँ रहने की हिम्मत नहीं करते। इस पर्वत श्रृंखला में कई शक्तिशाली राक्षस हैं। यदि वे सभी जियांग तियान द्वारा संचालित होंगे तो वे भारी घेराबंदी में होंगे। एक बार जब बड़ी संख्या में लेवल पाँच के राक्षस आ जाएँगे तो उनके पास वापस लड़ने की ताकत नहीं होगी। इतने सारे भयंकर विशालकाय राक्षस उन पर कदम रखने मात्र से ही वे उन्हें रौंदकर मौत के घाट उतार सकते हैं। ताओ हंगान की आँखें अत्यंत गंभीर हो गईं, उसने चिंतन करते हुए अपना सिर धीरे से हिलाया। नहीं, अगर सचमुच उसमें ऐसी क्षमता है तो वह इतनी देर तक हमसे उलझेगा। ताओ हंगान के दिमाग में विभिन्न विचार कौंध गए, लेकिन यह अनुमान जल्दी ही समाप्त हो गया कि जियांग तियान में राक्षसों को नियंत्रित करने की क्षमता थी। हालाँकि वह नहीं जानता था कि भले ही जियांग तियान के पास क्षमता हो, वह हवा से राक्षसों को भर्ती करने में सक्षम नहीं होगा। उसे ऐसे स्थानों पर रहना था जहाँ राक्षस इस प्रतिभा का उपयोग करने में सक्षम प्रतीत हो। या अधिक सटीक होने के लिए, एक राक्षस को उसे दबाने के लिए अपनी रक्त संबंधी प्रतिभा का उपयोग करने से पहले प्रकट होना होगा। अन्यथा, उसके पास राक्षस जानवर नहीं होगा, चाहे वह कितना भी प्रतिभाशाली हो, वह बहुत कुछ नहीं कर सकता।
निस्संदेह, यदि उसे सच्चाई पता होती तो वह अब से कहीं अधिक भयभीत होता। ये सही है। फिर, अभी स्थिति में क्या चल रहा है, हमने अपनी आँखों से देखा है कि वे राक्षस उसके आदेश के तहत पागल हो गए थे, और इससे पहले कि वह आदेश देता, वे सभी राक्षस दुष्टों की तरह ज़मीन पर लेट गए। उनमें से प्रत्येक अजीब लग रहा था और उनकी साँसें बेहद उदास थीं। ताओ हेनली इस रहस्य को समझ नहीं सका, जितना अधिक वह सोचता, उतना ही अधिक डरता। अगर जियांग तियान के पास वास्तव में यह अजीब तरीका होता तो उन दोनों को तो छोड़ ही दे, यहाँ तक कि पूरा डॉव परिवार भी शायद उसे नाराज़ नहीं कर पाता। यदि जियांग तियान वास्तव में चिंतित था और दूसरे पक्ष ने ताओ परिवार को घेरने के लिए बड़ी संख्या में राक्षसों को खदेड़ दिया, तो क्या पूरे परिवार का रक्तपात करना आवश्यक नहीं होगा? बस इस तरह के विचार के बारे में सोचने से ताओ हेनली आश्चर्यचकित हो गया, उसका दिल बेतहाशा धड़कने लगा। डॉव परिवार मज़बूत है और स्वाभाविक रूप से उनके प्रत्यक्ष बुज़ुर्ग भी पारिवारिक व्यवसाय में समृद्ध हैं और परिवार के कुछ सदस्य नहीं हैं और इस स्थिति को किसी भी मामले में होने की अनुमति नहीं दी जा सकती है। पांचवें भाई, ये भयानक है। अगर उसके पास वास्तव में उस तरह का तरीका है तो हम क्या कर सकते हैं? ताओ हेनली का दिल कांप रहा था और उसका मन चिंता से भरा हुआ था। ताओ परिवार के बुज़ुर्ग के रूप में उन्हें हमेशा लाड़ प्यार दिया गया है। हालाँकि वह कांगलान साम्राज्य के शाही परिवार जितना उच्च और महान नहीं है, फिर भी उसे कांगजिंग में शीर्ष व्यक्ति के रूप में भी माना जाता है। हालाँकि इनमें से अधिकांश परिवार द्वारा दिए गए हैं, सामान्य तौर पर इन्हें प्राप्त करना आसान नहीं है। कुछ चीज़ें स्वामित्व में होने पर महसूस नहीं होती, लेकिन एक बार जब वे खो जाती हैं, तो स्थिति बिल्कुल अलग होती है। और जिस चीज़ से लोगों को डर लगता है वह खोया हुआ नहीं है, बल्कि खोने के बारे में की चिंता और डर है, जो सबसे अधिक पीड़ादायक स्थिति है। ताओ हंगांग ने धीरे से अपना सिर हिलाया, उसकी आँखें चमक उठी और अचानक उसे कुछ अनुमान हुआ। छठे भाई, चिंता मत करो। से निर्णय सभी संकेत जियांग तियान इतने भयानक नहीं होने चाहिए। वह उन राक्षसों को आकर्षित करने में सक्षम होने का कारण यह है कि मुझे लगता है कि यह शायद किसी प्रकार की बुरी गोली के उपयोग के कारण है, एक दुर्लभ जड़ी बूटी जो राक्षसों को पागल कर देती है। क्या? ताओ हेनली की आँखें तेज़ी से सिकुड़ गईं और वह अचंभित रह गया। उसके मन में सभी विचार कौंधने लगे और अचानक उसे कुछ प्राचीन पुस्तकों में देखे गए रहस्य याद आ गए। प्राचीन काल से मार्शल आर्ट की दुनिया में अंतहीन किस्से रहे हैं, जिन्हें विचित्र के रूप में वर्णित किया जा सकता है, और ऐसे कई गुप्त संप्रदाय या मार्शल कलाकार हैं जिनके पास राक्षसों को भगाने के लिए एक निश्चित प्रकार की अजीब गोली को परिष्कृत करने की एक विशेष क्षमता है। उपयोग। ऐसी और भी अफवाहें हैं कि कुछ लंबे समय तक रहने वाले और जंगली स्थानों में एक प्रकार की दुर्लभ जड़ी बूटी होती है जो राक्षसों को दौड़ा सकती है। जहाँ भी इस प्रकार की औषधीय जड़ी बूटी दिखाई देती है, वहाँ अक्सर बड़ी संख्या में शक्तिशाली राक्षस इकट्ठे होते हैं, जो हर मोड़ पर लगातार लड़ते रहते हैं और रक्त नदियों में बहता रहता है।
हो सकता है, जियांग तियान ने अभी जो तरीका इस्तेमाल किया वह उनमें से एक था। ये सोचकर ताओ हेनली का सदमा धीरे धीरे काफ़ी हद तक शांत हो गया। ताओ हंगांग इस अटकल के प्रति और अधिक आश्वस्त हो गए। ये किसी भी अन्य कारण से कहीं अधिक विश्वसनीय था। ये जियांग तियान के अजीब तरीकों को पूरी तरह से समझा सकता है, और यह समझाने के लिए पर्याप्त था कि राक्षस पागल क्यों हो गए। अन्यथा, जियांग तियान उन राक्षसों को एक शब्द से पागल नहीं कर सकता। पांचवां भाई उचित है, मुझे लगता है कि केवल दो संभावनाएँ हैं। ये सच है, और इसके बारे में सोचो, अगर उसके तरीके वास्तव में पाँचवें स्तर के राक्षस को इच्छानुसार भगाने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली हैं, तो वह भागने का अवसर कैसे ले सकता है? हाँ, अगर ऐसा है तो उससे बड़ी संख्या में राक्षसों को फंसाकर हमें मौत के घाट उतार देना चाहिए। दोनों ने एक दूसरे की ओर देखा, उनकी आँखें चमक उठी और अंततः मूड अधिक आरामदायक हो गया। हूँ, ये बच्चा सचमुच भूत होने का नाटक कर सकता है। ताओ हेनली ने अपने दांत पीस लिए और शाप दिया, उसके क्रोधित चेहरे पर तिरस्कार की एक झलक दिखाई दी। चाहे वह एक विशेष गोली हो या एक पौराणिक औषधीय जड़ी बूटी, यह अत्यंत दुर्लभ है और बच्चे के लिए इसका असीमित उपयोग करना असंभव है। जब तक हम इसे ध्यान से खोजते हैं, हमेशा एक मौका रहेगा। पांचवें भाई, चिंता मत करो, हम उसके द्वारा बहुत दुखी थे, हमें वैसे भी ऐसी बुरी सांस छोड़नी होगी। दोनों भाइयों ने तुरंत अपना मन बना लिया और कुछ गोलियाँ लेने के बाद घने जंगल से निकल गए, लेकिन वे ज्यादा दूर नहीं गए, इसके बजाय वे उस जगह के आसपास गए जहाँ राक्षस रहते थे और जियांग तियान के निशान की तलाश जारी रखी। अभी अभी पाठ के बाद वे दोनों बहुत अधिक सतर्क हो गए, अपने दिमागों को छोड़ दिया और सावधानी से आसपास के क्षेत्र की खोज की, और अगर राक्षस आगे बढ़ा तो जल्दी से पीछे हट गए, कहीं ऐसा न हो कि उन्हें फिर से घेर लिया जाएगा। डॉट डॉट डॉट। जबकि ताओ भाइयों ने गहनता से खोज की, जियांग तियान पहले ही राक्षस की आड़ में पहाड़ी जंगल छोड़ चुका था। जब उन राक्षसों ने हलचल मचाई तो उसे जानबूझकर अपने ठिकाने पर रोक लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ी। उसने जो आभा छोड़ी थी वह बढ़ती हुई राक्षसी शक्ति के कारण शीघ्र ही नष्ट हो गई। हालाँकि डाओ ब्रदर्स ने चारों ओर खोजबीन की, लेकिन उन्हें कोई प्रभावी सुराग नहीं मिला। इस पर्वतीय जंगल का दायरा काफी बड़ा है। आगे जाने पर काफी खुला क्षेत्र है और भूभाग भी बहुत जटिल है। इतने बड़े क्षेत्र में जियांग तियान को ढूंढना भूसे के ढेर में सुई ढूँढने के समान है। आधे दिन के बाद जियांग तियान पहले ही दूर दूर पहाड़ों और जंगल में भाग गया था, सैकड़ों मील दूर है। उन्होंने एक छुपी हुई जगह की तलाश की और अस्थायी आधार के रूप में एक साधारण पत्थर की गुफा बनाई। लंबे समय तक यहाँ कोई नहीं है जब तक कि राक्षस अपेक्षाकृत दुर्लभ न हो। स्वर्ग और पृथ्वी अत्यंत आभा वाले हैं, और जो बात उसे अधिक संतुष्ट करती है वह ये है कि यह आदिम गहरे पहाड़ों और पुराने जंगलों में स्थित है, जो मजबूत मिट्टी के गुणों से भरपूर है। और आध्यात्मिक शक्ति, आपातकालीन स्थिति में वह इन मिट्टी का उपयोग कर सकता है। आध्यात्मिक शक्ति सांसों को ढकने और थोड़ी देर के लिए छिपने के लिए आ गई।
हूँ, मैं अंततः राहत की सांस ले सकता हूँ। जियांग तियान गुफा में पालथी मारकर बैठ गया और एक लंबी, उदासी भरी सांस छोड़ रहा था। थोड़ी देर के बाद उसने वह गोली निकाली जो लिंग जियो ने दी थी, रिफाइनिंग को निगलना शुरू कर दिया और चुपचाप अभ्यास करने लगा। गड़गड़ाहट। गोली पेट में प्रवेश करने के बाद ये ताओवादी आध्यात्मिक शक्ति में बदल जाती है और फैल जाती है। जैसे जैसे पूरे शरीर का रक्त संचारित होता जा रहा है, पत्थर की गुफा में धीमी गर्जना की आवाजें गूंज रही हैं और जियांग तियान की साँसें धीरे धीरे बढ़ रही हैं। अध्याय नौ सौ इक्यानवे, तीन आँखों वाली स्नो फॉक्स। जब जियांग तियानान अभ्यास कर रहा था, दो ताओ भाई सैकड़ों मील दूर पहाड़ी जंगल में बिना सिर के मक्खियों की तरह भाग गए। जब भी उन्होंने किसी राक्षस की हरकत सुनी, वे उसका निरीक्षण करने के लिए दौड़ने का इंतजार नहीं कर सके, लेकिन वे जियांग तियान के गिरने से डरते थे और जल्दबाजी में उसके पास जाने की हिम्मत नहीं करते थे, जो वास्तव में कठिन था। हालाँकि कई दिनों की लगातार खोज के बाद उन्हें कुछ भी करने के लिए कोई सुराग नहीं मिला। इसके बजाय वे एक के बाद एक उन राक्षसों और जानवरों से परेशान थे। धिक्कार है, ये बच्चा वास्तव में एक बकवास चीज है। कई दिन हो गए हैं, लेकिन मुझे कोई उपयोगी सुराग नहीं मिला है। ताओ हंगांग ने अपने दांत पीस लिए और शाप दिया, उसका चेहरा उदास हो गया। पांचवें भाई, उस बच्चे को वास्तव में राक्षस नहीं खाएगा, है ना? ताओ हेनली ने भौहें चढ़ाकर कहा। असंभव, यदि वह वास्तव में राक्षस द्वारा खाया गया है तो पास के पहाड़ों और जंगलों में निशान और विशेष आभा होगी। हमने 200 मील के दायरे में पर्वत चोटियों के लगभग अंदर और बाहर खोज की है। क्या आपको कोई असामान्यता मिली है? ताओ हंगांग ने भौहें सिकोड़कर पूछा। मुझे सचमुच कुछ नहीं मिला। ताओ हेनली ने भौहें चढ़ा ली और बेहद उदास महसूस करते हुए आह भरी, क्या वह बच्चा पहाड़ के भीतरी इलाकों में भाग सकता है? ताओ हेनली के मुंह का कोना हिल गया और जब उसने चारों ओर देखा तो उसके सामने शून्य और धुंध का बादल था और बादल और धुंध के नीचे बड़े बड़े लहरदार पहाड़ थे। ऐसे माहौल में क्या किसी को ढूंढना आसान है? ताओ हंगांग ने एक उदासी भरी सांस छोड़ी, अपना सिर हिलाया और कहा, उसे ढूंढने का यह तरीका नहीं है। भले ही वह वास्तव में पहाड़ों में भाग जाए, हम उसे नहीं ढूंढ पाएंगे। फिर क्या करे? ताओ हेनली ने मन ही मन कोसते हुए कसकर भौहें चढ़ा ली। और क्या किया जा सकता है? ताओ हंगांग ठंडे स्वर में मुस्कुराया, उसकी आंखों में एक बुद्धिमान रोशनी चमक उठी। क्या वह दौड़ नहीं सकता? आइए उसे एक स्थिर ब्रेक दें। स्टेटिक के साथ ब्रेक। ताओ हेनली ने सोच समझकर अपनी भौहें हिलाईं। छठा, क्या आपके मन में आमतौर पर बहुत सारे भूत प्रेत के विचार नहीं आते? अब आप भ्रमित क्यों हैं? ताओ हंगांग अजीब तरह से मुस्कुराया, उसकी अभिव्यक्ति थोड़ी मजाकिया थी और वह दूसरे पक्ष को देखकर शर्मिंदा था। ठीक है, अब मेरे साथ आओ, मेरे पास ये सुनिश्चित करने का एक तरीका है कि जियांग तियान हमारी हथेलियों से बच न सके। ब्रदर फिफत की चालें क्या हैं? क्या आप मुझे पहले इसके बारे में बता सकते हैं? ताओ हेनली ने सोचा, उसका सिर ऊपर उठ गया और पूछने से खुद को नहीं रोक सका।
इतनी जल्दी क्या है? तुम्हें जल्द ही पता चल जाएगा, मेरे साथ आओ। ताओ हंगांग ने उससे बात करना बंद कर दिया और उसकी एक बड़ी लहर के साथ हाथ वह आगे भाग गया और वे दोनों एक एक करके पहाड़ी जंगल से निकल गए। डॉट डॉट डॉट। थोड़ी देर के बाद दोनों के पीछे पहाड़ों और जंगलों की छाया टिमटिमा गई और बा परिवार के प्रमुख बुजुर्ग लियाओ सोंगयांग अचानक प्रकट हो गए। भौहें सिकोड़ते हुए और उस दिशा की ओर देखते हुए जहां वे दोनों गायब हो गए, उनकी आंखें चमक उठी और उनके मुंह के कोने से एक व्यंग्य निकल पड़ा। हूँ, दो बेवकूफ, उन सभी का पीछा किया गया है और वे खो गए हैं, और वे अभी भी यहाँ रहस्य खेल रहे हैं। लियाओ सोंगयांग ने उन दोनों के दूर जाने पर व्यंग्य किया और जल्द ही फिर से भौहें चढ़ा ली। आसपास के पहाड़ों और जंगलों को देखते हुए उसकी आंखें खाली थीं। उसने पूरे रास्ते उन दोनों का पीछा किया, जियांग तियान को खोजने के लिए अपनी शक्ति का उपयोग करने की कोशिश की, लेकिन इतने दिनों के बाद उसे कुछ नहीं मिला और उसके दिल में अवसाद की कल्पना की जा सकती है। अपमानजनक, क्या वह बच्चा अचानक गायब हो गया? लियाओ सोनग्यांग ने अपने सामने बीहड़ पहाड़ों और जंगलों को घूरते हुए अपने दांत पीस लिए और शाप दिया, और वह परेशान होने से नहीं रोक सका। कुछ देर सोचने के बाद उसका शरीर हिल गया और दूसरी दिशा में भाग गया। डॉट डॉट डॉट, जल्दी, वहां, अच्छे साथी, इतनी मेहनत के बाद आखिरकार मुझे यह मिल गया। दक्षिणी पर्वत श्रृंखला की गहरी घाटी में अचानक कुछ ऊंची ऊंची चीखें सुनाई दी और कई आकृतियां तेजी से घाटी की गहराई में चली गईं और सामने घने पेड़ों की ओर उत्साहित आंखें दिखाईं। इन सभी लोगों ने नीले ब्रोकेड के वस्त्र पहने थे, उनकी छाती पर लगातार मोर पैटर्न के एक निश्चित पैटर्न के साथ कढ़ाई की गई थी और उनकी बाईं आस्तीन पर लाल लौ जैसा निशान के साथ कढ़ाई की गई थी। उन सभी में असाधारण आभा है और नेता गहन क्षेत्र के स्तर तक पहुंच गए हैं और उनकी साधना का आधार बहुत शक्तिशाली है। बहुत अच्छा, ये व्यर्थ नहीं है। आइए कुछ दिनों तक इसका पालन करें। प्रमुख नीला वस्त्रधारी योद्धा गर्व से मुस्कुराया, उसकी भौहें खिल गईं। दमनकारिता की आभा अचानक बाहर निकल आई, जो उसके सामने झाड़ियों की ओर जोर से दबा रही थी, और आसपास का शून्य उसके दबाव से दब गया था, जिससे धीमी और गड़गड़ाहट की गर्जना हो रही थी। हाय, वरिष्ठ भाईक्वा की ताकत वास्तव में और मजबूत होती जा रही है। हे भगवान, वरिष्ठ भाईक्वा पिछले साल ही गहन क्षेत्र के स्तर तक आगे बढ़े हैं। एक साल से भी कम प्रयास में इतनी तेजी से आगे बढ़ने की ताकत वास्तव में चौंकाने वाली है। फिर यह कहने की जरूरत नहीं है कि भाई क्वा हमारे संप्रदाय में नंबर एक प्रतिभाशाली व्यक्ति है और संप्रदाय को उनके जैसा दूसरा व्यक्ति मिल गया है। सीनियर ब्रदर क्वा की शक्तिशाली आभा को महसूस करते हुए हर किसी ने पागलों की तरह थप्पड़ मारा। बेशक कुछ ऐसे भी हैं जो ईमानदारी से प्रशंसा करते हैं। आखिरकार ये वरिष्ठ भाई क्वा वास्तव में बहुत मजबूत है। जब उनकी उम्र तीस वर्ष से कम थी तब उन्होंने गहन क्षेत्र में प्रवेश किया।
भले ही उन्होंने इस प्रतिभा को कैंगलान के तीन संप्रदायों में रखा, फिर भी वह काफी प्रतिभाशाली थे। गड़गड़ाहट। शक्तिशाली जबरदस्ती के बाद उनके सामने की लताएं एक के बाद एक टूट गईं और विशाल पेड़ आध्यात्मिक शक्ति के आवेग को सहन नहीं कर सके और वे सभी काका की तेज आवाज में टूट गए। गड़गड़ाहट की आवाज के बाद सामने के घने पेड़ तुरंत समतल हो गए, जिससे एक छिपी हुई गुफा का पता चला। छेद की चौड़ाई और ऊंचाई आधा फुट से भी कम है, लेकिन यह मूल रूप से मौजूद नहीं है। गड्ढे के सामने नई खोदी गई मिट्टी और चट्टानों का ढेर है, जो जाहिर तौर पर अभी अभी खोदा गया है। भाईक्वा ने कड़ी मेहनत की है। हमें बाकी काम करने दो। क्या आप छोटी छोटी बातों के लिए अपने हाथों का इस्तेमाल नहीं करते? हाँ भाई क्वा, देखते हैं हम आगे क्या करते हैं। कई साथी छात्र एक के आसपास एकत्र हो गेडी ने भाई क्यू पर प्रशंसात्मक और चापलूसी भरी निगाहें डाली। आप वरिष्ठ भाई क्यू ने अपना सिर हिलाया और अचानक हंसे, उसकी भौहें थोड़ी सिकुड़ गईं और उसकी आंखों में थोड़ा अजीब रंग चमक गया। एक पल की प्रसन्नता के बाद उसने अपना हाथ लहराया और कहा, हे हे, उस स्थिति में तुम्हें आने दो और दुर्घटना की स्थिति में मैं तुम्हें रोक लूंगा। हा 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 हा, भाई क्वा, चिंता मत करो, अगर यह सब गलत हो सकता है तो क्या हम में से कुछ लोग सादे चावल नहीं खाएंगे? अरे भाई क्वा, हमें कम मत समझो। हालांकि हमारी ताकत आपसे बहुत कम है, लेकिन यह इस गुफा में चीजों से निपटने के लिए पर्याप्त है। एक लंबे चेहरे वाले शिष्य ने पलकें झपकाईं और हंसा। शब्दबाजी बंद करो भाई क्वा, हमें कम नहीं आंकते, लेकिन हमें सावधानी से काम करना चाहिए। आखिरी मिनट में गलती न करें, ऐसा करें। एक थोड़े अधिक उम्र के शिष्य ने भौहें सिकोड़ ली और हाथ हिलाकर कई साथियों को जल्दी करने और कार्रवाई करने का इशारा किया। अब सभी को कोई झिझक नहीं हुई। उनमें से दो ने बाएं और दाएं प्रवेश द्वार को पकड़ रखा था और अन्य दो शीघ्र ही गुफा में चले गए। शेष दो आध्यात्मिक शक्ति से भरे हुए थे, उनके हाथ में तलवार थी और वे दुर्घटनाओं को रोकने के लिए प्रवेश द्वार पर निशाना साध रहे थे। गुफा में मौजूद चीजों को ट्रैक करने के लिए वे कई दिनों से जुटे हुए हैं। यदि भाईक्वा वहां नहीं होते तो मुझे डर है कि वे बहुत पहले ही असफल हो गए होते। इस समय तक वे किसी भी तरह का मतभेद बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। वरिष्ठ भाई क्यू की नज़र कई साथी छात्रों पर पड़ी, वह मदद नहीं कर सके लेकिन धीरे से भौहें सिकोड़ने लगे और उनकी भौहों के बीच फिर से एक अजीब रंग चमक गया। अध्याय नौ सौ बानवे, उपहार बूम। अचानक गुफा से एक धीमी गर्जना सुनाई दी और उसमें से हवा की एक लहर उठी, जिसके बाद दो गुस्से वाली चीखें सुनाई दी, उसके बाद एक और दुखद चीख सुनाई दी। गुफा के बाहर पहरा दे रहे चारों लोगों की आंखें घूम गईं और उनके हाव भाव बदलने में मदद नहीं कर सके। मुश्किल, क्या कुछ गड़बड़ है? हान लिंग और पेन कुवान कमजोर नहीं है, इसलिए उन्हें गलत नहीं होना चाहिए।
भाई क्वा को छोड़कर गुफा में प्रवेश करने वाले दो लोग उनमें से सबसे शक्तिशाली थे। ऐसा कहा गया था कि गुफा में चीजों से निपटने के लिए यह पर्याप्त था, लेकिन गुफा से होने वाली हलचल ने अभी भी सभी को बहुत असहज कर दिया था और हमेशा ऐसा महसूस होता था कि कुछ हुआ है। क्या हुआ? वरिष्ठ भाई क्यू का चेहरा डूब गया, उनकी भौहें खिल गईं और शक्तिशाली आभा पत्थर की गुफा की ओर बह गई, जिससे तुरंत उनके सामने दो समान दरवाजे खुल गए। शेन नियान ने तुरंत गुफा के माध्यम से स्थिति की जांच की और उसकी आंखों में एक अजीब रंग चमक गया। तुम दोनों क्या बकवास कर रहे हो, यहां से चले जाओ। वरिष्ठ भाई क्यू की अभिव्यक्ति शांत हो गई और अचानक उन्होंने अपना सिर हिलाया और हंसे। फुसफुसाहट। गुफा के सामने की आकृति टिमटिमा रही थी और हान लिंग और पेंग कुवान एक ही समय में दिखाई दिए। उनके पैरों के पास एक बर्फ सफेद कुत्ता था, न कि कुत्ता या लोमड़ी, कुछ फीट लंबा राक्षस। तुम दोनों क्या बकवास कर रहे हो? मुझे ये सोचकर डर लग रहा है कि आपका एक्सीडेंट हो गया है। हर कोई एक पल के लिए आश्चर्यचकित रह गया, फिर अपना सिर हिलाया और हंसने लगा। जाहिर है, ये वास्तव में अभी घटी कोई दुर्घटना नहीं थी, बल्कि दो लोगों का व्यवहार भ्रमपूर्ण और मजाक मजाक वाला था। हान लिंग ने अपना सिर हिलाया और मुस्कुराया, सौभाग्य से, ये शर्म की बात है। पेंग जियांग ने थोड़ा भौहें चढ़ाई, भाई क्वा, इस तीन आंखों वाली बर्फ लोमड़ी की राक्षसी शक्ति हमारी कल्पना से कहीं अधिक मजबूत है। यदि यह गुफा के विशेष वातावरण के साथ साथ प्रत्याशा के लिए नहीं होता, तो हान लिंग और मैं वास्तव में ऐसा करते इसे पकड़ लिया है। साइकेडेलिक भ्रम। ये तीन आंखों वाला हिम लोमड़ी पहले से ही चौथे स्तर का शिखर राक्षस है। यदि आप में से कोई एक गोली मारता है, तो यह है इससे निपटना वास्तव में आसान नहीं है, और यदि आप इसे गंभीरता से लेंगे तो यह वास्तव में दुर्घटनाओं का कारण बनेगा। भाई क्यू देखने के लिए आगे बढ़ा और मदद नहीं कर सका, लेकिन धीरे से सिर हिलाया। हालांकि तीन आंखों वाली बर्फ लोमड़ी आकार में छोटी है और दानव शक्ति में बहुत मजबूत नहीं है, लेकिन प्रतिभा में ये श्रेष्ठ है। चून की रक्तरेखा में एक विशेष वृत्ति भ्रम होता है, यह अक्सर उसी स्तर के मानव मार्शल कलाकारों को भ्रमित कर सकता है जब यह अचानक ढल जाता है। और एक बार जब आप इसके भ्रम में पड़ जाते हैं और अपनी सुरक्षा खो देते हैं, तो चाहे आप कितने भी मजबूत क्यों न हो, आप इसे केवल मारने ही दे सकते हैं। इसलिए भले ही इस राक्षस जानवर की कठोर शक्ति में जन्मजात कारणों से दोष है, यह अक्सर विशाल आकार के उन राक्षस जानवरों की तुलना में अधिक खतरनाक होता है। यही कारण है कि उनमें से कुछ सफल होने से पहले कई दिनों तक ट्रैकिंग करते रहे हैं। बहुत बढ़िया, इस बार तीन आंखों वाली बर्फीली लोमड़ी को सफलतापूर्वक पकड़ लिया। ये व्यर्थ नहीं है कि हम कई दिनों से व्यस्त हैं। हाँ मास्टर, उनका बूढ़ा आदमी लंबे समय से इस तरह के आध्यात्मिक जानवर के बारे में बात कर रहा है।
जब हम इस तीन आंखों वाली बर्फ लोमड़ी की पेशकश करने के लिए संप्रदाय में लौटेंगे तो वह निश्चित रूप से बहुत खुश होंगे और हर किसी का इनाम अपरिहार्य होगा। वरिष्ठ भाई क्यू, क्या हम अब संप्रदाय के लिए निकलेंगे? सभी ने एक दूसरे की ओर देखा। जिस शिष्य ने थोड़ी देर और देखी, उसने वरिष्ठ भाई क्यू की ओर उम्मीद से देखा और गंभीरता से पूछा, जैसे कि वह बोलने में झिझक रहा हो, जाहिर तौर पर उसके दिल में कुछ था। आप क्या कहते हैं? वरिष्ठ भाई क्यू उदासीनता से मुस्कुराए और अपनी दाहिनी उंगली से झटका दिया। एक धधकती रोशनी तीन आंखों वाली बर्फ लोमड़ी की भौहों के केंद्र में चमक गई और जानवर ने तुरंत अपनी आंखें बंद कर ली और सो गया। उसने एक दूसरे की ओर देखने के लिए अपना सिर घुमाया, उसकी आंखें चमक रही थीं और उसके मुंह के कोने पर एक इत्मीनान भरी मुस्कान लटकी हुई थी। बड़े शिष्य की अभिव्यक्ति बदल गई और उसकी भौहों के बीच खुशी का एक संकेत चमक गया। भाई क्यू, हमने इन दिनों अपना सारा समय इस तीन आंखों वाली बर्फ लोमड़ी को ट्रैक करने में बिताया है। ये वास्तव में महंगा है। अगर हम इस तरह जल्दी में लौटते हैं, सचमुच। डॉट डॉट खांसी, ये सचमुच बर्बाद हो गया है। ओह, वरिष्ठ भाई क्वा हंसे लेकिन कुछ नहीं बोले। उसने बस हल्के से लोगों की तरफ देखा, चमकीला रंग थोड़ा अजीब था, मानो वह उनकी राय पूछ रहा हो। जब सभी ने ये दृश्य देखा तो वे तुरंत द्रवित हो गए। यदि ये तीन आंखों वाली हिम लोमड़ी के लिए नहीं होता तो ये शक्तिशाली वरिष्ठ भाई क्यों एक टीम में उनके साथ नहीं होता। इस तरह के गहन क्षेत्र विशेषज्ञ के लिए व्यक्तिगत रूप से तारांकन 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 करने का अवसर बिल्कुल अप्राप्य है, और यदि यह चूक जाता है तो यह एक बड़ी बर्बादी है। सभी ने एक दूसरे को देखा, उनके दिल दर्पण की तरह थे और वे इस महान अवसर को चूकना नहीं चाहते थे। हाँ भाई क्वा, यह अफसोस की बात है कि हम अंततः एक बार बाहर आए और इतनी जल्दी लौट आए। इस बार हमारी सफलता पूरी तरह से सीनियर ब्रदर क्वा की शक्तिशाली ताकत पर निर्भर है। चूंकि हम यहाँ हैं, हम बस सीनियर ब्रदर क्वा को फिर से परेशान करेंगे, उसे हमारे लिए बैठने देंगे और कुछ राक्षसों का शिकार करने में हमारी मदद करेंगे। बहुत बढ़िया, यह विचार बहुत बढ़िया है। भाई क्यू, कृपया हर किसी को यह चेहरा अवश्य दें। सभी ने मुझसे कुछ कहा और अंत में एक एक करके अपने दिल की बात कही, उनकी आंखें चमक उठीं और वे बहुत उत्साहित थे। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि तीन आंखों वाली बर्फीली लोमड़ी कितनी दुर्लभ है, ये केवल संप्रदाय के बुजुर्गों के लिए समर्पित एक खिलौना है। ज्यादा से ज्यादा उन्हें थोड़ा सा इनाम मिलेगा या बड़ों से बस थोड़ी सी सराहना मिलेगी। इसे स्पष्ट रूप से कहें तो भले ही यह बड़ों का पक्ष जीत ले, लेकिन इसका कोई औचित्य नहीं हो सकता है, मुझे कम समय में फायदा होता है। लेकिन अगर आप कुछ राक्षसों का शिकार कर सकते हैं और उन्हें बाजार में बेच सकते हैं, तो आप तुरंत उन्हें महंगे सोने के टिकटों, शक्तिशाली जादुई हथियारों या उपयोगी गोली के बदले में बदल सकते हैं।
उनके लिए ये बातें निस्संदेह अधिक व्यवहारिक हैं। तीन आंखों वाली बर्फ लोमड़ी को आसानी से पकड़ने के बाद वरिष्ठ भाई क्यू स्पष्ट रूप से अच्छे मूड में थे। सभी के उत्साही अनुरोध का सामना करते हुए उन्होंने हल्के से सिर हिलाया और गर्व से मुस्कुराए। हाँ हाँ, ठीक है। चूंकि सभी ने ऐसा कहा है, यदि कुछ सहमत नहीं है तो ये बहुत निराशाजनक नहीं हो सकता है। महान, धन्यवाद भाई क्वा। हा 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 हा, सीनियर ब्रदर क्वा के यहाँ बैठे होने से हम साहपूर्वक राक्षसों और जानवरों का सुरक्षित रूप से शिकार कर सकते हैं। प्रिय साथियों, इस बार हमें पूरा सामान लेकर लौटना है और उसके लिए ढेर सारा पैसा कमाना है। फिर इसे कहने की जरूरत है। सीनियर ब्रदर क्वा एक गहन क्षेत्र विशेषज्ञ है। चौथे स्तर के शिखर राक्षस का तो जिक्र ही नहीं, यहाँ तक कि पांचवें स्तर का राक्षस भी अभी भी हाथ में है। हर कोई एक एक करके आश्चर्य से भरा हुआ उत्साह से हंसा। ठीक है, बकवास बंद करो, जल्दी से काम करो, ज्यादा से ज्यादा तीन दिन और रुकते हैं। तीन दिन के बाद चाहे हमें कितना भी फायदा हो, हमें जाना ही होगा। वरिष्ठ भाई क्यू ने धीरे से सिर हिलाया और निर्विवाद स्वर में आदेश दिया। तीन आंखों वाले जुएहू को ये पहले ही मिल चुका था और अगली चीज हुइजों की पेशकश थी। बेशक इस तरह की चीज में बहुत अधिक देरी नहीं की जा सकती। हाँ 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 हाँ, चिंता मत करो वरिष्ठ भाई क्वा, हम तुम्हें कभी पीछे नहीं रोकेंगे। मेरी बात सुनो सब लोग, सीनियर ब्रदर क्वा के साथ आइए सीधे पहाड़ों पर चलें और कुछ लेवल पांच राक्षसों का शिकार करें। ठीक है, बस इतना ही। पुराने शिष्यों ने अपनी भुजाएं उठाईं और सभी ने उत्साहपूर्वक उत्तर दिया। यदि सामान्य समय में पांचवें स्तर के राक्षस उन्हें छूने की हिम्मत नहीं करते थे, अगर वे मिलते तो उन्हें केवल हवा के साथ भागना पड़ता, लेकिन अब जब वरिष्ठ भाई क्यू लाइन में थे तो वे निश्चित रूप से नहीं होंगे डरना। पांचवें स्तर के राक्षस के पास शक्तिशाली दानव शक्ति है और वह खजाने से भरा है। मांस और रक्त की हड्डियां और राक्षस गोलियां दोनों ही मूल्यवान वस्तुएं हैं। जब वे बाजार में बेचे जाते हैं तो एक राक्षस चौथे स्तर के शिखर के दस राक्षसों के बराबर होता है। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए वे निश्चित रूप से स्तर चार राक्षसों पर समय बर्बाद नहीं करेंगे। अध्याय नौ सौ तिरानवे, अचानक अवरोध पैदा करना। सभी लोग पीछे मुड़े और चले जाने को कहा और जल्द ही वे घाटी से बाहर आ गए। हालांकि तानिगुची, जो मूल रूप से खाली था, को पता नहीं चला कि कब एक अतिरिक्त आकृति दिखाई दी। सियान मार्शल गाउन पहने हुए उस व्यक्ति ने अपने पूरे शरीर पर एक निश्चित गहरी सांस ली, जिससे सभी को थोड़ी देर के लिए उदास महसूस हुआ। अनुचित, आप कौन हैं? चले जाओ, हमारे रास्ते में मत खड़े हो जाओ। सभी के भाव उदास थे और ठंडी डांट थी। हालांकि हरे वस्त्रधारी योद्धा ने अपना सिर नीचे झुकाए रखा, न कुछ बोला, न क्रोधित हुआ, और ऐसा प्रतीत हुआ कि उसकी कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई। भाड़ में जाओ, तुम बहरे हो। अरे, क्या तुमने हमें बात करते हुए सुना? रास्ते से हट जाओ, बीच में मत आओ। हर कोई पहले ही धैर्य खो चुका है और चिल्ला रहा है। हालांकि अग्रणी वरिष्ठ भाई क्व ने धीरे धीरे अपना चेहरा सिकोड़ लिया, थोड़ा भौहें चढ़ा ली और उनकी आंखें बहुत गंभीर हो गईं।
विपरीत दिशा में किंगपाओ योद्धा बेहोश होकर एक गहरी और अजीब आभा का अनुभव करता है, जिससे वह बेहद असहज महसूस करता है, और यहाँ तक कि उसके दिल में ईर्ष्या का एक संकेत भी उठता है। महामहिम कौन है? ये हमारा रास्ता क्यों रोक रहे हैं? वरिष्ठ भाईक्व ने भौहें चढ़ाकर पूछा। तुम्हें जाने की जरूरत नहीं है। हरे वस्त्रधारी योद्धा ने धीरे धीरे अपना सिर उठाया, उसकी भावशून्य दृष्टि, उसकी आंखें लहर जैसी थी। प्राचीन कुआं, इतना सादा कि वरिष्ठ भाई को हैरान रह गए। क्या कहा आपने? अरे, तुम्हारा मतलब क्या है? यदि आप जानते हैं तो रास्ते से हट जाएं, ये जलती हुई आग के दरवाजे पर हमारे लोगों को गुस्सा दिलाता है और आप इसे नहीं खा सकते। आप वास्तव में इतने आश्वस्त हैं कि हमारे भाईक्व के सामने इतनी बड़ी बात कहने का साहस कर रहे हैं। ये देखकर कि दूसरा पक्ष निर्दयी था, हर कोई अचानक उग्र हो गया। वरिष्ठ भाईक्वा, गहन क्षेत्र के विशेषज्ञ और उनमें से इतने सारे लोगों के साथ, क्या वह नीले वस्त्रधारी योद्धा से डरेंगे? बर्निंग फायर गेट, हाँ हाँ हाँ, इसे कांगलान राष्ट्र के मध्य संप्रदाय में प्रथम श्रेणी का अस्तित्व माना जाता है। हरे वस्त्रधारी योद्धा की नजर सबके वस्त्रों पर पड़ी और उसने एक अजीब सी मुस्कान प्रकट करते हुए धीरे से सिर हिलाया। आप कौन हैं? हर किसी के गुस्से के विपरीत भाई क्यू का प्रदर्शन बहुत सतर्क था और उनकी आंखों में गरिमा पीछे नहीं हटी। दूसरे पक्ष की आभा काफी अजीब है, उसकी साधना का स्तर भी अप्रत्याशित लगता है और वह एक प्रकार की ईर्ष्या विकसित करने के अलावा कुछ नहीं कर सकता। मृतकों के लिए इतना कुछ जानने की जरूरत नहीं है। हरे रंग का लबादा पहने मार्शल कलाकार गंभीर रूप से मुस्कुराया, उसकी आंखों में ठंडी रोशनी तुरंत आसमान छू गई और उसकी आकृति सभी की ओर टिमटिमा रही थी। धत्तेरी की, तुम मौत की तलाश में हो। हर कोई जोर से चिल्लाया और किंगपाओ मार्शल आर्टिस्ट को उनकी आंखों में नहीं डाला। आखिरकार वरिष्ठ भाई क्यू एक मजबूत गहन क्षेत्र मौजूद थे और वह इस अजीब आदमी को उनका उपयोग किए बिना भी हल कर सकते थे। अनुचित, महामहिम वास्तव में सोचते हैं कि फायर गेट पर मेरे लोगों को धमकाना आसान है। वरिष्ठ भाई क्यू गुस्से में चिल्लाया, उसका पूरा शरीर बेतहाशा हिल गया और शक्तिशाली आध्यात्मिक उतार चढ़ाव फूट पड़ा और सीधे विपरीत दिशा में लुढ़क गया। उसी समय उसने अपनी मुट्ठियां हिलाई और आगे बढ़ गया। बूम! भयंकर गर्जना के साथ शून्य अचानक आग से प्रकाशित हो उठा। आग के रंग की दो विशाल मुट्ठियों से एक चमकदार रोशनी निकल रही थी, जो धधकती लपटों को समेट रही थी और हरे वस्त्र पहने आदमी की ओर बढ़ रही थी। शक्तिशाली दबाव ने शून्यता और कांप को हिला दिया और 100 मीटर के दायरे में दुनिया की आध्यात्मिक शक्ति को हिला दिया। अशांत था और अशांत हो गया। डॉट गड़गड़ाहट। दो विशाल मुट्ठियां फट गईं और शक्तिशाली शक्ति ने बिना किसी स्पष्टीकरण के किंगपाओ योद्धा को अंदर धकेल दिया। शून्य में एक भयानक दृश्य का मंचन हुआ। प्रचंड आध्यात्मिक आग भड़क उठी और बढ़ती गई, जिससे दर्जनों फीट ऊंचे पहाड़ और चट्टानी विशाल पेड़ उड़कर राख में तब्दील हो गए और जमीन जलकर 10 फीट वर्ग से अधिक बड़े गड्ढे में तब्दील हो गई, मानो वह आग की लपटों का क्षेत्र बन गई हो। हा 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 हा, वह बच्चा सचमुच लापरवाह है।
मैं हमारे वरिष्ठ भाईक्वा के सामने उग्र होने का साहस कर रहा हूँ, ये सिर्फ मौत की तलाश है। उसे पछताने के लिए अब बहुत देर हो चुकी है। ये स्थिति देखकर सभी तुरंत हंस पड़े और हर कोई बेहद संतुष्ट था। सीनियर ब्रदर क्वा के तरीके इतने शक्तिशाली हैं, भले ही हरे वस्त्रधारी मार्शल कलाकार भी गहन क्षेत्र के स्वामी हो, मुझे डर है कि वह इसका विरोध नहीं कर सकते। आप जानते हैं, भाई क्यू की प्रतिभा अग्नि संप्रदाय में किसी से पीछे नहीं है और संप्रदाय में एक शीर्ष प्रतिभा के रूप में मान्यता प्राप्त है। उनकी वास्तविक युद्ध शक्ति उनके दायरे से कहीं अधिक है और यहाँ तक कि कुछ बुजुर्ग भी जो लंबे समय से गहन दायरे में डूबे हुए हैं, उनके विरोधी नहीं हो सकते हैं। ये किंगपाओ योद्धा युवा दिखता था और भूत होने का नाटक करने के अलावा उसके पास शायद कोई वास्तविक कौशल नहीं था। हर कोई बेतहाशा हंसा, मानो उन्होंने किंगपा का दुखद दृश्य देखा हो। हे योद्धा आग की लपटों से उड़ती हुई राख में परिवर्तित हो रहे हैं। हालांकि सामने आध्यात्मिक आग अभी तक नहीं गिरी है और सभी ने एक अविश्वसनीय तस्वीर देखी है। गड़गड़ाहट। धीमी गर्जना के साथ एक आकृति अचानक तेज लपटों से बाहर निकली और ऐसा लगा कि शरीर के आसपास चोट का कोई निशान नहीं था। ये कैसे हो सकता? उसने वास्तव में भाई क्यू की कुआज्ञान मुट्ठी को अवरुद्ध कर दिया। अरे, ये व्यक्ति भी गहन क्षेत्र का विशेषज्ञ है। सभी की आंखों की कुड़ियां तेजी से उछली और वे हैरान रह गए। हरे बागे वाले योद्धा की आभा हमेशा गहरी और अजीब रही है, जिससे वे वास्तविक खेती के आधार को देखने में असमर्थ हो जाते हैं, लेकिन वर्तमान दृश्य को देखकर कोई भी दूसरे पक्ष की ताकत पर संदेह करने की हिम्मत नहीं करता है। यदि वह सीनियर ब्रदर क्वा के कुआज्ञान मुट्ठी के हमलों को शांति से रोक सकता है तो क्या होगा यदि वह गहन क्षेत्र का स्वामी नहीं है? कैसे करें? ये व्यक्ति कौन है और क्या करना चाहता है? कुछ देर के लिए हर कोई थोड़ा घबरा गया और उनके दिलों में चिंता की भावनाएं उमड़ पड़ी। यदि आप दूसरे पक्ष के समर्थन को जानते हैं तो कुछ कहना बेहतर होगा, लेकिन दूसरा पक्ष हमेशा रहस्यमय बना रहता है, एक भी शब्द का उल्लेख नहीं करता है, चाहे वह नाम हो या मूल, या यहाँ तक कि कारण भी बताना, इससे उन्हें परेशानी महसूस होती है। आप किससे डरते हैं? यहाँ सीनियर ब्रदर क्यू के साथ क्या ये संभव है कि वह उससे डर नहीं पाएंगे? सबके संदेह को दबाते हुए बड़े शिष्य ने ठंडी चीख निकाली। हाँ, सीनियर ब्रदर क्वा के रहते दूसरा पक्ष कभी भी मोलभाव नहीं कर सकता। भले ही प्रतिद्वंद्वी भाईक्वा जैसा मास्टर हो, वह क्या कर सकता है? मत भूलो, अर्ध गहन क्षेत्र के कुछ मार्शल कलाकार हैं। हालांकि उनकी ताकत सीनियर ब्रदर क्वा जितनी अच्छी नहीं है, वे शाकाहारी नहीं हैं। भले ही वह व्यक्ति सीनियर ब्रदर क्यू के साथ टाई कर ले, वे आगे बढ़ेंगे और उसे एक घातक झटका देंगे। हालांकि ये स्पष्ट रूप से अभी मोटर नहीं है। आखिरकार गहन क्षेत्र के विशेषज्ञ एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं। हालांकि इस समय भाईक्वा के दिल में तूफान आ गया था और पूरा व्यक्ति गहरे आश्चर्य में डूबा हुआ था। दूसरों को स्थिति नहीं पता, लेकिन वह इसे स्पष्ट रूप से जानता है।
उसने अभी अभी हमले में अपनी पूरी ताकत लगा दी थी, लेकिन इस स्तर के निडर हमले के साथ प्रतिद्वंद्वी ने बिल्कुल भी कोई कदम नहीं उठाया, इसलिए उसने आसानी से अपनी आध्यात्मिक शक्ति से इसे रोक दिया। ये तरीका वाकई अद्भुत है और उसे बहुत असहज महसूस कराता है। धिक्कार है, तुम कौन हो और फायर गेट को तुमसे किस प्रकार की शिकायत है? वरिष्ठ भाई क्यू ने अपने दांत पीस लिए और शाप दिया, उसका चेहरा बेहद गंभीर हो गया, उसकी आँखें बेतहाशा चमकने लगी और उसके शरीर की आभा चरम सीमा तक बढ़ गई थी। आभार, हम्फ। हरे लबादे वाले आदमी ने अपना सिर हिलाया और उपहास किया, उसकी आँखों में उपहास झलक रहा था, उसकी अभिव्यक्ति बेहद घृणास्पद थी। कदम एक पल में आगे बढ़ गए और उनका शरीर वरिष्ठ भाई क्यू से दस फीट से भी कम दूरी पर चला गया। जैसे ही उसने अपना दाहिना हाथ उठाया, दबी हुई आवाज ने तुरंत शून्य को भर दिया। अध्याय नौ सौ चौरानवे, फोर्जिंग फायर का ब्लेड शक्तिशाली और निराशाजनक सांस ने तुरंत उसे घेर लिया और वह वरिष्ठ भाईक्वा को कैद करने से खुद को नहीं रोक सका। अनुचित, यदि आप आपको चखने के लिए कुछ नहीं देते हैं तो आप वास्तव में जलती हुई आग के दरवाजे से परेशान हैं, लेकिन आपने मुझे मजबूर किया है। वरिष्ठ भाई क्यू जोर से चिल्लाया, उसकी आँखों में पागलपन की चमक चमक उठी। पूरे शरीर की साँसें फूट गईं, शक्तिशाली जबरदस्ती आकाश में उड़ गई और एक विशाल लौ जुआन्यू अचानक दिखाई दिवायु। गड़गड़ाहट, पहाड़ के जंगल के शीर्ष से एक हिंसक दहाड़ फैल गई और रहस्यमय चंद्रमा से आग की लपटें फूटने लगी, बेतहाशा नाचने लगी और शून्य को घुमा घुमाकर जलाने लगी। नग्न आँखों से दिखाई देने वाली आध्यात्मिक शक्ति की लहरें हिंसक रूप से बाहर निकली, जबरन विरोधी पर दबाव डाला और प्रतिद्वंद्वी की ओर मुड़ गईं। ये देखकर किंगपाओ में मौजूद व्यक्ति ने अचानक शूटिंग बंद कर दी, अपने दाहिने हाथ से रुका और उसके सामने रुक गया। धीरे धीरे अपना सिर ऊपर उठाते हुए विशाल लौजुवानियों को देखने लगी, उसके मुँह के कोने पर एक अजीब सी मुस्कान दिखाई दी। लियु यान रक्त, मुझे आशा है कि जलती हुई आग के दरवाजे की प्रतिभा मुझे निराश नहीं करेगी। मौत के हवाले हो जाओ। भाई क्यू ने अपनी गति पूरी कर ली है और अपने दाहिने हाथ के झटके से उसने अचानक एक बड़ा लंबा चाकू अपने हाथ में खींच लिया। चाकू पूरी तरह से लाल है, एक खाली चाकू की तरह जिसे अभी अभी भट्टी से बिना जाली के निकाला गया है, लेकिन पूरे शरीर से निकलने वाली भयानक गर्मी की लहर आँखों के कोनों को बेतहाशा और चौंका देती है। अरे, वरिष्ठ भाई वह वास्तव में उस पर भरोसा कर सकते हैं, इसलिए उन्होंने वास्तव में फोर्जिंग फायर ब्लेड का उपयोग किया। क्या ये संप्रदाय की विरासत फोर्जिंग फायर ब्लेड के जादुई हथियारों में से एक है? भाई क्यू को ये जादुई हथियार कब मिला? मैंने इसके बारे में कभी क्यों नहीं सुना? क्या आपको अभी भी पूछना है? ये बड़े जोगमेन द्वारा गुप्त रूप से सिखाया जाना चाहिए। भाई क्यू हमेशा कम महत्वपूर्ण रहे हैं, इसलिए मैं आपको इस तरह की बात बताऊंगा।
हर किसी की आँखों के कोने बेतहाशा उछल पड़े, उनमें से प्रत्येक ने उत्साह दिखाया, खजाने वाले चाकू को देखा जिससे चमकदार लाल रोशनी निकल रही थी। मृत। अगले ही पल, सीनियर ब्रदर क्यू ने अपने हाथ में आग पैदा करने वाले ब्लेड के साथ वार किया और ब्लेड के झटके के साथ प्रचंड आग की लपटें तेज़ी से बाहर निकलने लगीं और लौ की ताकत से शून्य को जबरन फाड़ दिया गया। दृश्य भयावह था। गड़गड़ाहट की आवाज़ के बीच एक बड़ी लौ तुरंत हरे बागे में आदमी के ऊपर आ गई और वह मदद नहीं कर सका लेकिन नीचे गिर गया। शिकार चाकू की हवा भयानक लपटों के साथ मिश्रित है, जैसे नरक से प्रचंड आग एक अदम्य इच्छाशक्ति को तोड़ रही है। क्या जादुई हथियार है, ये सचमुच आपके हाथों बर्बाद हो गया है। इस तरह के आक्रामक का सामना करते हुए किंगपाओ के व्यक्ति ने अपना सिर हिलाया और उपहास किया, उसकी अभिव्यक्ति बेहद तिरस्कारपूर्ण थी। दाहिने हाथ ने मुट्ठी बाँध ली और अचानक बाहर आ गई, एक चांदी की रोशनी ने तुरंत शून्य को छेद दिया, जो विशाल चाकू की छाया पर विस्फोट कर रही थी। बूम! आसमान हिला देने वाली दहाड़ अचानक सुनाई दी, चांदी की रोशनी शून्य में लुढ़क गई और फोर्जिंग ब्लेड के हमले से अचानक ढह गई। हाय, ये कैसे संभव है? वरिष्ठ भाई क्यों हैरान थे और पूरी तरह से विस्मय में खो गए। प्रतिद्वंद्वी ने केवल एक मुक्के से उसके आक्रमण को हिला दिया, यह अविश्वसनीय था। ये कैसे हो सकता है? हे भगवान, ये व्यक्ति किस प्रकार की खेती है? ये देखकर हर कोई हैरान रह गया। जलते हुए अग्नि द्वार के जादुई हथियारों में से एक के रूप में फोर्जिंग फायर का ब्लेड बहुत शक्तिशाली है। सीनियर ब्रदर क्वा के गहन क्षेत्र की ताकत के साथ मिलकर जो शक्ति फूटती है वह भयानक है। हालाँकि इस तरह के हमले का किंगपाओ के आदमी पर कोई असर नहीं हुआ। हर कोई पूरी तरह से स्तब्ध था और एक तीव्र चिंता तुरंत उनके दिलों पर छा गई। हरे लबादे में आदमी ने उन्हें ज़्यादा समय नहीं दिया, उसकी दाहिनी मुट्ठी फिर से हिल गई, सीधे सीनियर ब्रदर क्वा के हाथ में फोर्जिंग ब्लेड को उड़ा दिया। उसी समय वह एक कदम आगे बढ़ा, उसकी दाहिनी मुट्ठी हथेली में बदल गई और नीचे पटक गई। बूम! बैजहांग शून्य हिंसक रूप से हिल गया और कारावास की एक आश्चर्यजनक शक्ति पागल हो गई और यह मदद नहीं कर सकी लेकिन वरिष्ठ भाईक्वा को घेर लिया। उनके बगल के छह लोग और भी असहनीय थे। उन्होंने खून की उल्टी की और चीखते चिल्लाते हुए बाहर उड़ गए। धत्तेरी की। वरिष्ठ भाई क्यू ने अपने चेहरे पर एक पागलपन दिखाया और रक्त और आध्यात्मिक शक्ति को उत्तेजित करने की पूरी कोशिश की, लेकिन प्रतिद्वंद्वी के मज़बूत दमन के तहत वह मुक्त होने में असमर्थ थे। गड़गड़ाहट। एक धीमी गर्जना के साथ हरे बागे में आदमी की जबरदस्ती आसमान छू गई और वरिष्ठ भाई क्यू, जिसने फोर्जिंग ब्लेड खो दिया था, के पास कोई प्रतिरोध नहीं था और उसे जमीन पर कैद कर दिया गया था। आप पृथ्वी पर क्या करना चाहते हैं? भाई क्यू का शरीर कांप उठा और उसका हृदय तीव्र चिंता से घिर गया। मैं क्या करने जा रहा हूँ, तुम्हें जल्द ही पता चल जाएगा।
हरे वस्त्र पहने हुए व्यक्ति ने अपना शरीर हिलाया और अचानक अपने मुँह के कोने पर एक अजीब सी मुस्कान के साथ वरिष्ठ भाई क्यू के सामने आया और अपनी उंगली वरिष्ठ भाई क्यू के माथे के केंद्र पर इंगित की। गड़गड़ाहट। वरिष्ठ भाई क्यू की भौहों के मध्य में एक दहाड़ खिल उठी और मज़बूत आध्यात्मिक शक्ति का उतार चढ़ाव हरे वस्त्रधारी व्यक्ति की उंगलियों को झपकाने लगा, लेकिन वह अपनी शक्तिशाली आध्यात्मिक शक्ति के दमन के तहत असहाय था। क्या वरिष्ठ भाई क्यू ने अत्यधिक डरावनी चीख निकाली, उसका चेहरा तुरंत विकृत हो गया। हरे बागे वाले आदमी के चेहरे का घिनौना रंग तुरंत फीका पड़ गया, वह फिर से अभिव्यक्तिहीन हो गया और उसने अपना दाहिना हाथ फिर से बाहर कर दिया। हथेली के हिलने डुलने के बीच मानो एक तेज तलवार दूसरे के सीने में घोंप दी गई हो। टकराना। एक अजीब विस्फोट की आवाज़ के साथ वरिष्ठ भाई क्यू का पूरा शरीर बेतहाशा कांपने लगा, उनके पूरे शरीर की आध्यात्मिक शक्ति तुरंत नष्ट हो गई और साथ ही उनके शरीर में एक गड़गड़ाहट की धीमी आवाज़ हुई, जैसे कुछ उभर रहा हो, बेहद अजीब। उसके बगल के छह साथियों ने ये दृश्य देखा और उनकी खोपड़ी सुन्न हो गई और उनके दिल अतुलनीय सदमे से भर गए। हरे लबादे वाले व्यक्ति का पूरा शरीर चांदी की रोशनी से चमक उठा, वह पागलपन से एक निश्चित गुप्त तकनीक का प्रदर्शन कर रहा था और वरिष्ठ भाई क्यू का खून निगल रहा था। थोड़ी देर बाद ही वरिष्ठ भाई क्यू एक सिकुड़ी हुई लाश बन गए और ज़मीन पर गिर पड़े। हाय, जाओ, हे भगवान, अपनी जान बचाने के लिए भागो। सभी लोग चोट की परवाह न करते हुए रोते चिल्लाते हुए ज़मीन से उठ खड़े हुए और अपनी पूरी ताकत लगाकर भाग जाना चाहते थे। आप सभी मर चुके हैं, आप अभी भी किससे संघर्ष कर रहे हैं? हरे लबादे वाला योद्धा ठंडे स्वर में मुस्कुराया, उसकी आँखों में ठंडी रोशनी की किरण चमकी और उसका दाहिना हाथ हवा में थपथपाया और ऊपर आकाश में अचानक तेज गड़गड़ाहट की आवाज़ आई। एक विशाल चांदी की हथेली का प्रिंट अचानक निकला और बड़े दबाव के साथ इसकी तस्वीर ली गई। एक जोरदार धमाके के बाद सभी छह लोगों की मौत हो गई और कोई भी कूड़ा नहीं बचा। हरे लबादे वाले आदमी ने ठंडेपन से अपनी निगाहें पीछे हटा ली, उसके चेहरे के भाव तुरंत कम हो गए, उसकी आँखें बंद हो गईं और गड़गड़ाहट की आवाज़ के बीच उसके पूरे शरीर की आभा तेज़ी से बढ़ गई। थोड़ी देर बाद उसकी साँसें धीरे धीरे एक निश्चित सीमा पर पहुंचकर गिर गईं, जो पहले से काफी ज्यादा थी। बर्निंग फायर गेट की जीनियस ब्लडलाइन का स्तर अभी भी उचित है और इसने अंततः मुझे बहुत निराश नहीं किया। किंग पाव के आदमी ने फिर से अपनी आँखें खोली, धीरे से सिर हिलाया और ठंडे स्वर में मुस्कुराया। यू तियान, आपकी वर्तमान ताकत के साथ जब तक आप कुछ असामान्य लोगों का सामना नहीं करते हैं, तब तक प्रोफाउंड मून दायरे के स्तर पर कोई प्रतिद्वंद्वी नहीं होना चाहिए। एक गहरी आवाज अचानक आवाज आई और एक चांदी की पोशाक पहने बूढ़ा व्यक्ति अचानक प्रकट हुआ और हरे वस्त्र पहने एक व्यक्ति यू तियान के पास खड़ा हो गया। मास्टर का पुरस्कार। यू तियान ने धीरे से सिर हिलाया और हल्के से मुस्कुराया। ठीक है, शिक्षक के रूप में मुझे अभी भी अपना खुद का व्यवसाय करना है, तो चलिए एक कदम आगे बढ़ाते हैं। चांदी पहने बूढ़े व्यक्ति ने धीरे से अपना हाथ हिलाया और एक झटके में जंगल में गायब हो गया।
थोड़ी देर बाद यू तियान भी आगे बढ़ा और तेज़ी से जंगल में गायब हो गया। डॉट डॉट डॉट। लगभग कई दस मीटर ऊँची चट्टान के नीचे पूरा शरीर कुल्हाड़ी से काटे गए चाकू की तरह सीधा ऊपर नीचे होता है। एक समान नीले जानवर पैटर्न पहने एक दर्जन योद्धा अपनी पूरी ताकत से राक्षसों का शिकार कर रहे हैं। अध्याय नौ सौ पचानवे, तिरस्कार दहाड़। दहाड़, भयंकर दहाड़ बचती रही, चट्टान के नीचे राक्षसी ऊर्जा उमड़ पड़ी, अनगिनत टूटी शाखाएँ और टूटी हुई लकड़ियाँ बेतहाशा उड़ रही थीं, और धुएँ और धूल का एक बादल उमड़ रहा था, जिससे उसमें मौजूद हर चीज अवरुद्ध हो गई थी। और 20 मीटर से भी अधिक दूरी पर सियान जानवरों के पैटर्न वाली पोशाक पहने हुए उन योद्धाओं ने अपनी पूरी ताकत के साथ तलवारें और अन्य जादुई हथियार ले लिए, और उन्होंने उन जगहों पर हमला करना जारी रखा जहाँ राक्षसी ऊर्जा बढ़ रही थी। शून्य गड़गड़ाती आध्यात्मिक शक्ति के विस्फोट और हिंसक राक्षसों की दहाड़ से भर गया, जिससे चट्टान का यह टुकड़ा ज़मीन पर गिर गया। हे हे, इस साल जूनियर्स के इस समूह की ताकत वास्तव में अच्छी है, ज़ाहिर तौर पर पिछले साल की तुलना में बेहतर है। बेशक ये संप्रदाय द्वारा सावधानीपूर्वक चुनी गई प्रथम श्रेणी की प्रतिभा है। भले ही कैंगलान के तीन प्रमुख संप्रदायों की प्रतिभाओं के साथ तुलना की जाए, वे बहुत अधिक नहीं हैं। जानवरों की छाप वाली पोशाकें पहने हुए लगभग एक दर्जन योद्धाओं के पीछे मज़बूत आभा वाले दो युवा और लंबे योद्धा अपनी भुजाएँ मोड़कर शांत और शांत भाव से देख रहे थे। इन दोनों लोगों ने जानवरों की छाप वाली पोशाकें भी पहनी थीं, लेकिन दूसरों की तुलना में उनकी छाती पर थोड़ा जटिल गोल चांदी का निशान था। पहली नज़र में लोगों का रुतबा उनसे ऊँचा था। उनसे निकलने वाले गहरे दबाव को देखते हुए वे दो गहन क्षेत्र के स्वामी हैं। और जिन दर्जन भर योद्धाओं ने सामने राक्षस जानवर को घेर लिया था, वे सभी चोग्यान क्षेत्र के शिखर पर पैदा हुए थे। वरिष्ठ भाई शेन, वरिष्ठ भाई हु, हम हम इसे बर्दाश्त करने में असमर्थ होंगे। इन दो राक्षस जानवरों की ताकत वास्तव में बहुत मज़बूत है। कृपया दोनों वरिष्ठों से भी मदद करने के लिए कहें। केंद्र में मौजूद दो मार्शल आर्टिस्ट कुछ जोरदार वार करने के बाद उत्सुकता से चिल्लाने लगे और भौहें सिकुड़कर एक गेंद बन गईं। बढ़ती राक्षस ऊर्जा का समूह शुरुआत में अभी भी 30 फीट के भीतर ही सीमित था और उनके हमले के तहत पीछे हटने की प्रवृत्ति थी, लेकिन अभी दो राक्षस जानवरों की क्रूरता फिर से भड़क उठी। इस बार उनका आभामंडल अचानक बढ़ गया, जिससे इन दर्जनों लोगों को थकान महसूस होने लगी। इतना ही नहीं, दानव ऊर्जा का समूह भी बेतहाशा बढ़ रहा है, पागलों की तरह लुढ़क रहा है और बाहर की ओर फैल रहा है, और यह अधिक से अधिक तीव्र होता जा रहा है, जिससे एक दर्जन योद्धाओं को अनजाने में पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है। कुछ ही समय में इसका विस्तार 40 फीट से अधिक के दायरे तक हो गया। हालाँकि उसी दरवाजे की चीखें सुनने के बाद दो प्रोफाउंड रियलम मार्शल कलाकार अभी भी हाथ जोड़कर बिना रुके खड़े थे।
दोनों ने एक दूसरे को देखने की सोची, उनके मुँह के कोने पर एक धूर्त मुस्कान उभर आई। वरिष्ठ भाई शेन, जो अपनी तलवार की भौहें कनपटी में घुसाए हुए थोड़े लंबे थे, उनके चेहरे पर हल्का सा भाव था और उन्होंने हल्के से कहा, शांत हो जाओ, घबराओ मत। वरिष्ठ भाई शेन, लेकिन इससे पहले कि दूसरा पक्ष अपनी बात समाप्त करे, वरिष्ठ भाई शेन ने दूसरे पक्ष को रोकने के लिए धीरे से अपना हाथ हिलाया। बकवास बात करना बंद करो। यदि आप दो घायल राक्षस जानवरों को भी नहीं हटा सकते हैं, तो आपके पास खुद को संप्रदाय प्रतिभा कहने का क्या मतलब है? हो, ये सही है। वरिष्ठ भाई शेन और मैंने पहले ही दो राक्षसों को घायल कर दिया है, लेकिन इतना समय बिताने के बाद भी आप उन्हें नहीं पा सकते। आप बेवकूफ़ों के अलावा कुछ नहीं हैं। जब वरिष्ठ भाई हु ने ये शब्द सुने तो वे ठंडे स्वर में मुस्कुराए, उनकी आँखों में तिरस्कार की झलक दिखी और उन्होंने वरिष्ठ भाई शेन के समान रवैये के साथ इन लोगों का उपहास किया। हूँ, जब आप अपनी तरह थोड़ी सी कठिनाई का सामना करते हैं तो पीछे हट जाएँ। मुझे नहीं लगता कि अनुभव की कोई आवश्यकता है, इसलिए जल्दी से घर जाएँ और भोजन मांगें। यदि आपके पास स्काई बीस्ट संप्रदाय नहीं है तो भी आप घूम सकते हैं। यदि आप इन दो राक्षस जानवरों को पकड़ भी नहीं सकते हैं तो इस अनुभव में आपके पास सभी शून्य होंगे। आप दोनों मुझसे एक बात कहते हैं, रवैया बहुत दृढ़ है और उनका उन चोग्यान क्षेत्र के शिष्यों की मदद करने का कोई इरादा नहीं है। उनकी बातें हिकारत और हिकारत से भरी होती हैं और उनमें चुटकुले देखने का भी भाव होता है। ये सुनकर चोग्यान चरण के दर्जनों योद्धा शर्मिंदा और शर्मिंदा थे, और वे इतने शर्मिंदा और क्रोधित थे कि वे उल्टी करने और चिल्लाने के अलावा कुछ नहीं कर सके और अपनी आध्यात्मिक शक्ति से अपने शॉट को बढ़ाने का आग्रह किया। निश्चित रूप से दोनों के शब्दों से प्रेरित होकर एक दर्जन से अधिक योद्धा सेना में शामिल हो गए और एक पल में उभरती हुई दानव ऊर्जा फिर से 30 मीटर से अधिक की सीमा तक संकुचित हो गई और यहाँ तक कि ऊपरी हासिल करने की प्रवृत्ति भी थी हाथ। महान, हा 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 हा, दो वरिष्ठ भाई आशावादी हैं, हम निश्चित रूप से इन दो राक्षसों को जीतने में सक्षम होंगे। पूरी कोशिश करो और दो वरिष्ठों को निराश मत करो। हर कोई जानता था कि सीनियर ब्रदर शेन और सीनियर ब्रदर who वास्तव में उन्हें हेय दृष्टि से नहीं देखते थे, लेकिन वे उन्हें इस विशेष तरीके से उत्तेजित कर रहे थे और उनकी क्षमता को आगे बढ़ा रहे थे। यदि वे केवल अपनी क्षमताओं के भीतर ही गोली चला सकते हैं तो उनकी ताकत में जल्दी सुधार नहीं होगा। इस अनुभव का उद्देश्य जबरदस्त दबाव के बावजूद उन्हें अपनी पूरी क्षमता से विस्फोट करने देना है। वरिष्ठ भाई शेन और वरिष्ठ भाई हु ने एक दूसरे की ओर देखा, उनके मुँह के कोनों पर मुस्कान आ गई, लेकिन उनकी आँखों में अभी भी कुछ तिरस्कार था। हूँ, क्या तुम इतने ही सक्षम हो? कितने समय हो गया है जब से दो घायल राक्षस जानवरों को नहीं हटाया जा सका है? मुझे लगता है कि आपने पिछले कुछ वर्षों में अपनी खेती में कुत्तों को पाला है। उन दोनों का उपहास सुनकर सभी को ठंडे पानी का एक बेसिन नीचे गिरता हुआ प्रतीत हुआ और उनके दिल और भी अधिक नाराज हो गए। खुद को साबित करने के लिए, अपने संप्रदाय की प्रतिभा की पहचान और स्थिति की पुष्टि करने के लिए वे मदद नहीं कर सके, लेकिन एक और क्रूरता शुरू कर दी।
गड़गड़ाहट। चट्टान के नीचे आध्यात्मिक प्रकाश बेतहाशा चमक रहा था और आध्यात्मिक शक्ति बढ़ रही थी और वह मदद नहीं कर सका लेकिन राक्षस ऊर्जा के समूह की ओर भाग गया, गति पागल थी। ललकार ललकार, उनके उन्मादी हमलों के तहत दानव क्यूई छोटा और छोटा होता गया और तेज़ी से 20 मीटर से अधिक के दायरे में सिकुड़ गया। इतना ही नहीं, राक्षसी ऊर्जा में डूबा राक्षसी जानवर भयानक सिर और रक्तपिपासु और हिंसक आँखें दिखाते हुए भी मंडरा रहा था। जल्दी, कड़ी मेहनत करो, हम जल्द ही सफल होंगे। हर कोई अपना सर्वश्रेष्ठ करेगा, चलो उन्हें नीचे ले आओ। अच्छा है। भीड़ चिल्लाती रही और उनके शॉट्स की गति और अधिक तीव्र हो गई। आध्यात्मिक शक्ति के हमलों की लहरें ज्वार की तरह नीचे गिरी और वे सभी दो राक्षसों पर बरस पड़ी। हो हो हो, ऐसा लग रहा था कि दो राक्षस जानवरों को जीवन और मृत्यु का संकट महसूस हो रहा था। कुछ पागल दहाड़ के साथ उनके शरीर का खून बढ़ गया, जिससे बेहद भयानक आभा निकल रही थी। गड़गड़ाहट, धीमी गर्जना अचानक उठी और दानव ऊर्जा जो 20 वर्ग मीटर तक सिकुड़ने वाली थी, अचानक एक विस्फोट की तरह बढ़ गई और यह एक पल में 40 वर्ग मीटर से अधिक तक बढ़ गई और यह अभी भी तेज़ी से फैल रही थी। तब एक दर्जन योद्धा उसमें घिरे हुए थे। आह, अच्छा नहीं, धिक्कार है, ये कैसे हो सकता है? सभी को रिवाइंड करें। उन्मत्त दानव आत्मा से कई गुस्से वाली चीखें सुनाई दी। शब्दों के गिरने से पहले लोगों का एक समूह पहले ही पीछे की ओर गोली चला चुका था, जो 20 फीट दूर गिर गया था। दो प्रोफाउंड रियलम मार्शल कलाकारों की आँखों के कोने बह गए और वे एक ही समय में भौहें चढ़ा बैठे। मूल दर्जन भर शिष्यों ने अब केवल उनमें से अधिकांश को वापस ले लिया है और अभी भी छह या सात ऐसे हैं जिनके पास पीछे हटने का समय नहीं है। यदि स्थिति को ऐसे ही चलते रहने दिया गया तो परिणाम विनाशकारी होंगे। ऐसा लगता है कि यह उनकी सीमा है। वरिष्ठ भाई शेन ने अपना सिर हिलाया, उसकी आँखों में हल्की निराशा झलक उठी। ठीक है, अगर हम दूसरा कदम नहीं उठाते हैं तो वे निश्चित रूप से भाग्य से बाहर हो जाएँगे। वरिष्ठ भाई हु ने हल्के से सिर हिलाया, उसकी आँखें हिलने को तैयार थीं। थोड़ी देर के बाद वे दोनों एक झटके में बाहर निकल गए और पूरे शरीर की साँसें एक झटके में दूर हो गईं और सीधे आगे की राक्षसी ऊर्जा में प्रवाहित हो गईं। अध्याय नौ सौ छियानवे, लड़ाई गड़गड़ाहट। धीमी तेज आवाज के बीच तेजी से फैलती दानव गैस अचानक बंद हो गई और विस्तार तुरंत रुक गया। अगले ही पल दोनों की जबरदस्ती हवा में घुल गई। एक मजबूत मार्शल आर्ट इच्छाशक्ति का निर्माण हुआ जो दानव ऊर्जा को जबरन संपीड़ित कर रही थी, जो 40 वर्ग मीटर से 30 वर्ग मीटर से अधिक तक फैल गई थी। दहाड़ दहाड़, दोनों राक्षस अनिच्छा से दहाड़ने लगे, स्पष्ट रूप से अपने दमन से क्रोधित थे, लेकिन गहन क्षेत्र स्तर की मार्शल आर्ट इच्छाशक्ति के तहत वे वापस लड़ने में असमर्थ थे। ठीक है, तुम लोग आगे बढ़ो, जल्दी करो, यह आखिरी बार है जब हम आपकी मदद करेंगे और फिर मरना या जीना आप पर निर्भर है। दो झटकों के साथ वरिष्ठ भाई शेन और वरिष्ठ भाई हु एक ही समय में उड़ गए।
जब वे तीस फीट तक राक्षस के दबाव को नियंत्रित करने में कामयाब रहे और एक ही दरवाजे के छह या सात को बचा लिया तो वे पीछे हट गए और इंतजार करने और देखने के लिए अपनी बाहें मोड़ ली। यह जो लोग अभी अभी खतरे से बच निकले थे, वे अभी भी सदमे में थे और वे मदद नहीं कर सकते थे, लेकिन जब उन्होंने दोनों के निर्देश सुने तो उनकी आंखें चमक उठीं और वे इतने क्रोधित थे कि वे उन्हें डांटना चाहते थे। माँ, दो भाइयों, हम स्पष्ट रूप से इन दो राक्षसों को नहीं कर सकते। क्या हम हमें मौत के मुंह में नहीं जाने देंगे? हाँ। सभी ने एक एक करके भय दिखाते हुए भौहें चढ़ा ली और उनमें जबरदस्ती आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं हुई। गड़गड़ाहट, दबी हुई आवाज फिर से बाहर आ गई। दो राक्षस जानवर उन्मत्त रूप से दहाड़ने लगे और उभरती हुई राक्षस ऊर्जा फिर से फैलती हुई दिखाई दी। हूँ, आप दो घायल राक्षसों को भी नहीं पकड़ सकते, आप गंदगी क्यों नहीं खाते? वरिष्ठ भाई हू ने बेरुखी से डांटा। भाई हू, यह ये दो स्तर पांच राक्षस हैं। भीड़ की आंखों के कोने बेतहाशा उछल पड़े और कुछ तो रो पड़े और रोने ही वाले थे। हे हे, पांचवें स्तर के राक्षसों के बारे में क्या? अगर वे बाहर नहीं निकल सकते तो यह आपका काम है, इसका हमसे क्या लेना देना है? बकवास बंद करो, चलो सीधे निकल जाओ और तुम्हें इस गहरे पहाड़ और पुराने जंगल में ढेर कर दूं। वरिष्ठ भाई शेन धूर्तता से मुस्कुराए और चिढ़ाने का अवसर लिया, लेकिन वरिष्ठ भाई हू में इतना धैर्य नहीं था और उनका चेहरा डूब गया और क्रोधित हो गए। ये देखते हुए कि राक्षसी ऊर्जा फिर से आसमान छूने वाली है, हर किसी ने अब और उपेक्षा न करने का साहस किया, भले ही उन्हें पता हो कि वे अजेय हैं, वे केवल गोली खा सकते थे और फिर से आगे बढ़ सकते थे। झगड़ा करना, हाँ, इन दो जानवरों से लड़ो। आइए हम अपनी सारी ताकत का उपयोग करें, हमें विश्वास नहीं है कि हम उन्हें वश में नहीं कर सकते। ये देखकर कि बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं है, हर कोई खुश हो गया और उन्मत्त होकर ऊपर की ओर दौड़ पड़ा। गड़गड़ाहट, आकाश भयंकर रूप से गरजा और एक पल में शक्तिशाली और शक्तिशाली सूरज उग गया। इन दो राक्षसों का शिकार करने और खुद को बचाने के लिए उन्हें कोई आपत्ति नहीं है, भले ही वे अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा समाप्त कर लें, उन्हें अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करना होगा। अन्यथा दोनों वरिष्ठ वास्तव में वही करेंगे जो वे कहते हैं और उन्हें पीछे छोड़ देंगे। ये गहरा पहाड़ और पुराना जंगल। लेकिन एक बार जब यह उस बिंदु तक पहुंच जाता है तो कई शक्तिशाली राक्षसों की घेराबंदी का सामना करते हुए उनके पास जीवित रहने का शायद कोई रास्ता नहीं होता है। हो हो हो, बूम बूम बूम। एक पल में जानवर की दहाड़ और आध्यात्मिक शक्ति के विस्फोट ने सैकड़ों मीटर के दायरे में पहाड़ी जंगल को घेर लिया। एक दर्जन से ज्यादा लोगों की ताकत भी काफी अद्भुत है। हिंसक आध्यात्मिक शक्ति के उतार चढ़ाव ने चट्टान को पूरी तरह से बंद कर दिया। एक तारांकन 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 लड़ाई के बाद दो पांचवें स्तर के राक्षस अंततः उनके द्वारा मारे गए। ये जीवन और मृत्यु का अनुभव अंततः समाप्त हो गया। चोक्स। कई तलवारें और जादुई हथियार बेतरतीब ढंग से गिर गए और कई योद्धा जमीन पर गिर गए और हौंफने लगे, जिससे उनकी छाती में घुटन होने लगी।
हूँ, आखिरकार, अंततः खत्म। यह बहुत खतरनाक और बहुत रोमांचक है। हूँ, यदि ये दो वरिष्ठों के उत्पीड़न के लिए नहीं होता तो हम इन दो पाँचवें स्तर के राक्षसों को किसी भी तरह से मारने में सक्षम नहीं होते। हाँ, इसके बारे में बोलते हुए इसे एक छोटा सा चमत्कार माना जा सकता है। ठीक है, जब हम संप्रदाय में लौटेंगे तो हम दिखावा कर सकते हैं। हाँ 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 हाँ, वे सहकर्मी निश्चित रूप से उस समय तक हमारी प्रशंसा करेंगे। डॉट डॉट उद्धरण चिन्ह। मैं परेशान। अचानक एक ठंडी डांट सुनाई दी, लेकिन वरिष्ठ भाई हु ने सख्ती से अपनी अवमानना व्यक्त की। अभी अभी आप राक्षसों द्वारा अपनी पैंट पर पेशाब करने से लगभग डर रहे थे, और अब आपके पास इतने बड़े शब्द बोलने का चेहरा है, ये वास्तव में बेशर्मी है। हाँ हाँ, भाई हु की बातें सुनकर वरिष्ठ भाई शेन मुस्कुराए और कुछ नहीं कहा। बस लोगों को अजीब नजरों से देखा, लेकिन मतलब बिल्कुल साफ था, यानी उनकी बातों पर वही शर्माना। हालाँकि दोनों राक्षस स्तर पाँच के राक्षस थे, वे पहले ही उन दोनों द्वारा घायल हो चुके थे, जो कि उनकी ताकत को क्वासी प्रोफाउंड दायरे की तुलना में थोड़ा अधिक स्तर तक सीमित करने के बराबर था, लेकिन प्रोफाउंड के स्तर से थोड़ा कम था। क्षेत्र उनमें से लगभग एक दर्जन है, और यदि उन्हें इस तरह सफलतापूर्वक नहीं जीता जा सकता है, तो वे वास्तव में व्यर्थ की प्रतिभा हैं। भाई हु की बातें सुनकर और वरिष्ठ भाई शेन का अजीब रूप देखकर हर कोई लाल हो गया और खुद पर हंसने के लिए अपना सिर हिलाया। दोनों भाइयों ने सिखाया कि हम बहुत तुच्छ हैं, लेकिन फिर भी आखिरी क्षण में हमने अभी भी अपनी ताकत से लेवल पाँच के दो राक्षसों को हरा दिया है। क्या ये जश्न मनाने लायक नहीं है? हाँ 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 हाँ, ये सही है। ये दो राक्षस खजाने से भरे हुए हैं, भले ही हम उन्हें अलग कर दें, हम में से प्रत्येक एक छोटा सा लाभ कमा सकता है। हूँ, तुमने ऐसा कहा था, नहीं कहा दोनों भाई व्यर्थ मेहनत करते हैं। दो भाई, ये शब्द सुनकर हर कोई चौंक गया और चुप रहने से खुद को नहीं रोक सका। उन्होंने वरिष्ठ भाई शेन और वरिष्ठ भाई हु की ओर देखा, उनके चेहरे बहुत शर्मिंदा थे। हाँ, वे पाँचवें स्तर के दो राक्षसों को मारने में सक्षम थे। वास्तव में इसका सबसे बड़ा श्रेय दो प्रोफाउंड रियलम वरिष्ठों को था। इन दोनों के बिना वे राक्षसों के पेट में एक स्वादिष्ट व्यंजन बन जाते। माना जाता है कि ये दो राक्षस दो वरिष्ठों को समर्पित होने चाहिए। हालाँकि जिस राक्षस जानवर का अंततः बेतहाशा शिकार किया गया था, वह इसे देने में हमेशा थोड़ा अनिच्छुक रहता है। सभी ने एक दूसरे की ओर देखा और उनमें से प्रत्येक अजीब लग रहा था। आह, मुझे एक शब्द कहने दो। एक साहसी शिष्य ने हाथ हिलाकर सभी को इशारा किया। उसकी आवाज सुनकर हर कोई मदद नहीं कर सका, लेकिन ऊपर की ओर देखने लगा। ये व्यक्ति हमेशा से ही मजाकिया रहा है और उसके पास बहुत सारे डरावने विचार हैं, और वह हमेशा केवल इसका फायदा उठाना पसंद करता है और कभी भी खोने के लिए कुछ नहीं करता है। इस बार मुझे नहीं पता कि वह और क्या सोचता है।
खांसी खांसी, उस आदमी ने अपना गला रोका, आप और मेरी तरह देखा और दोनों वरिष्ठों को देखकर मुस्कुराया। अरे, आप इन दोनों वरिष्ठों के बारे में क्या सोचते हैं? हूँ, ये शब्द सुनकर हर किसी की भौहें उछल गईं, न जाने वह क्या खेल रहा था। वह आदमी मुस्कुराया और जारी रखा, दो वरिष्ठ लोग गहन क्षेत्र में मजबूत हैं। क्या वे सभी इन दो घायल राक्षस तोड़ने वाले जानवरों के शौकीन हैं? भले ही आप उन्हें उन्हें दे दें, वे ऐसा नहीं कर सकते, है ना? हूँ, शब्द सुनकर हर कोई फिर से स्तब्ध रह गया, और जब उन्होंने एक दूसरे की ओर देखा तो वे जल्दी से समझ गए, और वे मदद नहीं कर सके, लेकिन अपने पैर ताली बजाए और तालियां बजाईं। हाँ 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 हाँ, दो वरिष्ठ प्रशिक्षु इन दो टूटे हुए राक्षसों को कैसे देख सकते हैं? ठीक है, दो राक्षसों को हमारी तलवारों से काट दिया गया था, और उनकी खालें इतनी खराब थीं कि अगर उन्हें बेच भी दिया जाए तो भी उनका कोई मूल्य नहीं होगा। बेशक वे उन्हें पसंद नहीं करते हैं। दो भाई, क्या आपको नहीं लगता? हर कोई हंस पड़ा, पिछला तनाव पूरी तरह से गायब हो गया, और उन्होंने भाई शेन और भाई हु की ओर आशा भरी निगाहों से देखा, लेकिन वे थोड़े चिंतित थे। अध्याय नौ सौ सत्तानवे, भयानक दृश्य। पांचवें स्तर के राक्षस निस्तब्ध राज्य के इन मार्शल कलाकारों के लिए लगभग अप्राप्य अस्तित्व है। यदि शहर में कोई ताकतवर व्यक्ति नहीं बैठा है, तो वे इस राक्षस जानवर को भड़काने की हिम्मत नहीं करेंगे। फिलहाल उन्होंने अंततः दो का शिकार कर लिया है, बेशक वे इसे जल्दी से विभाजित करना चाहते हैं। सभी का मजाक सुनकर वरिष्ठ भाई शेन खुद को नहीं रोक सके और अपना सिर हिलाया और अवाक भाव दिखाते हुए हंसे। भाई हु की आंखें थोड़ी देर के लिए झिलमिलाती रहीं, क्रोधित और नाराज, और अंत में उन्होंने अपना सिर हिलाया और हंसे। ठीक है, ये सिर्फ दो राक्षस तोड़ने वाले जानवर हैं। हमने यह नहीं कहा कि हम इसे आपसे तारांकन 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 करेंगे, है ना? हे हे, क्या तुमने सुना? भाई हु पहले ही कह चुका है कि उसे इन दो राक्षसों में कोई दिलचस्पी नहीं है। क्या तुम जल्दी नहीं करते और उसे धन्यवाद नहीं देते? वरिष्ठ भाई शेन ने भीड़ को देखकर पलकें झपकाईं और इत्मीनान से मुस्कुराए। हर कोई मूर्ख नहीं है, और उन्होंने इस गठन को देखकर तुरंत प्रतिक्रिया व्यक्त की और तुरंत वरिष्ठ भाई हु को उनकी दयालुता के लिए धन्यवाद दिया। बेशक इस तरह का शिष्टाचार वरिष्ठ भाई शेन के लिए भी असंभव है। आप दोनों भाइयों को बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ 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 हाँ, इस बार हम अमीर माने जा सकते हैं। वापस जाने के बाद मैं कुछ अच्छी उपचार गोलियां बेचने के लिए कांगजिन के फेंग मार्केट में जाऊंगा। ठीक है, मैं भी कांगजिन की रिफाइनिंग कार्यशाला में जाना चाहता हूं और उन्हें मेरी मदद करने देना चाहता हूं। हम इस जादुई हथियार को परिष्कृत कर रहे हैं। हर कोई हंसा। राक्षस सामग्री बेचने के बाद खुशी के दृश्य की लालसा कर रहा था, लेकिन उन्होंने ध्यान नहीं दिया कि संकट चुपचाप आ रहा था। कौन? यहाँ कौन है? अचानक दो गुस्से भरी चीखों ने सभी की हंसी अचानक खत्म कर दी। हम, क्या बात है? क्या हुआ? हर कोई अभी भी यह नहीं जानता था, और जब उन्होंने दो वरिष्ठों का गुस्सा सुना तो चौंक गए।
चारों ओर देखने के लिए मैंने देखा कि चट्टान के सामने सड़क पर अचानक एक आकृति दिखाई दी। इस व्यक्ति ने हरे रंग का वस्त्र पहना हुआ था, उसकी आँखें ठंडी थीं, उसका चेहरा भावहीन था और उसने चट्टान के नीचे लोगों को ठंडे भाव से देखा। सटीक रूप से कहें तो इस व्यक्ति का उद्देश्य वरिष्ठ भाई शेन और वरिष्ठ भाई हु पर हमला करना था और उसने चट्टान के नीचे दर्जन भर योद्धाओं को नजरअंदाज करना चुना। सुना नहीं, तुम कौन हो? वरिष्ठ भाई शेन ने भौहें सिकोड़कर पूछा। उसकी आँखें संदेह से चमक रही थीं और उसे नहीं पता था कि वह व्यक्ति कहाँ से आया था। वरिष्ठ भाई हु में इतना धैर्य नहीं था। एक मज़बूत गहरे दायरे के मज़बूत अंतर्ज्ञान ने उसे बताया कि प्रतिद्वंद्वी स्पष्ट रूप से अच्छा नहीं था। इससे वह उदास और क्रोधित हो गया। दिव्य जानवर संप्रदाय के शिष्य यहाँ अभ्यास करने के लिए हैं और आलसी और अन्य लोग जल्दी से पीछे हट जाते हैं। भाई हु के गुस्से का सामना करते हुए विपरीत दिशा में किंगपाओ के व्यक्ति ने उसे नजरअंदाज कर दिया, बस ठंडे स्वर में मुस्कुराया और दोनों की ओर चल दिया। रुकना। सीनियर ब्रदर शेन की आँखों में एक जानलेवा चमक आ गई और उनकी आँखें ऊपर उठने को मजबूर हो गईं। लड़का, अगर तुम नहीं रुकते तो हमें असभ्य होने के लिए दोषी मत ठहराओ। भाई हु और भी अधिक विनम्र थे। वह अपने दाहिने पैर के साथ आगे बढ़ा और जमीन पर जोर से पैर मारा, जिससे तुरंत चट्टानें हिल गईं और भूकंप जैसी गड़गड़ाहट हुई। हालाँकि इस तरह के प्रदर्शन ने प्रतिद्वंद्वी को नहीं रोका, बल्कि हरे वस्त्रधारी योद्धा की आँखों को और भी अधिक तिरस्कारपूर्ण बना दिया। आपका स्वागत है। आप क्या कर सकते हैं? हरे लबादे वाले आदमी की आँखों में एक ठंडी रोशनी चमकी और उसकी आकृति एक पल में उसी स्थान पर गायब हो गई। अच्छा नहीं है, ध्यान रहें। वरिष्ठ भाई शेन और वरिष्ठ भाई हु चौंक गए और उन्हें गहरी ईर्ष्या हुई। अंदर आने का तरीका उनकी सोच से कहीं ज्यादा मजबूत था, इसलिए उन्होंने जरा भी लापरवाही करने की हिम्मत नहीं की। दोनों ने तुरंत अपनी आध्यात्मिक शक्ति का आग्रह किया और उनके सामने शून्य की ओर हिंसक रूप से गोली चलाई। एक तेज आवाज हुई, दर्जनों मुट्ठी की परछाइयां और हथेली के निशान अद्भुत शक्ति के साथ फूट पड़े। लेकिन अगले ही पल उनकी आँखों के कोने एक ही समय में तेजी से हिले, उनके भाव काफी बदल गए। हाय, ये कैसे संभव है? ऐसा हो ही नहीं सकता। दोनों ये देखकर हैरान रह गए कि हरे लिबादे में वह आदमी चमकदार चांदी की रोशनी में लिपटा हुआ था और वह बच नहीं पाया, लेकिन उसने घनी मुट्ठी की छाया और हथेली के निशान को भेद दिया। कुछ भी असंभव नहीं है। हरे बागे में उस आदमी का चेहरा डरावना था, उसकी भौहों के बीच एकदम घुटने वाली हत्या का इरादा दिखाई दे रहा था, उसकी भुजाएँ कांप रही थीं और दो चांदी की रोशनियाँ बिजली की तरह चमक रही थीं। लानत है। बूम। वरिष्ठ भाई शेन ने अभी अभी विस्मयादिबोधक चीख निकाली थी और चांदी की रोशनी ने उसकी छाती को छेद दिया।
वरिष्ठ भाई हु ने भयभीत क्रोध में गोली चला दी, लेकिन इससे पहले कि हथेली के निशान बनते, एक और चांदी की रोशनी उसकी बांह को तोड़ती हुई गुजर गई। कश कश, दोनों को खून की उल्टियाँ हुई और दिल दहला देने वाली चीखें लगी। दृश्य भयावह था। आह, असंभव, यह असंभव है। कैसे हो सकता है? डॉट डॉट, ये कैसे हो सकता है होना? हे भगवान, ये भयानक है। इस स्थिति को देखकर विपरीत दिशा में चोग्यान क्षेत्र के दर्जनों योद्धा अत्यधिक दहशत में आ गए और वे लगभग चौंक गए। वरिष्ठ भाई शेन और वरिष्ठ भाई हु भी गहन क्षेत्र के विशेषज्ञ हैं, लेकिन उनमें से किसी से भी मिलने से पहले ही प्रतिद्वंद्वी ने उन्हें कुचल दिया था। उन्हें मौके पर ही मार गिराया गया। दूसरे पक्ष के तरीके सचमुच भयानक थे। किंग पाओ में उस व्यक्ति ने भीड़ के उद्गार को नजरअंदाज कर दिया और तुरंत चाकू की तरह दोनों की छाती में अपनी बाहें घुसा दी, जिससे उनके दिल जोर से दब गए। इसके तुरंत बाद चांदी की रोशनी बेतहाशा बाहर निकली और दोनों के खून को पागलों की तरह इधर उधर घुमाया। गड़गड़ाहट, एक अजीब सी धीमी आवाज के साथ हरे लबादे वाले आदमी के सामने खून का एक बड़ा ढेर जमा हो गया और उन्मत्त रूप से घूमने लगा और धीरे धीरे हवा में उड़ गया। थोड़ी देर के बाद उसके सामने केवल तरबूज के आकार का खून का एक ढेर रह गया, जो अजीब और आकर्षक लाल रोशनी छोड़ रहा था और अविश्वसनीय आध्यात्मिक शक्ति को उजागर कर रहा था। पुकारना। हरे लबादे में उस आदमी ने अचानक चांदी की रोशनी का एक बादल उगल दिया और अपने पेट में खून बहने से खुद को नहीं रोक सका। बूम! एक गहरी गर्जना हुई, हरे लबादे वाला आदमी लाल हो गया और उसका शरीर थोड़ा कांपने लगा। पूरे शरीर की साँसें तुरंत ऊपर उठने लगीं, आश्चर्यजनक स्तर की ओर चढ़ने लगीं। एक निश्चित सीमा तक पहुँचने के बाद वह धीरे धीरे पीछे की ओर गिरने लगा और एक निश्चित स्तर पर स्थिर हो गया, जो उसके पहली बार प्रकट होने की तुलना में काफी अधिक था। बैंग बैंग, वरिष्ठ भाई शेन और वरिष्ठ भाई हु, जो पहले से ही दो ममी लाशों में बदल चुके थे, जमीन पर गिर गए, उनकी हड्डियाँ अलग हो गईं। हालाँकि किंगपाओ का आदमी अभी भी संतुष्ट नहीं हुआ था, उसने भौहें चढ़ा ली और आह भरी, उसकी आँखों में अफसोस की झलक दिखी। दो प्रोफाउंड रियलम मार्शल कलाकारों की वंशावली इतनी खराब है, इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि स्काई बीस्ट संप्रदाय ने कैंगलान राष्ट्र में प्रवेश नहीं किया है। हरे लबादे वाले आदमी ने अपना सिर हिलाया और आह भरी, उसकी आँखों में अतुलनीय तिरस्कार था। ये ये भयानक भयानक, अरे बाप रे, विपरीत दिशा से एक हताश आवाज थी। चोग्यान क्षेत्र के एक दर्जन योद्धाओं ने इस भयानक दृश्य को अपनी आँखों से देखा और उनमें से प्रत्येक इतना भयभीत था कि उनके चेहरे लाल हो गए थे और वे भागना भी भूल गए। हरे लबादे वाला आदमी उदास होकर मुस्कुराया और उसकी ओर उदासीनता से देखा। तभी वे एक एक करके उठे और बिना कुछ बोले चट्टान की ओर भाग गए।
जाने की ज़रूरत नहीं, मैं तुम्हें रियूनियन में भेज दूँगा। हरे बागे में आदमी का चेहरा डूब गया और उसने अपना दाहिना हाथ हवा में लहराया और विशाल चांदी की हथेली की छाप ने तुरंत चट्टान के ऊपर से गर्जन करते हुए शून्य को ढंक दिया। आह, बूम! लोगों की चीखें पलक झपकते ही तेज गड़गड़ाहट की आवाज़ पर भारी पड़ गईं। किंग पाओ आदमी की भयानक ताकत के सामने चोग्यांग स्टेज के एक दर्जन चरम सेनानियों के पास कोई प्रतिरोध नहीं था और एक पल में उनकी मृत्यु हो गई। डॉट डॉट डॉट। दक्षिणी पहाड़ों और जंगलों की गहराई में समय समय पर ऐसी ही स्थितियाँ घटित होती रहती हैं। अध्याय नौ सौ अट्ठानवे, दुखद हत्या चून की सभी आकार के विभिन्न संप्रदाय हाल ही में कैंगलान राष्ट्रीय मार्शल आर्ट सम्मेलन की तैयारी कर रहे हैं। इस पर्वत श्रृंखला में कई अनुभवी योद्धा हैं। निस्संदेह, यदि आप इस प्रकार के संकटग्रस्त स्थान में प्रवेश करना चाहते हैं तो आपके साथ गहन क्षेत्र के विशेषज्ञ अवश्य होने चाहिए। और वे छोटे और मध्यम संप्रदाय तीन प्रमुख संप्रदायों की तरह नहीं हैं। कैंगलान के संप्रदायों में गहन क्षेत्र में कई मार्शल कलाकार हैं। उनके लिए गहन क्षेत्र का मार्शल कलाकार एक प्रकार का समृद्ध और महान संसाधन है और यह संप्रदाय की मुख्य युद्ध शक्ति है। उनके अधिकांश शिष्य केवल चोग्यांग क्षेत्र के साधना केंद्र पर हैं, अनुभव के लिए यहाँ आते हैं। निस्संदेह उन्हें गहन क्षेत्र के पावरहाउस द्वारा संरक्षित किया जाना चाहिए। पहला है उन शक्तिशाली राक्षसों से बचाव करना और गुप्त उद्देश्यों वाले कुछ लोगों को परेशानी पैदा करने और इन युवा शिष्यों को मारने का अवसर लेने से रोकना। गड़गड़ाहट। घाटी में कहीं योद्धाओं का एक समूह आपस में लड़ रहा है। इनमें से कुल मिलाकर 20 से अधिक लोग हैं जो लाल और पीली पोशाक पहने हुए हैं, ज़ाहिर तौर पर अलग अलग संप्रदायों से हैं। दोनों पक्षों में प्रोफाउंड दायरे में एक मार्शल कलाकार था, लेकिन वे एक दूसरे से लड़ने की जल्दी में नहीं थे, बल्कि दूर से एक दूसरे का सामना करते थे और चोग्यांग दायरे के शिष्यों को एक दूसरे पर हमला करते देखा। केवल ऐसे दुखद दृश्य के साथ ही सनशाइन दायरे के ये शिष्य जल्द से जल्द बड़े हो सकते हैं। कुछ लोग जो अपनी साधना में एक महत्वपूर्ण बिंदु पर पहुँच गए हैं, वे इस अवसर का लाभ उठा सकते हैं। यह महीनों या वर्षों की तपस्या के बराबर है। हालाँकि यह मार्शल आर्टिस्ट के लिए थोड़ा क्रूर है, लेकिन यह अभ्यास करने का सबसे प्रभावी तरीका भी है। गड़गड़ाहट, हिंसक गर्जना जारी रही और दोनों पक्षों के बीच लड़ाई तेज हो गई। समय समय पर कुछ लोगों ने चीख पुकार मचाई और इतनी देर में लाशें भी उड़ गईं। ये दृश्य बेहद दुखद था। वहां के बारे में लाल बागे में रहस्यमय मार्शल कलाकार ने धीरे से सिर हिलाया, उसकी आंखों में रोशनी चमक उठी। अचानक वह उठा और युद्ध समूह की ओर दौड़ पड़ा। क्या आप इंतजार नहीं कर सकते? विपरीत दिशा में पीले वस्त्र के गहरे दायरे में योद्धा ने ठंडी घूंट भरी, उसकी भौहें उज्ज्वल थीं और उसने लड़ाई की भावना के साथ उसका स्वागत किया। दोनों पक्ष तुरंत एक दूसरे के खिलाफ लड़े और थोड़ी देर के लिए शून्य और आभा बेतहाशा चमक उठी और शक्तिशाली आध्यात्मिक शक्ति लुढ़क गई और फैल गई, जिसने पूरी छोटी घाटी को कवर कर लिया।
दोनों की ताकत लगभग एक जैसी है और लंबी लड़ाई के बाद भी वे अंतर नहीं बता पाते। नीचे दिए गए चोग्यान क्षेत्र के शिष्य अधिक से अधिक चिंतित हैं क्योंकि वे लड़ते हैं और लोगों की संख्या तेज़ी से कम हो जाती है। यदि यह जारी रहा तो अनुभव की बात तो दूर, मुझे डर है कि दोनों पक्षों के युवा योद्धाओं को कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। जब दोनों गतिरोध में थे और इस लड़ाई को समाप्त करने के लिए उत्सुक थे, एक मोटी नीली रोशनी अचानक पागलों की तरह आई, उस समय भी सैकड़ों मीटर दूर थी और अगले ही पल घाटी में बह गई। कौन आया? आपने क्या किया? गहरे दायरे के लाल बागे और पीले बागे वाले मार्शल कलाकारों ने अचानक लड़ना बंद कर दिया और प्रत्येक ने सख्ती से पूछा। उन सभी ने देखा कि इस नीले भागने का मालिक अच्छा नहीं था। हालाँकि, उनकी आवाज़ें अभी भी शून्य में गूंज रही थीं और नीली रोशनी अचानक बंद हो गई और हरे रंग का लबादा पहने मार्शल कलाकार जो अचानक सामने आया, उसने एक जानलेवा शब्द उगल दिया। तुम्हें सड़क पर भेजो। बूम। शब्दों के गिरने से पहले एक विशाल चांदी की हथेली अचानक निकली और बिना कुछ बोले दोनों पर वार कर दिया। शक्तिशाली दबाव ने उन दोनों को एक अप्रतिरोध्य गति से घेर लिया, जिससे वे ज़ोर से ज़मीन पर गिरे और एक के बाद एक खून की उल्टियाँ करने लगे। उछाल। हरे लबादे वाले योद्धा ने अपना शरीर हिलाया और तुरंत उन दोनों के बीच गिर गया, अपनी हथेलियों को पलटा और उन्हें उनके सिर के ऊपर दबा दिया। अनैच्छिक रूप से लाल बागे और पीले बागे वाले मार्शल कलाकारों में मूल रूप से आशा की एक झलक थी और वे अपने पूर्व संदिग्धों को अस्थायी रूप से त्यागने और बिन बुलाए मेहमान को परेशान करने के लिए सेना में शामिल होने के लिए तैयार थे, लेकिन इससे पहले कि वे कोई कदम उठा पाते, वे एक भयानक आध्यात्मिक शक्ति से प्रेरित हो गए और चिल्ला उठे कि उनकी खेती पूरी तरह से बेकार थी। गड़गड़ाहट। चांदी की रोशनी ने हरे वस्त्रधारी योद्धा की भुजाओं को ढांक दिया, जिससे दो व्यक्तियों के सार और रक्त में शुद्ध आध्यात्मिक शक्ति समाहित हो गई। पलक झपकते ही ये सार और रक्त एक में विलीन हो गए और हरे लबादे वाले योद्धा ने तुरंत इसे निगल लिया। उसी समय उनकी साधना आधार आभा आसमान छूने लगी और एक निश्चित सीमा तक पहुँचने के बाद वह गूंजने लगी और अंततः एक तुलना पर रुक गई। पहले थोड़ा ऊँचे स्तर पर दो अजीब आवाज़ें आईं और दो लाशें ज़मीन पर गिर गईं, जिनका आकार अब मानव जैसा नहीं रह गया था। किंग पाओ में उस व्यक्ति ने एक पल के लिए अपनी आँखें बंद कर ली और जब उसने फिर से अपनी आँखें खोली तो उसने धीरे से अपना सिर हिलाया, उसके चेहरे पर निराशा के भाव थे। यह इतना बुरा क्यों है? उसने धीरे से अपना सिर हिलाया और आगे की ओर देखा, लेकिन उसने कुछ आकृतियों को दूर भागते हुए देखा जो एक झटके में काले धब्बों में बदल गईं। हम्फ। हरे लबादे वाला आदमी ठंडे स्वर में मुस्कुराया और आगे कोई पीछा नहीं किया। उनकी राय में ये लोग उनके समय बर्बाद करने लायक नहीं थे।
चूँकि वे दूर हैं, उन्हें भाग जाने दो। गड़गड़ाहट। पलक झपकते ही हरे लबादे वाला आदमी हवा में उड़ गया, जंगल की गहराई की ओर उड़ गया और अगले लक्ष्य की तलाश में लगा रहा। डॉट डॉट डॉट। कुछ ही दिनों में दक्षिणी पहाड़ों में एक दर्जन से अधिक नरसंहार हुए। विशेष रूप से वे मध्य और छोटे संप्रदाय और कुछ पारिवारिक मार्शल कलाकार, एक बार पहाड़ों में गहराई तक जाने के बाद उन्हें अक्सर क्रूर हत्याओं का सामना करना पड़ेगा। पहाड़ों पर भय छा गया, जिससे ये खबर फैल गई और यहाँ अनुभव लेने आए सभी योद्धा घबरा गए। अरे, मैंने सुना नहीं। हाल ही में दक्षिणी पहाड़ों में एक भयानक राक्षस दिखाई दिया, जिसका खेती का आधार भयानक था। ऐसा कहा जाता है कि एक गहन क्षेत्र का गुरु भी आसानी से सिर कलम कर सकता है। क्या कहीं किसी पहाड़ी की चोटी पर अलग अलग वेशभूषा वाले कुछ योद्धा एकत्रित होकर हाल के दिनों में प्राप्त समाचारों का आदान प्रदान कर रहे थे। इनमें से प्रत्येक व्यक्ति थका हुआ लग रहा था और उनकी आँखें लगातार अपने आसपास को देख रही थीं, सभी अत्यधिक सतर्क दिख रहे थे। दरअसल उन्हें दोष नहीं दिया जा सकता। आखिरकार पिछले कुछ दिनों में दक्षिणी पहाड़ों में जो त्रासदियां हुई हैं, वे इतनी भयावह हैं कि वे पूरी तरह से मार्शल कलाकारों के बीच फैल गई हैं। अब सभी योद्धाओं ने अपनी चौकसी बढ़ा दी है। गहन क्षेत्र के विशेषज्ञ जो टीम का अनुसरण कर रहे हैं, उनकी आँखें चौड़ी हो गई हैं। अगर वे आगे बढ़े तो उनका जानलेवा इरादा आसमान छू जाएगा। पूरा व्यक्ति एक कसी हुई धनुष की डोरी की तरह है और यह उसके स्पर्श से ही फट जाएगा। हत्या का चौंकाने वाला इरादा। कुछ पारिवारिक शक्तियाँ और कमजोर पृष्ठभूमि वाले छोटे और मध्यम आकार के संप्रदाय संकट से बचने और यहाँ तक कि अपने अनुभव को जल्दी समाप्त करने के लिए दक्षिणी पहाड़ों से हट गए। बिल्कुल नहीं, उनके पास सीमित ताकत होनी चाहिए। एक बार जब वे उस तरह के संकट का सामना करते हैं तो यह एक बहुत बड़े झटके के समान होता है और कुछ तो किसी परिवार या संप्रदाय को नष्ट करने के लिए भी पर्याप्त होते हैं। इसके विपरीत कैंगलान राष्ट्रीय मार्शल आर्ट सम्मेलन में भाग लेना या न लेना सबसे महत्वपूर्ण बात नहीं है। हालाँकि कुछ शक्तिशाली संप्रदायों ने इसकी परवाह नहीं की और इन अफवाहों पर व्यंग्य भी किया। वे इस पर विश्वास नहीं करते, यह लगभग विचित्र अफवाहें हैं, लेकिन सोचिए कि कुछ लोग गलत इरादे से जानबूझकर सभी पार्टियों की तैयारियों की प्रगति को बाधित करने के लिए मनगढ़ंत खबरें गढ़ रहे हैं ताकि उनसे फायदा उठाया जा सके। बेशक कुछ लोग अनुमान लगाते हैं कि उन योद्धाओं के खत्म होने का असली कारण कोई रहस्यमय योद्धा नहीं, बल्कि एक शक्तिशाली राक्षस था। आप जानते हैं, ये पर्वत श्रृंखला बहुत बड़ी है और इसमें पांचवें स्तर के कई राक्षस कई दिनों तक रहते हैं। यहाँ तक कि पर्वत श्रृंखला के सबसे गहरे हिस्से में और भी अधिक शक्तिशाली राक्षस हैं। एक बार इस प्रकार के राक्षस का सामना करने के बाद यहाँ तक कि एक गहन क्षेत्र विशेषज्ञ भी शायद ही इससे निपट सकता है। चोग्यान क्षेत्र में एक योद्धा की तो बात ही छोड़ दें।
और यदि आप कई राक्षसों की घेराबंदी में फंस जाते हैं तो चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों ना हो, कोई फ़ायदा नहीं होगा और आप केवल एक दुखद मौत के साथ समाप्त होंगे। सभी संकेतों को देखते हुए, जिन ताकतों का विनाश हुआ है, वे संभवतः राक्षसों की घेराबंदी में फंस गई हैं। उद्धरण चिन्ह डॉट डॉट डॉट। ये बहुत डरावना है। अध्याय नौ सौ निन्यानवे, दानव पक्षी और दानव बाघ, मुझे लगता है कि यह संभव है कि राक्षसी राक्षस कर रहे हों। हाँ, मुझे भी ऐसा लगता है। इस पर्वत श्रृंखला में कई राक्षस हैं, कई संप्रदाय और पारिवारिक योद्धा इसका अनुभव करने आए हैं। राक्षसों के हमले का सामना न करना अजीब बात है। मुझे नहीं लगता कि यह इतना आसान है। मैंने इस अनुभव को समाप्त करने और जल्द से जल्द परिवार में लौटने का मन बना लिया है। यह आपका मामला है कि आप जा सकते हैं या नहीं। सभी ने कुछ देर बात की और जल्द ही गायब हो गए। कई योद्धाओं ने जाने का फैसला किया, लेकिन अभी भी ऐसे लोग थे जो बुराई में विश्वास नहीं करते थे और उन्हें अभी भी अनुभव को अंत तक ले जाना था। डॉट डॉट डॉट। किसी गुप्त घाटी में चट्टानों का एक साधारण सा दिखने वाला ढेर अचानक एक विशाल शक्ति द्वारा हिला दिया गया था। वाह! उसमें से एक आकृति निकली, थोड़ा मडराती हुई और ज़मीन पर गिर पड़ी। ये हल्के नीले रंग का मोयरे वस्त्र पहने एक युवक था। उसकी भौहें मनमोहक प्रकाश से भर गईं। उनकी पूरी भावना मज़बूत थी। पहली नज़र में उसने अभी अभी अपना एकांतवास समाप्त किया था। ये शख्स कोई और नहीं, जियांग तियान है। लगभग दस दिनों के एकांतवास के बाद उनके शरीर पर लगी गोली लगभग खत्म हो चुकी थी और अब उनकी खेती चोग्यान क्षेत्र के मध्य चरण की बेड़ियों को तोड़ चुकी है और यह अभी भी चोग्यान क्षेत्र के अंतिम चरण से बहुत दूर है। यूँ लिंग बाओ गोली का प्रभाव बहुत अच्छा है, लेकिन संख्या थोड़ी कम है। जियांग तियान ने अपना सिर हिलाया और दस यूनलिंग गोलियों के प्रभाव को याद करते हुए मुस्कुराया और उसकी आँखों में अभिव्यक्ति का संकेत था। ये दस यूं लिंग बाओ गोलियाँ थीं, जिन्होंने उन्हें चोग्यान क्षेत्र के मध्य चरण की बेड़ियों से छुटकारा पाने में मदद की, जबकि अन्य लगभग सौ गोलियों ने केवल उनकी रक्त संबंधी आध्यात्मिक शक्ति को बढ़ाया और उनका विशेष रूप से शक्तिशाली प्रभाव नहीं पड़ा। अकेली गोलियाँ ही काफ़ी नहीं हैं। यहाँ राक्षस और जानवर हैं, आखिरकार मुझे अभी भी इसे स्वयं करना होगा। जियांग तियान ने एक खट्टी मीठी सांस छोड़ी और अपने मुँह के कोने पर आत्मनिंदा भरी मुस्कान के साथ खुद से बुदबुदाया। सौभाग्य से वह खुद से बात कर रहा था। अगर लिंग जियो या यहाँ तक कि तांग जियो ने भी ये शब्द सुने तो आश्चर्यचकित होने पर वह गुस्से से खून की उल्टी कर देंगे। ऐसी बहुत सी बहुमूल्य गोलियाँ हैं जिनका उपयोग अन्य लोग कम से कम कई महीनों तक कर सकते हैं, लेकिन जियांग तियान केवल दस दिनों से भी कम समय तक चली।
और वह भी, ये भी सोचता है कि मात्रा बहुत कम है और प्रभाव पर्याप्त नहीं है। ये बहुत अतिशयोक्ति है। वास्तव में जियांग तियान ने बहुत अधिक जगह नहीं बनाई, उम्मीद है जब उसे गोली मिलेगी। आखिरकार वह अपनी स्थिति को सबसे अच्छी तरह जानता था। यदि वह अपने साधना स्तर को सुधारने के लिए गोली पर निर्भर रहता तो हो सकता है कि वह तियानिक्सू पीक के खजाने को खा जाता। यदि आप वास्तव में ऐसा करना चाहते हैं तो तियानिक्सू पीक के कई सहयोगियों को अभ्यास करने की आवश्यकता नहीं होगी। बिल्कुल नहीं। इसीलिए उन्होंने पहली बार खेती के लिए बाहर जाने का प्रस्ताव रखा और उन्होंने इसमें कोई झिझक नहीं की, क्योंकि वह अच्छी तरह से जानता है कि उसकी काया बेहद खास है और उसकी साधना के हर चरण में भारी मात्रा में खेती के संसाधनों की खपत होगी और सामान्य आपूर्ति पर्याप्त नहीं है। एक पल सोचने के बाद जियांग तियान तेजी से भाग निकला और उसके सामने जंगल में बह गया। हो हो हो। इसके तुरंत बाद घने जंगल में पानी के एक तालाब के पास एक भयंकर जानवर की दहाड़ सुनाई दी। इसके तुरंत बाद हिंसक आध्यात्मिक शक्ति का विस्फोट समाप्त हो गया और आध्यात्मिक प्रकाश चमकने के बाद जानवर की दहाड़ अचानक बंद हो गई, पूरी तरह से शांत हो गई। गड़गड़ाहट। आध्यात्मिक शक्ति वापस शून्य में लुढ़क गई। जियांग तियान जमीन पर तैरने लगा। जब उसने तीन सिर वाले विशाल पांच सिर वाले राक्षस जानवर को देखा तो उसकी आंखें सोच समझकर चमकने लगीं। उसने अभी जो प्रयोग किया वह निगलने वाली उंगली थी, लेकिन उसने इन राक्षसों से निपटने के लिए आत्मा दमन प्रतिभा का पूरी तरह से उपयोग नहीं किया। उसने बस थोड़ी सी रक्ताभा छोड़ी, लापरवाही से निगलने वाली उंगली का इस्तेमाल ये भ्रम पैदा करने के लिए किया कि विशाल उंगली की छाया इन राक्षसों के महत्वपूर्ण अंगों में प्रवेश कर गई है। निगलने वाली उंगली की शक्ति में वास्तव में सुधार हुआ है, लेकिन ये गहन क्षेत्र में मजबूत लोगों से निपटने के लिए पर्याप्त नहीं है। जियांग तियान की आंखें चमक उठीं और उसने एक पल के लिए झिझकने के बाद धीरे से अपना सिर हिलाया। उसकी आंखों में एक सम्मानजनक चमक आ गई। इन दिनों के एकांतवास के बाद यद्यपि उनकी आध्यात्मिक शक्ति बहुत बढ़ गई है, फिर भी वे अपने साधना स्तर तक सीमित हैं और उनकी समग्र शक्ति की अभी भी कुछ सीमाएं हैं। यदि आप इस स्थिति को तोड़ना चाहते हैं तो अपनी ताकत में सुधार करने और साधना आधार को तोड़ने के अलावा कोई अन्य अच्छा तरीका नहीं है। जियांग तियान ने विचलित करने वाले विचारों को दबा दिया और रक्त निगलने की प्रतिभा का उपयोग करके राक्षस सार का रक्त निकालना शुरू कर दिया। दबी दबी गड़गड़ाहट के बाद उसने एक के बाद एक तीन राक्षस जानवरों का खून निगल लिया। राक्षस जानवर की बची हुई सामग्री को हटाने के बाद वह तेजी से तालाब से बाहर निकला और आगे की ओर बढ़ गया। डॉट डॉट डॉट। इसके तुरंत बाद एक पहाड़ी की चोटी पर एक अद्भुत दृश्य का मंचन किया गया। दस फुट से भी बड़े आकार का दो पंखों वाला राक्षस पक्षी हवा में मंडरा रहा था और पहाड़ी के आकार का एक सफेद बाघ जैसा जानवर आपस में लड़ रहा था।
दृश्य बहुत तीव्र था। हूँ दो पंखों वाला दानव पक्षी एक विशाल ईगल के आकार का है, जो नीले बैंगनी पंखों से ढका हुआ है। तेज पंजे की एक जोड़ी ठंडी रोशनी से चमकती है, और जब ये हवा में पकड़ा जाता है तो तलवार जैसी ठंडी छाया निकलती है। बाघ के आकार का राक्षस हवा में नहीं उड़ सकता था, लेकिन यह उसकी मोटी त्वचा और बेहद शक्तिशाली राक्षस से बेहतर था। प्रचंड प्रकाश ब्लेडों का सामना करते हुए वह पागलों की तरह दहाड़ता रहा। ध्वनि में निहित शक्तिशाली दानव शक्ति ने इन प्रकाश ब्लेडों को अदृश्य हवा की दीवार की तरह तोड़ दिया, जिससे वे बिखरने के लिए सफ़ेद रोशनी में बदल गए। आना, हालाँकि दो पंखों वाला दानव पक्षी आखिरकार अधिक लचीला था और सक्रिय आक्रमण पर कब्जा कर लिया। उलझने के एक क्षण के बाद बाघ के आकार का विशाल दानव घायल हो गया। वाह! एक आकृति हवा के माध्यम से टूट गई और विपरीत दिशा में थोड़ी ऊँची पहाड़ी की चोटी पर उतर गई और ध्यान से देख रही थी। हूँ, ये राक्षस पक्षी इतना परिचित क्यों है? जियांग तियान ने ध्यान से देखा, उसकी आँखें चमक रही थीं, विचारमग्न। दो पंखों वाले राक्षस पक्षी के नीले बैंगनी पंखों ने उसे एक प्राचीन पुस्तक में वर्णित शक्तिशाली राक्षस की याद दिला दी। ये क्विंग पेंग नाम का एक उत्परिवर्ती राक्षस पक्षी था जिसके शरीर में प्राचीन जानवर तियानपेंग के खून का निशान था। कुछ देर तक ध्यान से देखने पर जियांग तियान ने अचानक भौहें चढ़ा दी, अपना सिर हिलाया और आहें भरी। नहीं, हालाँकि ये दो पंखों वाला दानव पक्षी आकार में कुछ हद तक समान है, लेकिन इसमें स्पष्ट अंतर है। ये निश्चित रूप से क्विंग पेंग का वंशज नहीं है। जियांग तियान ने थोड़ा निराश होकर अपना सिर हिलाया। यदि यह राक्षस वास्तव में किंग पेंग का वंशज है तो उसे जो कुछ भी कहना है उसे वश में करने का एक तरीका खोजना होगा। उस तरह के राक्षस की एक अलग रक्तधारा होती है और उसमें काफी संभावनाएँ होती हैं। यदि इसे वश में किया जाए और अच्छी तरह से खेती की जाए तो यह एक शक्तिशाली पक्षी राक्षस विकसित कर सकता है। हालाँकि उसके सामने वाला सिर बेहद उग्र है, ये स्पष्ट रूप से बहुत बुद्धिमान नहीं है और वह अनिवार्य रूप से निराश होगा। हालाँकि लंबे चाकू की तरह जानवर के फौलादी पंख अभी भी उसे आश्चर्यचकित करते थे। उन पंखों का प्रत्येक फड़फड़ा एक मज़बूत तूफ़ान ला सकता है और अक्सर बाघ के आकार के विशाल राक्षस के अदृश्य हमले को नष्ट कर सकता है। दया, जियांग तियान ने धीरे से आह भरी, अपना सिर हिलाया और मुस्कुराया। गर्जन, अचानक दहाड़ हुई, लेकिन बाघ के आकार के विशाल दानव ने हवा में कूदने का अवसर जब्त कर लिया और अप्रत्याशित बल के साथ दो पंखों वाले दानव पक्षी पर हमला कर दिया। तारांकन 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 का मुँह फट गया और दानव शक्ति बेतहाशा बाहर निकल आई और साथ ही सामने के दो विशाल स्तंभों ने राक्षस पक्षी को फाड़ने की तैयारी करते हुए भयंकर रूप से पकड़ लिया। हालाँकि इसने अभी भी गति के लिए दानव पक्षी की प्रतिभा को कम आंका और जब ये सफल होने वाला था तो इसने दानव पक्षी की आभा को बेतहाशा चमकते हुए देखा और नीले बैंगनी स्ट्रीमर की एक परत ने तुरंत पूरे शरीर को ढक लिया।
हूँ जियांग तियान की आँखें तेज़ी से सिकुड़ गईं और वह अचंभित हुए बिना नहीं रह सका। उसने उसे घूर कर देखा और उसका दिल हिल गया। जब नीले और बैंगनी रंग के स्ट्रीमर खिल रहे थे, दो पंखों वाला दानव पक्षी पतली हवा से क्षैतिज रूप से बाहर चला गया, तुरंत 20 मीटर से अधिक दूर दिखाई दिया, इतनी तेज़ी से कि जियांग तियान ने इसे देखा भी नहीं। अध्याय एक हज़ार, बहरा। हाय, क्या प्रतिभा है। जियांग तियान की आँखों का कोना उछल गया और वह चौंकने से खुद को नहीं रोक सका। हालाँकि यह राक्षस पक्षी किंग पेंग का उत्परिवर्ती वंशज नहीं है, लेकिन पक्षी की प्राकृतिक विशेषताओं के कारण पवन आध्यात्मिक शक्ति की धारणा और नियंत्रण सामान्य मानव योद्धाओं से कहीं अधिक है। जियांग तियान ने कई गहन दायरे के शक्तिशाली लोगों के खिलाफ भी लड़ाई लड़ी थी, लेकिन उनमें से किसी के पास भी दोहरे पंखों वाले दानव पक्षी के समान तकनीक नहीं थी। अविश्वसनीय। जियांग तियान ने एक गहरी सांस ली, उसकी आँखों में उत्साह की एक किरण चमक उठी। एक पल में 20 फीट से अधिक चलना, ये कई स्वर्गीय शारीरिक कौशलों से कहीं अधिक शक्तिशाली है। यदि उसके पास इस प्रकार की क्षमता है तो वह निश्चित रूप से भविष्य में दुश्मन का सामना करते समय अप्रत्याशित रूप से शक्तिशाली प्रभाव डालने में सक्षम होगा। ये कल्पना की जा सकती है कि एक बार जब वह इस पद्धति का उपयोग करते हैं तो वह अपने विरोधियों को गहरा झटका देंगे। हालाँकि उन्होंने the secret record of purple clouds में purple light rising dragon step का अभ्यास किया था, यह अभी भी दो पंखों वाले राक्षस पक्षी की प्रतिभा से बहुत कम था, और यह भी कहा जा सकता है कि यह नहीं था बिल्कुल उसी चरण में। हालाँकि इस प्रतिभा को पाना कभी भी आसान नहीं होता है। वह एक मानव योद्धा है, और ये दोहरा है आत्मा दानव पक्षी स्वयं एक प्रकार का पक्षी दानव जानवर है, दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। हालाँकि अवलोकन के इस क्षण के बाद उन्हें कुछ सुराग भी दिखे। हर बार जब दो पंखों वाला दानव पक्षी उस तरह की प्रतिभा प्रदर्शित करता है तो शून्य में एक हिंसक विस्फोट होगा। उसी समय एक अत्याचारी हवा शून्य को ढंक देगी, जिससे वह स्थान जहाँ वह जाता है, किसी के समान नहीं होगा। इलाका। जियांग तियान की आँखें चमक उठी, उसने चुपचाप सोचा और अचानक उसकी आँखें चमक उठी और उसे एक विचार आया। इस समय दो पंखों वाले दानव पक्षी ने एक बार फिर परिवहन की प्रतिभा का प्रदर्शन किया और अप्रत्याशित रूप से बाघ के आकार के राक्षस के सामने आया, स्टील के चाकू से बुने हुए एक विशाल पंख की तरह हवा में चमकता हुआ और तुरंत उससे टकराया चीता। दानव का माथा गर्जन। इसके बाद चीख पुकार मच गई और बाघ के आकार का विशाल दानव गंभीर रूप से घायल हो गया और पागलपन में डूब गया। दोनों पंजों ने झपट्टा मारा, तारांकन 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 का मुँह खुला और राक्षस पक्षी पर बेताब होकर हमला बोल दिया। यह मौत की मुद्रा थी।
जियांग तियान थोड़ा घबराया, इसे रोकने की कोशिश की, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। गर्जन हूँ उन्मत्त दहाड़ और दहाड़ के साथ बाघ के आकार का विशाल राक्षस और दो पंखों वाला राक्षस पक्षी दोनों ज़मीन पर गिर पड़े और पहाड़ी की चोटी पर जा गिरे। दोनों राक्षस जानवर स्पष्ट रूप से बेहद बुरी तरह से पीड़ित थे। उतरने के बाद उनमें हमला जारी रखने की क्षमता नहीं थी। खून की धार फूट पड़ी और तुरंत चट्टानों का एक बड़ा क्षेत्र लाल रंग में रंग गया और सूरज के नीचे यह पागल कसिफ गोली की एक बड़ी लिपि की तरह लग रहा था। ये समय है। जियांग तियान ने अब और संकोच नहीं किया, उसका फिगर चमक उठा। गड़गड़ाहट, धीमी दहाड़ के बीच एक शक्तिशाली सांस ने उन्हें घेर लिया और दोनों राक्षस जानवर पलक झपकते ही दहशत में मर गए। जियांग तियान मदद नहीं कर सका, लेकिन अपना दाहिना हाथ बाहर निकाला, जो दो पंखों वाले विशाल पक्षी का खून निगलने के लिए तैयार था। हालाँकि इस समय एक अप्रत्याशित दृश्य सामने आया। गड़गड़ाहट। हवा में टूटने की आवाज़ अचानक सुनाई दी और कई लाल आकृतियाँ सैकड़ों फीट दूर से दौड़ पड़ी। जल्दी, वहाँ पर, हा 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 हा, इतने लंबे समय तक पीछा करने के बाद हम अंततः पकड़े गए। हूँ, कोई, वह क्या करता है? जब तक वह हमारे साथ राक्षस जानवर को मारने की हिम्मत करता है, केवल एक ही अंत है। गड़गड़ाहट, जैसे ही हवा से टूटने की आवाज़ आई, पाँचों आकृतियाँ तुरंत पहाड़ी की चोटी पर गिर गईं। एक एक करके जियांग तियान को ठंड से देखा, उनके भाव बेहद गर्व थे और स्पष्ट तिरस्कार भी था। इन लोगों ने लाल वस्त्र पहने हुए थे, जियांग तियान थोड़ा परिचित लग रहा था। हालाँकि, उनकी रुचि स्पष्ट रूप से विपरीत अजीब योद्धा में नहीं, बल्कि दो राक्षसों में है। लेकिन अपने सामने का दृश्य स्पष्ट रूप से देखने के बाद वे एक एक करके अपना चेहरा डूबने से नहीं रोक सके। अनुचित, वे सभी क्यों मर गए? हर कोई बहुत नाराज़ था और जब उन्होंने चारों ओर नज़र डाली तो उन्हें समझ आया कि क्या हो रहा था। फैंग जियो और white man scarlet eyed tiger प्राकृतिक दुश्मन है। जब तक वे मिलेंगे, वे कभी नहीं मरेंगे। ऐसा लगता है कि वे एक साथ मरेंगे। अंततः एक फैंग जियो से मुलाकात हुई, जो एक बहुत ही दुर्भाग्यशाली व्यक्ति के रूप में मर गया। कुछ लोगों ने अपना सिर हिलाया और आहें भरी, अन्य लोग चिल्लाए, अपने सामने के दृश्य को देखकर निराश हो गए। मैं पूरी तरह मर चुका हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ? प्रमुख लाल वस्त्रधारी योद्धा की त्योरियाँ चढ़ गईं। मैं इतना नियंत्रित नहीं कर सकता, आइए पहले इन दो राक्षसों को वापस लाएँ, भले ही वे मर जाएँ, वे इसे बर्बाद नहीं कर सकते। हाँ, सफ़ेद बालों वाला और लाल आँखों वाला बाघ खजाने से भरा है। मैं यदि फैंग जियो का रक्त समय पर एकत्र किया जाता है तो ये बहुत काम आएगा। तो फिर झिझक किस बात की है, करो। अगल बगल के चार लोग अपने हाथ शुरू करने के लिए आगे बढ़े, लेकिन दो कदम चलने के बाद ही उनकी भौहें चढ़ गईं और उनके चेहरे डूब गए। हल्के नीले बादल पैटर्न वाला ताओवादी वस्त्र पहने वह युवा योद्धा दो राक्षसों के बीच फंस गया है। न तो बोल रहा है और न ही छोड़ रहा है, ज़ाहिर तौर पर बहुत अज्ञानी है।
कुछ लोगों ने बात करने की भी जहमत नहीं उठाई, और जब से वे यहाँ आए थे, उन्होंने जियांग तियान को अपनी सीधी आँखों से नहीं देखा था, और लगभग पूरी तरह से उसे अनदेखा कर दिया था। अब, वे बस भौहें सिकोड़ रहे थे और अपनी आँखों से एक दूसरे को इशारा कर रहे थे, उनकी आँखें अवमानना और अप्रतिरोध्यता से भरी थीं। मतलब भी स्पष्ट है, वह है दूसरे पक्ष को जाने का संकेत देना। दूसरे पक्ष की दबंग मुद्रा को महसूस करते हुए जियांग तियान अवाक रह गया, ठंडे स्वर में मुस्कुराया और उसे नजरअंदाज कर दिया। अपने सामने दो राक्षसों को देखकर उसने ये सोचकर हल्की सी आह भरी कि वह फेंगजियो का खून नहीं निगल सकता। लेकिन वह इन लोगों की उपस्थिति के कारण अपने व्यवसाय में देरी नहीं कर सकता था, इसलिए उसने अपना हाथ उठाया और रक्त को बहने से रोकने के लिए फेंगजियो के शरीर पर घाव को अस्थायी रूप से सील करने के लिए कुछ आध्यात्मिक शक्तियों को लहराया। हालाँकि ये केवल एक स्टॉपगैप उपाय है, ये केवल अस्थायी रूप से प्रभावी है और बहुत लंबे समय तक नहीं चल सकता है। क्योंकि पवन उल्लू और सफ़ेद मानव वाले लाल आँखों वाले बाघ दोनों को बेहद गंभीर चोटें हैं, भले ही वे घाव को अस्थायी रूप से सील करने के लिए आध्यात्मिक शक्ति का उपयोग करें, वे रक्त के रिसाव को नहीं रोक सकते हैं और रक्त का प्रभाव स्वाभाविक रूप से बहुत अधिक होगा समय के साथ कम हो गया। जियांग तियान के लिए ये निस्संदेह एक बड़ी बर्बादी है। हालाँकि ऐसा लग रहा था कि कोई उससे भी अधिक चिंतित है। ठीक है, लड़के, क्या तुम इतने अंधे हो? भाड़ में जाओ, हमें ऐसा करने के लिए मजबूर मत करो। ये देखकर कि जियांग तियान को इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं थी, और वह अभी भी फैंग जियो पर हाथ पैर लगाए हुए था जिसका वे लंबे समय से पीछा कर रहे थे, ये लाल वस्त्रधारी शिष्य अंततः इसे सहन नहीं कर सके। उनमें से प्रत्येक की उदासी भरी अभिव्यक्ति थी, वे कठोरता से चिल्ला रहे थे, जियांग तियान को जबरन भगाने की तैयारी कर रहे थे। जब जियांग तियान ने ये शब्द सुने तो वह ठंडे स्वर में मुस्कुराया, भौहें चढ़ा ली और सभी की ओर देखा, लेकिन उसका दिल थोड़ा शांत हुआ। यदि ये लोग एक दूसरे के साथ शिष्टतापूर्वक व्यवहार करते हैं तो उसमें कुछ संशय होगा, लेकिन चूँकि दूसरा पक्ष इतना अहंकारी है तो चीजें बहुत आसान हो जाती हैं। प्रतिद्वंद्वी पर ठंडी नजर डालते हुए उसने कार्रवाई करना जारी रखा और खून की हानि को रोकने के लिए सफेद मानव वाले लाल आँखों वाले बाघ के घाव को सील कर दिया। इस दृश्य ने तुरंत पाँच लाल वस्त्रधारी शिष्यों को क्रोधित कर दिया, जिससे वे क्रोधित और नाराज हो गए। धिक्कार है, ये बच्चा बहरा नहीं है, है ना? ये कैसे संभव है? अरे, क्या तुम सच में सनशाइन क्षेत्र में बहरे हो? क्या तुमने हमें सुना है? क्या तुम जल्दी नहीं करते? भीड़ फिर से चिल्लाई और पूरे शरीर की साँसें तेजी से इकट्ठी हो गईं। ऐसा लगता था कि वे दूसरों को धक्का देने के लिए बल प्रयोग करने के लिए तैयार थे, और यदि वे चेहरा नहीं जानते थे तो वे ऐसा करते भी थे। जियांग तियान ने अपनी हथेली को हल्के से थपथपाया, एक दूसरे को हल्के से देखा और अचानक अपनी भौहें ऊपर उठा ली। कोष्टक कोष्टक।